हलो दोस्तों कैसे आप लोग उम्हित करते स्विक अच्छे होंगे तो आज हम लोग आदमिक भारत के तियांस को डेटेल से पढ़ेंगे लोग शुरू करते हैं इस चेप्टर से जिसका चेप्टर का नाम है भारत में राष्टबाद बहुत इंपर्टन चेप्टर है और इस अकेले इस एक चेप्टर से कम से कम चार कोश्चन आपके जिसका जो आठ नमर गया ना उसमें से सिर्फ इसी एक चेप्टर से आयवा था कोश्चन चारो कोश्चन को मैं दिखाऊंगा विद प्रूफ के साथ बहुत इंपर्टन क्लास होगा मिस नहीं करना है पूरी क्लास क अपसे कब तक हुआ 1914 से लेकर 1918 तक खिलाफा तंदलन अपसे भी को पता है नहीं बता होगा तो बताऊंगा डिटेल में खिलाफा तंदलन क्यूं हुआ कैसे हुआ असयोग अंदलन किसने सुरू किया सब की चर्चा होगी यहां लेका है 1913-18 बीच में जो समान जो होता ना दुगुना हो चुका था पूरी दुनिया में क्यूं क्यूंकि पूरी दुनिया उसमें 20 सुयूद में लगी पड़ी थी पूरी दुनिया 20 सुयूद में पूरी तरसे लड़ रही थी जिसे कारण बिजनर ठप पड़ गया थे तो जारी से बात समान महंगा होई जबरन भरत बताती है कि सबसे जादा जनगन्हा जो है इसमें कम होने की असंका दिखाई गये थी, चैसे कि मैं जो जनगन्हा का भी एक अलग वीडियो बना भी दिया हूँ, जो भारत के जनगन्हा का वीडियो, उसमें मैं बताया भी था कि 1921 में जो पूरे दसक मंगर देखा जाए तो स सबसे कम कही जन सक्या जो कमी देखने के लिए मिला वो 19 से कही से मिला वहाँ पर जो ब्रिदी थी वो रुख गे थी पूरी तरह से लगबग महमारी के करण 120 से 130 लाख लोग मारे गया थे पूरी तरह से हलत खराब था उसके बीच में उससे पहले बता रहा है कि जो गांधी ज जो थे वो भारत में जन्वरी 1915 में भारत आ गया थे जन्वरी 1915 में क्या आ गया थे भारत आ चुके थे अब गांधी जी जब भारत पहुंचते हैं तो भारत को भी राजनिती में सक्रियों होना चाते हैं इससे पहले भी वो राजनिती कर रहे थे लेकिन कहा कर रहे थे व 9-11-1913 को New Castle से Transwall की ओर बढ़ रहे इस जुलूस में महत्मा गांधी मजदूरों का नेत्वट्टव कर रहे थे तो मजदूरों का नेत्वट्टव कर रहे थे कौन गांधी जी कहां से कहां बढ़ रहे थे New Castle से Transwall की ओर जगा कर नाम है अब ये question पुछावाता तो बहुत लोगों confusion हो गया था कि भाई से question आया कहा से इसी chapter से आया था अभी इस essay से 5 question मिलेंगे जो सिर्फ एक ही chapter से question पुछावाता बहुत ज़्यादा important ये chapter है एकदम इसको miss नहीं करना है एकदम detail है पढ़ियेगे इसको तो new castle से trans wall की और बढ़ रहते गांदी जी मजदूरों के साथ में सत्यागरा कर रहे थे आस्वेट और स्वेट वाली जो अंदुलन हो रही थी उसके जो खिलाप में वो लड़ रहे थे गोरे काले का भेद वाक्य किया जा रहा है अफरिका की कहानी बता जा रहे है पिछली बार दिया था कि कहां से कहां जा रहे थे new castle से trans wall इस बार हो सकता है दे दे डेट के साथ कि कब ये अफरिका में और स्वेट के साथ मिलकर उनकी संगर्ष की लड़ाई लड़ रहे थे मजदूरों का साथ मिलकर संगर्ष की लड़ाई लड़ रहे थे कब 6 नॉवंबर 1913 को जहां वो new castle से trans wall की तरह बढ़ते हैं गांदी जी बढ़ते हैं अब गांदी जी भारत पहुंचते हैं भारत पहुंचते हैं तो अपने राजनितिक गुरु बनाते हैं सोचे कि भारत में आये हैं तो भारत की राजनितिक को समझने के लिए यहां पर किसी ने किसी गार्जियन टैप आदमी सी तो बात करना पड़ेगा इनकी गार्जियन जो की राजनितिक गुरु थे वो कौन थे तो गौपाल कृशन गोखले थे याद रखे गा ठीक है गांधी जी का करे ये गौपाल कृशन गोखले से पूछे राजीनेती सीखने की कोशिज कि दर पन्दरा से सुला तक इनहोंने साल भर तक पूरी तरह से राजीनेती को समझा अपने आस्कार में चुपचा बैठे रहे, सब चीजी की गति वीडियो के देखते रहे कांग्रेस की अधिक्स्ता में भी जाते रहे उसी कांग्रेस के अधिक्स्ता में 1916 इसुई में जो लखनाव में अधिवेशन हो रहा था भारती राष्टिक कांग्रेस की जो अधिवेशन हो रहे थी 1916 की लखनव में वहां गांधी जी पहुँचे हुए थे और वहीं पहुँचे हुए थे बिहार के राजकुमार सुकला जी राजकुमार सुकला जी अपनी परसानी लेके पहुचे थे क्या परसानी थी तो सुकला जी की परसानी थी कि बिहार मेँ खास कर चम्पारन मुझilपपूर सारन वाले छेत्रों में तिन कठीया परना ली था तिन कठीया परना ली क्या है तो नील की खेती जबरन कराई जाती थी अंग्रूजो दुबारा निल की खेती जबरन कराई जाती थी अब भया निल की खेती जबरन कराई जाती थी ठीक है तो उसे प्रावलम क्या था भारती किसान को या बिहार के किसानों को तो प्रावलम यह था कि निल की खेती करने से जमीन बरबाद होती थी और वो निल की खेती जो होता था न वो से सुकला जी के सासत अन्य बहुत सरे किसान प्रसान रहते थे राजकुमार सुकला जी चंपारन के रहने वाले थे मुरली भरववा जो गाउं है उस गाउं के और ये चंपारन से निकलते हैं और भारती राष्टी कांग्रेस में उस अधिवेशन पोचते हैं 1916 की और वहां जाके अपनी समस्याओं को रखते हैं तो वहीं पर इसे मुलकात होती है गांदीजी से और गांदीजी के साथ वो गांदीजी को आने के लिए आगरह करते हैं कि चंपारन आये और हमारी दो दसा को समझे बाद में गांदीजी आते हैं गांदीजी कब पहुंचते हैं 1917 में पहुँचते हैं, चमपारन का दावरा करते हैं, जब ये चमपारन आते हैं, तो चमपारन में लोगों की समस्याओं का समझते हैं, और चमपारन में जो तीन कठिया पर नाली थी, इसको समाप्त करने के कोशिस करते हैं, सत्यागरा करते हैं, यहीं से ये गांदीजी पहमस होत हैं 1917 में ही गुजरात के खेड़ा के जीले में किसानों की मदद के लिए सत्यागरा का आयोजन किया तो उसके बाद 1917 में ही कहां पोचे खेड़ायम पोचे और गुजरात के कहां गुजरात के खेड़ायम पोचे और वहां पर किसानों के कि खिसानों का मदद के लिए सत्यागरा किया फसल खराब होने के कारण और पले की महमारी पढ़ने के कारण खेड़ा की जीले की खिसान का लगान चुकाने में उनकी यह हालत लगान चुकाने की हालत में नहीं थे मतलब क्या हुआते कि फसल बरवाद हो चुका था पहले की बिमारी थी, खेती हुआ नहीं था और अंग्रेज जबरदस्ति टेक्स मांग रहे थे कहां की बात हो रही है गुजरात की खेड़ा की बात हो रही है गांदी जी वहां गया है, सत्यागरा की ये और वहांपर अंदलोन शुरूड करतें, उननीस ओठारह में ये तीन अंदलोन गांदी जी गे इतना ज़धा फेमस होए कि पूरे भारत में ये परचलित हो चुके पूरे भारत में ये गली-गली लोग जानघे गांदी जी कि बारे में की हलत खराब हो चुकी थी अलाकि जर्मनी हारा था विस विद में पढ़ाऊंगा आप लोग को ये विस विति हांस में अगला जो वीडियो आएगा उसी की बारे में आएगा वो डेटेल से ठीके तो वो उसमें क्या वता है कि जितने भी देश थे जिन्होंने दूसरे देश क गुलाम बना कर रखा था वहाँ पर कंट्रोल जमाने के लिए कि भाई सब ये भी बागावत ना कर दे उन्होंने अलग-अलग तरह के कानून लाना शुरू किया उसी तरह अंग्रेजियों ने भारत में एक कानून लाया जिसको बोला गया रॉलेट एक्ट कानून क्या बो मतल alltid say गांदी जी इस कानून के किलाप में अंद Suddenly करने के चाहा यह कानून जो थैना इसकानून के जरिये राजनितिक गतिविदयो को कुचलने और राजनितिक कैदियों को दो साल तक बिना मुकादमा चला97 है जेल में बंदर राहाँ मिला मतला रॉलेटेट कानून जो है क अगर किसी को पकड़ लेता है किसी भी राजन देता को इस कानून के तहत तो उस दो साल तक जेल में रख लेगा बिना कुछ बोले बिना कुछ सुनवाई कि दो साल तक जेल में बंद रहेंगे छे अप्राइल को हर्ताल करने की सूरी किया जाता है कि हर्ताल मनाने की हर्ताल करने की बात कही जाती है छे अप्राइल को क्या होता है रोलन टेक्ट का क्या किया जाता है बहिसकार या हर्ताल किया जाता है उसके बाद से यहां देखेंगे तो 10 अप्राइल को पुलिस ने अमरिस्तर में सांतिपुर्ण के जूलूस पे गोली चलाई अब ये 10 अपरेल दिया हुआ हलाकि SCIT में पढ़ाया था तुम्हें बताया था कि 9 अपरेल को ये सफरदून किचली और सत्यपल मलिक जो थे वो इस आंदोलन के खिलाब में अवाज उठाना सुरूर कर देते हैं किसके इस कानून के खिलाप में कौण से कानून उंको ग्रिफ़तार कर लिया जाता है और इस ग्रिफकारी ग्रिफ़तारी के बिरुद में अगले ही दिन 10 अपरेले को कुछ लोगों ने जुलीस निकाला जिस पे अंगरेजों ने गुली चला याद रखेगा जालियलाबाग हत्यकांट से पहले भी गुली चला था दस अपरते का भी गुली चला था और उसमें कुछ लोगों का मार दिया गया था फिर भी उसके बाद क्या किया है उस एरिया भी मार्सल लोव लागू कर दिया गया मार्सल लोव एक तरह समझे की जब लागू हो जाता है तो वहाँ पर पुलीस परसासन और आर्मी की पावर आ जाती है याना वहाँ पर आम जलता कि बहुत सरे चीजे उसके अधिकार छीन लिए जैते हैं लोगों ने जुलिस निकाला तो गुले चलाई गई उसके बावजूद भी तेरे अपरल को पंजाब के बहुत सरे लोगों ने जालिया वाला बाग में जैसे की आप पार्क होता उसी तरह तो जालिया बाग में लोगों ने इकटा हुआ लोगों ने अंग्रेज यो खिलाप अंदोलन सुरू किया सांति पुन्दंग से और सत्रह इंसा के मारग पर गांदी जी की तरह लेकिन जनरल डायर जो था उसने क्या किया किसी के न सुना और उसने अंदाधुन गोलिया चला दी आप सभी बहुँ भी इसको बढ़िया से जानते होंगे जिसका नतीजा ये हुआ कि पूरी भारत में ये आग के तरफ वैत फल गया कि भाई सब अंगरेज जो है अब जो है आपको मारने पे उतर गया है यानि मारने के मतलब किया कि अब पूरी तरह से ये एक तरह से राक्षस मन चुके हैं अब लोगों ने इसका जमकर बिरोध किया जमकर इसका बहिसकार किया जनरल डायर जो था ये तो भाग गया यहां से भाग के चला गया ब्रिटेन में और ताजुब के बात ये है कि ब्रिटेन जब जाता है तो वहाँ पर इसको मेडल दिया जाता है इस काम के लिए इससे तो और ज्यादा लोग न जरूरत है जैसे चंपारान सत्यागर हुआ तो चंपारान तक सिमित्रा या बिहारों तक उसका अंदुलार का परभाव पड़ा खेड़ा गुजरात अमदाबाद वाले छेतरों तक वहाँ पर उसका वर्चस वे रहा ठीक है लेकिन ही चाहते थे कि एक आंदुलार ऐसा किया जो पूरे भारत में एक जुट करें सभी लोगों को और एक जुट करके सभी लोग मिल की आए और इसके लिए सबसे जुरुरी काम था कि हिंदू मुस्लिम एक ही किया जाए क्योंकि जस्ट इसके पहले जो था बंगाल विवाजन जो करजन 1905 में जिसने वो बीज बोया था उससे पहले उसके बीच में जो मारलो मिन्टो सुधारा आया था 1909 का उसने भी संपरताइक्ता का बीज बोया संपरताइक्ता मतलब हिंदू मुस्लिम में बटवारा करने का जो बीज बोया था लो वो काफी बढ़ चुका था गांधी जी जब भारत हम पहुचे तो हिंदू मुस्लिम में बहुत हद तक जो चीजे दिखी गई हिंदू मुस्लिम में नफरत बढ़ना शुरू हो गया था तो गांधी जी इस बात को जानते थे कि जब तक हम लोग एक न होंगे तब तक कोई भी हम लोग आंदून जो है successful हमारा नहीं हो पाएगा गांधी जी ने इस समय का इंतिजार कर रहे थे कि कब हम दोनों को एक करें तभी उसी समय जाले लबाग हत्यकंड होता और उसी समय जब पर्थम विश्यूद खतम हुआ 1918 में तो आप सभी को पता होना चाहिए कि मैं पढ़ावी चुका हूँ 20 स्वितियास को उसमें क्या हुआ कि जर्मनी हारा जर्मनी के सपोर्ट में कौन था तुर्की था तो तुर्की भी उसके साथ साथ में सरंडर बोला हारा उसके बाद तुर्की में एक बहुत बड़े पद होता था एक बहुत बड़ा पद होता था जिसको बोला जाता था खली और खलीपा जो है सिर्फ तुर्की कर नहीं पूरी दुनिया के मुस्लमानों का नेता होते थे ठीक है और उस नेता को क्या कि खलीपा का पद को ही खतम कर दियेगे अंग्रेज द्वारा क्यों तेकि अंग्रेज जो थे न यह सब बहुत मतलब दूर तक सोचने वाले थे उनको बात दे होते मानना पड़ता क्योंकि वो खलीपा है और खलीपा का आदेष पूरे मुसलमान को मानना पड़ता ऐसे सुरू सही चलते आ रहा था अंग्रेज इस बात को भुत भखुवी जानते थे उन्होंने सोचा कि खलीपा को पद सबसे पहले खलीपा का पद तोड़ा जाए वरना ये एक जुट हमेशा रहेंगे बड़ी चलाकी के साथ उन्हें खलीफा का पद को तोड़ दिया खलीफा का ही ये जो कि आज के बाद से खलीफा नहीं रहेगा इसके वज़ा से उस समय खलीफा का पद जो है काफी ज़्यदा फेमस था जिसके वज़ा से हर एक मु ज़्यदा खलीफा के साथ बरबरता करने के लिए अंग्रीजों पर बिरुद सुरू हुआ इसको खिलापत आंदोलन कहा गया ये जो आंदोलन जो है 19-19 और 19-20 में खुब परचलित हुआ गांदी जी ने देखा कि जो खिलापत आंदोलन चल रहा है इसी में मौका है कि हम लोग भी इसका सपोर्ट कर देते ताकि मुस्लमान जो हमारे फेबर में आजे और जालीयलबाग हत्यकंड वहा तो पूरी भारत के हिंदू मुसलिम सब तो खफा है ये अंग्रे से तोनों एक जुठ हो जाएंगे तो हम लोग बड़ा अंदोलन करेंगे लो इनके दिमाग म वाले आंदोलन खड़ा करना चाते थे हिंदू मुसलमानों को वे एक दूसरे के नजदिक लाये बिना ये आंदोलन नहीं चलाया जा सकता था इनका मनना था परतम विस युद में अटोमन तुर्की अटोमन समराज थे था तुर्की में उस्मानिया सल्टला जिसको कहा जात है जो खलीफा को जब हटाया गया वहां से तो उसके रक्षा के लिए मार्च diamond करने वाले कौं थे चातली उतली बहुत बोधार क्योश्ण पूछा हुआ है के कौन इसका नित्युक्त तो अली बंद्धू कर रह था मुहम्मद अली और सौकत अली दोनों बंदुवा ने मार्च उनिस उनिस उस में एक खिलापत समीती का गठन किया गया साथ ही साथ कई युवा मुसल्मानों ने इस मुद्दे पर इस तरह के आंदुलन में सक्री रूप से भाग लिए सितंबर 1922 में कांग्रेस के एक कलकत्ता अधिवेशन में यहां से देखेगा यही कोशन यहां से पूछा वा था सेम टूछन पूछा वा था मतलब की इमर्जेंसी बैठक बोलाई गई यह इमर्जेंसी बैठक तभी बोलाई जैती थी जब किसी ना किसी तरह के कोई बड़ी घटना होती थी जैसे घटना हुई थी जली अलबा घत्यकंड उसके बाद जो है सितंबर में क्या किया गया सितंबर 1920 में जो की कलकत्ता में बठाए गया इस कलकत्ता में अधिवेशन में महत्मा गांदी ने दूसरी निताओं को इस बात पर राजी कर लिया कि हम लोग खिलापत अंदोलों का समर्थन करते हैं और सोराज्य के लिए एक आश्योग अंदोलों सुरू करना चाहिए सितंबर 1920 में कलकत्ता अधिवेशन में गांदी जी ने अनिनताओं से इस बात को मना लिया कि हम लोग क्या करते हैं खिलापत अंदोलों में इन अली बंदोगों का ये मुस्लिमों का सपोर्ट करते हैं और हमारा जो लक्ष है स्वराज प्राप्ति का जिसे हम सब मिल जूलिकर एक साथ असुयूग अंदोलन चलाते हैं और स्वराजी की प्राप्ति के ओर बढ़ते हैं सबी लोगों ने सहमती जताई कई ठीक है बहुत सर लोगों ने सहमती जताई भी बहुत सर लोगों ने मना भी किया आगे समझे किले क्या है इसमें दिखेंगे तो अपनी परसिद पुस्तक हिंद सोराज में महात्मा गांदी ने कहा पहली कोशन यहीं बन जता है कि हिंद सोरा पारण ही चल रहा है अगर भारत के लोग अपना स्वयोग वापस ले ले तो साल भर के भीतर ही ब्रिटीस आसन जो है ढहा जाएगी मतलब जो है 1909 इस्यू में गांधी जी जब अफरीका में थे तब भी ये भारत की राजनीती को समझते थे और उसी में एक किताब लिके थे ह हिंद सौराज और उस किताब में उन्होंने चर्चा किया था कि भारत में अंग्रेज तब तक ही ताकतवर है जब तक भारत का ही लोग उनको मदद कर रहा है अगर भारत का लोग स्वयोग करना छोड़ दे तो अंग्रेजों के पास कुछ भी नहीं है कोई ताकत नहीं वो सितंबर 19-20 में होती है कलकत्ता में अब यह इन्होंने अपनी विचार रखा लोगों के बीचार रखा लोग बहुत सर नताओं ने बात माना ठीक है बहुत सर लोगों न कहा कि कैसे किया जाएगा तो उन्हों न कहा कि सबसे पहला काम है कि हम अपनी जो पद है उपादी है इसको लटा दे जैसे नाइट हुड की उपादी मिलीती रभीना टैगर को कैसर ये हिंदी को उपादी मिलीती किनको ये महतमा गंदी को बहुत सर लोगों को अलगल उपादी मिलीती इसको लटा दिया जाए अंग्रेजों को कोई भी चीज हम लोग नहीं रखेंगे जाए उसका उपादी हो या उसका कोई भी समान हो, भहिसकार किया जाए, क्या चीज का भहिसकार किया जाए, जितने भी बिदेसी समान है, बिदेसी कल्चर है, पुलीस थाने हर चीज का भहिसकार किया जाए, ठीक है, उसके बाद क्या किया जाए, 1922 के गर्मी में, भीशन गर्मी मे तो देखे, नॉम्मर उनिस वीस में एक बिधान जो बिधाई परिशत था, बिधाई परिशत की गठन हो रही थी, और उस बिधाई परिशत में भारती लोगों को भी जगा दिया जा रहा था, अंगरेजी दुबारा, तो बिधाई परिशत का मानना था कि भाई सब ये तो हम लोग अंगरेजी कोई भी नीती बनाएगी, तो उसको खिलाब आवाज उठाएंगे लो, तो हमारी जो काम जो है, जो हम लोग चाहते हैं, कि अपने हिसाब से सरकार चले, वो चीज़े सक्सेस्पूल हो जाएगी, धीरी दिर स्वराजी की तरफ बढ़ेंगे लो, मत दूसरा चीज़ था, उनको भाय था कि आंदूलन में हिंसा हो जाएगा, क्योंकि जब ये आंदूलन कहां कंट्रोल कीज़ेगा, जब बड़े इस्तरफ होगा, तो 1817 की करांती सबको पता था, तो सोच रहते कहीं ने कहीं हिंसा को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, एक गांधी ज हुआ, जो कि हमेशा जो होता था, दिसंबर में, तो सितंबर वाले में बात की गई थी, प्रस्ताव रखा गया था, और नागपूर वाले 1926 के कांगरस अदिवेशन में ये समझाता हुआ, और असयू कारकरम के लिए सविकृती पर मोहर लगा दी गई, यानि फानिली कहा कि अब जो है, होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है, बिल्कुल होगा, ठीक है, यहाँ एक बहिसकार सब लिखा है, तो बहिसकार का मतलब आप सभी को बहुभी पता है, किसी भी चीजों का समानों का बहिसकार करना, बहिसकार कर लाएगा, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा कि ब प्रभुत्य का पर्तिक माना जाता था यानि जो बिदेशी कपड़े थे बिदेशी समान थे उनका पूरी तरह से भरपूर भाहिसकार हुआ जुलाई 1922 में बिदेशी कपड़ों का भाहिसकार कब हुआ तो जुलाई 1922 में आगया जी यहाँ आए अब यह असुए आंदोलन जो है शुरू होता है कब जन्मरी 1921 में याद रखेंगा जन्मरी 1921 में क्योंकि दिसंबर में 1920 में तो अभी तक ये मोहर ही लग रहा है कांग्रेस का जो नागपुर वाला धिवेशन हो रहा है मोहर लगने एक बाद फाइनले डिसाइड हो गया कि भाई चलेगा तो एक जन्म परी 1921 से और शुक अंदलन चलाने के लिए शुरुवात कर दिया गया अब इस अंदलन का जो देखेंगे तो सहरो पर इस अंदलन के क्या असर पड़ता है सहरो में सहरो में बच्चे जो थे ना स्कूल बिधाले वेगरा जितने भी थी उनके कॉलेश ने सब का उन्होंने छोड़ दिया, हेड मास्टर तक पढ़ाना छोड़ दिया, सिक्चक भी इस्तिफा दे दिये, वकील जो है वाकाला छोड़ दी, ठीक है मदरास के अलावा ज्यादातर प्रांतों में परिशद चुनाओं का भहिसकार किया गया, यानि यहां से कुशन क्या बनेगा, बिधान परिशद का भहिसकार निम्न में से किस परांत नहीं किया था, मदरास नहीं किया, यानि वो बिधान है परिशद में परिशद के सदस बनने के लिए उन्होंने राजी थे, वो औ-शजङोग अंदुलन के सपोर्ट में नहीं थे, यानि कि औ-शज़द चुनाओं का किस ने बहिसकार नहीं किया किस परांतने नहीं किया मदरास परांतने नहीं किया मदरास में गैर ब्रहमर दोबरा बनाय गया जश्टिश पार्टी का मनाया था कि काउंसिल में मानना था कि काउंसिल में परवेश के जरिये ही उसके अधिकार मिल सकते मतलब ये मानते थे गर ब्रहमन पाटी जो की एक जस्टिट पाटी थी तो कोशन पूछेगा निमन में से औस अंदुलन को नकार कर निमन में से कौन सी पाटी ये मानता था कि काउंसिल के अंदर परवेश करने पर ही हमें जो भी अधिकार चाहिए वो मिल सकता है यानि यानि साथ रख के हैं अपरियाकर को मांग सकते हैं वो पाटी थी जस्टिस पाटी ठीके जस्टिस पाटी थी गैर ब्रहमन का आνगया जी अब यहां सराब की दोकानो की पिकेटिंग करने लगें पिकेटिंग मतलuve होता कि उसको रोकते घिर दिया उसकी जाने के रास्ती को पैक क कुमार है का करते हैं रस्तवी घर लेते हैं रस्तवी घर लेते हैं बस आने जाने का रास्ते का साधन ही बंद हो जाएगा पिकटिंग करने लगे लो उनीस सो उसका बाद से बिदेसी कपड़ों का होली का दान किया गया बतलब कि जलाया गया बिदेसी कपड़ों की होली जला लोग इतना ज्यादा नुक्सान हुआ अंग्री जो को एक के बर आधा नुक्सान हुए उनको 50% गायब है नहीं कहां वो एक सो दूस कोलोड पैसे कमा थे ते कपड़ा अपना समाने बेचके और इस बार जो है संतावने कोलोड उनको फायदा हुआ मतलब संतान कोलोड ही कमा है भारती लोग क्या किये कि अपने भारती कपड़ा और हत्करगों के उत्पादन को बढ़ावा देने रहे हत्करगर मतलब हांसे जो चलाने में करगा था भारती बतला 130 चीजों को उन्होंने बढ़ावा देना शुरू कर दिया आगे बढ़ते लोग अब ये सहरी इलाके क में अवध के कौन किसान थे जिन्हेंने निशुकर कर रहे तो शनियासि जो थे बाबा रामचंदरे जो थे ये निशुकर कर रहे थे ये वी कुछ है और ये वी कुछ न्सई चाह कर रहे यहीं से आया था लगबग पांच से कोशन मिलेगा इसमें अधिक्तर या अभी तो और बहुत इंपोर्टेंट कोशन जो की एक ही चेप्टर से मिलेगा डिटेल में पढ़िए उसको बहुत बरदस तरीके से है तो अवद में सन्यासी बाबा राम चंद्रे ने किसान का नेतित कर रहे थे यानि सहरों को देख लिए सहरों में तो बच्चे इस्टूरें टीचर वेगारा सब चीज़ वकील वेगारा सब चीज़ हर्ताल कर दिये थे सराव के दुकानों का घेराबंदी सुरू हो गयता है गाउं में बाबा राम चंद्रे जो थे वो किसानों का नेतित त जो कहाते थे जो अपरिवेसिक सासन के दवरान बहुत सारे लोगों को काम करने के लिए PG, गयाना, West Indies आदी स्थानों पर ले जाया जाता था बाद में इन्हें गिर्मिटिया कहा जाने लगा इन्हें एग्रिमेंट यानि अनुबंद के तोफ ले जाया जाता था बाद में इसे एग्रिमेंट को मजदूर गिर्मिट कहने लगे इसी तरह से एग्रिमेंटिया मजदूर कहा जाने लगा मतलब क्या है कि भारत में लोगों को भारतिये लोगों को जो मजदूर थे किसान थे, गरीब लोग थे उनको अंग्रेज पकड़ के लेके जाके दूसरे देसों में जैसे कि फीजी में, गयाना में, वेश्ट इंडीज में एक तरह से एग्रिमेंट के तहत बेच देते थे हना बेचना ही कहा जा सकते उनको एग्रिमेंट के तहत उनको वहां भेज देते थे और वहां उनको कुछ सालों तक जितना भी एग्रिमेट बना राता था तो वहाँ तो उनको काम करना पड़ता था तो वहीं बाबा राम चेदर जो थे न वह और ये अवद से किसानों का नेत्प्वे करना सुरू कर दिये बाकी बेगारी समझ आईएगे आपको बीना पईसे काम करना उसको देखेंगे तो बहुत सारे अस्थानों पर जमिनदारों को नाई धोबी की सुभिधाहों से वंजित करने के लिए नाई धोबी बंद का फैसला लिया गया अब नाई धोबी मतलब कि ना कपड़ा धोएंग ना तो और बाल काटेंगे अंग्रेजों सब का ठेक है ये सब अंदलन सुरू हो गया अब नाई धोबी अंग्रेज ऐसे ही बचला परसान क्योंकि एक दू दिन थुड़ी अंदलन चला लगबग लगबग दो सल तक चला तो उतना दिन तक कोई बाले नहीं काटे कोई बोल किये अक्टूबर तक जोहल नेरू बाबा राम चंद्रे और कुछ अन्य लोगों के निर्थिति में अवद किसान सबा का गठन किया गया इन्हों ने मिलके अवद किसान सबा का गठन किया और यही कोईशन आगजामों में आ सकता है या पूछता है बराबर अवद किसान नियेतों हुआ था अक्टूबर 1920 में फिके उसके बाद आ गया बजारों में लुट पात होने लगा और इसmom गांदी जी बोले हैं कि अप तो देश अजध अज़ाद होगी है महतमा के नाम ले कर लोग अपनी अपनी आकांचाओं का पुरा करने लगा अपनी एक चाओं का मतलब की अब जो है ये आंदोलन जो है धीरे धीरे अंदोलन का रूप जो है बदलने लगा अंदोलन जो है अहिंसा से हिंसा की तरब जाने लगा अंदोलन जो है सांती से अब दंगाई की तरब बढ़ने लगा ठीके अंदुलन में बदलाओं होने लगा जो कि गांदी जी नहीं चाहते थे आगे जी आंदर परतेस में भी एक गुडेम पहारिया थी गुडेम पहारियों में 1920 की दसक में शुरुआत हुई एक उगर गुरुला अंदुलन फैल गया अब उगर सब्द मतल़ क्या होगा कि बिहान गुरुप अंदुलन पहुँची यानि मार्काट वाला है ना तो उगर अंदुलन फैल शुरुत हो गया यहाँ स्यड़ में देखेंगे तो यहां जो बल्लम भाई पटेल है वो 1928 में गुजरात में पहुँचते हैं गुजरात के बार्दोली हैं पहुचते हैं और वहां के किशान अंदुलोर का नितितों करते हैं और जो नितितों करते हैं इसलिए क्योंकि वहां पर भूराजियों से बढ़ाद दिया गया था और बारदोली में ये सत्यागरा करते हैं जिसे बारदोली सत्यागरा कहा जाता है इसके बाद ही बारदोली के महिलाओं ने महात अब जो आंद्रे पर्देस में जो गुडेम पहाड़िया थी 1920 के दसक की जो शुरुवात में एक के उग्र आंदलों जो शुरू हुआ था 6 जनवरी 1921 में सनुक्ते प्रांत में राय बलेरी बरेली के पास में किसानों पर क्या हुआ गुलिया चलाए गया किसानों पर 6 जनवरी 1921 को किसान अभी क्या होता है गुलिये चला जाती है किसान पर कई गुलिये चला दिया लेकिन अभी कुछ दिन अगर भरदास कर लिये जागा तो अंग्रेजों कि ठीक दिया जाएगा फिर हमारी सरकार रेगी हम लों मतलब देश को चशनाइएग यह सब चीजे वह अपना भासन विगरा दिये जो वहां के लोगों ने जाके पहुचा दिया कहाँ पर राइबरली में, क्योंकि राइबरली तो यह जान नहीं पा रहे थे उनको जाने नहीं दे रहाNO裡 जब सरकार उन्हें सड़कों पर निर्मान में बेगारा और मजबूर किया तो लोगों ने बागावत कर दी अब ये कहानी जो है बीच में हम लोग पढ़ आते लो जो पहाडिया वाला था जुसने आंदर प्रदेश के जो पहाडिया लोग थे उन्होंने 1921 में आंदोलन सुर क्योंकि पूरा जंगल ही अदिवासियों का परिवार था उनका पूरा घर था जंगलों से रास्ता निकालने के चक्कर पूरी जंगलों को साफ करते थे जिसे कारण वो बहुत ज़दा गुसा है थे इनने अदिवासियों का निर्थित्व कौन कर रहे थे तो अल्लूरू सी कर सकते थे गोलिया इनको मार भी नहीं सकते था गोलिया इनको छूब भी नहीं सकते था ठीक है ऐसा माना जाते था इनको कोई भी मतलब अंगरे जो है गोली नहीं मार सकते थे हाला कि बाद में इनको फासी ही लटकाए गया बहुत सारे से बीच में घटना है जो हुई थी इन जो बहुत ज़्याद मानते थे ठीक है उनके महानता का गुनगान गाते थे लेकिन उनका ये भी कहना था और गांदी जी की तरह ही वो बलते थे कि सराब बगारा का बंद किया जाए अपने बिदिसी कपड़ा को छुड़कर सोदिसी कपड़ा पाया जाए लेकिन उन्होंने यह भी दवा क्या कि भारत में अहिंसा के बल पर नहीं बल की केवाल बल पर यूग के जरिये ही आजादी हो सकता है यानि सिंपल बात कहा जात ये भी जो गरम दल के मुड़ वाले थे कौन थे तो ये सीताराम राजू यानि सीताराम राजू जो आंदर पर देश के थे पहा लिल्ला यूदे चलाएगे उनीच सो चोबीस उसी में राजू जी को क्या किया पकड़के फांसी दे दिया गया ठीक है राजू जी को फांसी दे दिया गया दुतिन सालों में अब आई बगानों में सौराजे के क्या रूप था 1869 में इंग्लेंड इमिग्रेसन एक्ट के तहत बगान में काम करने वाले मज़दूरों को बीना इजाज़त बगान से बाहर जाने की छोटे नहीं होती थी तो किस एक्ट के तहत बगान को मज़दूरों को छोट नहीं था उनको बगान छोड़ के जाने के लिए 1869 के इंगलेंड में जो इमिग्रेशन एक्ट पार्थ होता उन 1869 में कौन से एक्ट पार्थ होता इमिग्रेशन एक्ट ठीक है उसके तवट जो भी लोग काम करते थे मज़दूर जो थे उनको जान नहीं सकते थे छोड़ के आगया जी आगया समस्ते लोग अब ये कहानी चली रही थी तो बीच में हो जाता चौरी-चौरा कांड मतलब कि उगर आंदुलोन तो जहता है लोग कर रहे थे लेकिन गांदी जी के जो आंदुलोन अपने से जो चला रहे थे उसमें क्या हुआ कि उसमें हो गया कांड भ्याना की चौरी-चौरा कांड 1922 में हो जा रहा, पांच फर्वरी 1922 को चौरी-चौरा कांड होता है, इस कांड में गोरतपुर कर एक्षेतर है चौरी-चौरा कांड जहां पर सान्ति पुरन जूलूस पर बापि में या जर्ड़ा पहलता है। और वो कहते हैं कि भीया हम तो अहिंसा के पुजारी और हिंसा हो गया तो अंदर्वन बंद कीजिए अगले दिन 6 जुनवरी को ही उन्हों ने इस अंदर्वन को अस्थागित करने के लिए कह दिया 12 फरवरी को ये आंदलोन को बंद करने के बात कह दिये तो चोरी-चोरा जो कांड होता है 4-5 फरवरी को उस कांड के बाद गांदी जी 12 फरवरी को पूरी तरह से आंदलोन को कर देते हैं अस्थागित के यह हम ना आंदलोन करेंगे कि अहिंसा उसके बाद गांधी जी को पकड़ के जेल में डाल दिये जाता है गांधी जेल के बाद वो फिर वापस 1924 में निकलते हैं जहां वो बिलगराम के कांगरिस अध्यक्स तक कर देते हैं ताकि लोग उनको समझ सके कि ये जेल से बहार निकल चुके है तेके 1924 वाला याद रखेगा उसके बाद गांधी जी 23 सालों तक सांथी से बैटे रहें फिर पलानिक बनाते रहें कि क्या किया जा फिर उन्होंने बैटे बैटे उन्हों दिभांग लागा रहा अब जो है एक और बड़ा अंदलों किया जाए इस अंदलों का नाम रखा उन्हों शुरू किया सब इन्हें अवागिया अंदलों जो की डांडी मार से शुरू होता कहानी समझे के लोग कैसे शुरू होता है तो फरवरी 1922 में महात्वागादी असवय गंदलों को वापस ले लिया फरवरी कितने फरवरी को बारा फरवरी को इन्होंने असवय गंदलों को वापस ले लिया और वापस लेने के बाद यह क्या हुआ कि इनको पकड़ के जेल म कहलों अश्रों गंदोरन को हमें लगाता कई। देश अब स्वराजी के प्राप्ति कर लेगी बीच में गांधी धी छोड़ के भागे। सी अर्दास मुतिलल नेरू ने कहा कि हमारी लक्ष क्या थी। सोराजे के प्राप्ती करना ठीक है गांधी जी नहीं नहीं पुरा किया तो हम एक नया दल ही बना लेते हैं सोराजे पाठी का गठन कर लेते हैं ये सुवाचंदर बोस भी यंग थे ये लोग चाते थे कि क्या सांती से मारफिट किया जेकेबर अंग्रेजों को भागा दे यानि उगर अंदलोन के जादा तत पर रहा थे थे आगे वो भी चीज़े मिलेगी आर्थिक मंदी जो है 1926 से शुरू हुआ था और 1930 में ब्यानक है पूरी तरह से धारास आयोग है और ये भी कोशन पूचा था कि आर्थिक मंदी कब देखने के मिला था 1930 में मिला था ठीक है अब उसके बद आएंगे तो सर साइमन जो सर जोन साइमन है इसको साइमन के खिलाप में सान्ती पुन परदसन के दोरान ब्रेटीस पुलिस ने लाला लाजपत राये पर हमला किया और परदसन के दोरान मिले गहरे जकम के कारण इन्नोंने दम तोड़ दिया तो लाला लाजपत राय जो थे वो साइमन जो आयोग आ रहा था या नी साइमन जो भारत में कमीशन जो आ रहा था साइमन कमीशन इसका पूरी तरह से बिरोध कर रहा थे नहीं होगा, वों अंग्रिजओंके ही पक्षम होगा, इसी वज़े से इसका बिरोध हो रहा था, साइमन गोबैक के नारे लगारे लगाया जा रहे थे, और उसी में लाला लाजपतर आप बहुत यूसिफ मेहर ली वो साइमण गोढ़ाब जिन्दा बाद कोशन पूछ चुका है इसलिए मैं करा हूँ की इस तरह के नारा जो है आ सकते है इसole बड़ साइमन गोढ़ाइक का नारा जो किसने दिया था यूसिप मेहर ली याद रखीगा ठीक है उसके बाद देखेंगे तो उसी बिरोध में लाला लाजपत राय जो है उनको क्या करता है लो अंग्रेज दोरा मारा थे था अंग्रेज दोरा मारने पर लाठी चार्ज में इनकी मिर्त्व होजा रहती है ठीक है आग कोशन पुछता है कि साइमन आयो का गठन कब हुआ तो 1927 में गठन हुआ था भारत का पूचा 1928 में साइमन वापस जाओ यानि साइमन गो बैक का नारा यूसिप मेहर अली ने दिया था यहां नहीं लिखावा लेकिन याद रखेगा यूसिप मेहर अली ने दिया कांग्रे अप्टूबर 1929 में भारत में डोमिनियन श्टेट के और गोल में सम्मेलन के लिए एलान कर दिया मतलब कि जो मोतीला नेरू और सी अरदास जो मांग रहे थे कि हमें सौराज दिया जाए डोमिनियन श्टेट की दरजा दिया जाए इसने माल लिया कहा कि ठीक है इस पे चर् करने के बाद डोमिनियन श्टेट की दरजा दिया जाएगी आप अभी जो है साइमन का जो बिरोध ना करे साइमन कमीशन का बिरोध ना करे लेकिन भारत के लोगों ने नहीं माना जोहाल नेरू और सुवाचंद्र बोश जैसे यूवान ने ये डोमिनियन श्टेट की जग करेस की अधिवेसन की कहां हो रहा था लहोर में हो रहा था लहोर में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्सता कर रहा थे जोहाल नेरू जोकी 1929 में हो रहा अमूमन दिसमबर में होता था जो भी emergency meeting बठाया जाती तो वो अलग महिने में होगा नहीं तो सब दिसमबर में होता था ऐसे जो regular जो हर साल होते थे तो इसी वज़ेशे 26-30 को पुर्ण स्वराज मनाया गया और रावी नदी के टट पर जंडा फड़ाया था याद रखीगा ठीक है और उसी दिन क्या किया गया कि 26-30 को ही पुर्ण स्वराज की मांग की बात ही कही गई और उसी दिन निना लिलिए कि अब जो हम लोग है यह ड मतलब ये आंदोलन शुरू किया जाए देखते देखते उनके दिमाग में आया कि कुछ लोग परसान थे नमक पर नमक का समझी इतना ज़्यादा टेक्स था न भिया कि समझी कि 2-3 दिन का मजदूरी नमक खरदने में लगता था मान के चली आज मजदूरों का वेतन कितना 400 है समझे नमक जो था न लगबग 1000 रुपे के रेट में मिलता था इतना टेक्स था दिन भर के मजदूरी से ज़्यादा का टेक्स था मतलब 400-500 में नमक मिलता था इतनी महंगा गांदी जी देखे तो पगलागे समुद्र हमारा धर्ती हमारी जमीन हमारा भारत हमारा नमक हमारा था टेक्स थोरा कहला दे जैसे कि बिस्वितियास में अपलों पढ़ा है ते वहाँ पर अमरिका वालों नस्यम यही सुरू किया था कहानी तो तुमको क्यों दे 1930 को पहले बायसराय इर्वीन को एक पत्र लिखा इर्वीन को क्या क्या एक लेटर लिखा और लेटर लिखे उन्हों ने दिया कि ये भाईया नवक पर कानून आप हटा दीजे वरना हम छोड़ेंगे हम आंदोलन आपके खिलाब करेंगे और उसके साथ 1111 मांगो का लिष्ट दिये कितना मांगो का एकारे मांगो का लिष्ट दिये इर्वीन इनके बातों पर गवर्ने किया और फेक के पाड़के फेक दिया इनके जो भी मांग थे या इनके जो भी बात थी तो इर्वीन को 311930 को गांदी जी पत्र लिख कर देते हैं बात नहीं मानता है गांदी जी क कहा था इन्हों ने टाइम दिया था 11 मार्च का नहीं माना सब तो कहा कि ठीक है नहीं मानिएगा 12 मार्च को गांधी जी 78 को अपने भालंटीर के संगे यानि कि अनुमाईयों के अपने चेला चपटियों के संगे में उनके साथ जितने भी सयोगी थे तो 38 अपने विश्वस्त सयोगी के साथ में नमक यात्रा पर निकल पड़े और साबर मती आसरम था वहां से निकलते हैं और 240 किलोमेटर के दूरी टाय करकर डांडी नमक गुजरात के 30 चेतर में पहुंचते हैं जहां पर वहां पर पहुंची उन्होंने नमक अनुम को तोड़ेंगे गांदी जी के टोली 24 दिन में पहुंचती है यानि 12 मार्च को चलाता 6 अपरल को पहुंचा है टोटल 24 दिन लगाता हर रोज वो 10 मिल के सफर ताय कर रहे थे बहुत इंपर्टन कोशन है यहां से यादर कीगा यह बहुत बारिकी कोशन है आयेगा कोशन हर रोज वो कितना मि आसरम से कहां को पहुंचे डांडी पहुंचे डांडी कहा है गुजरात में है डांडी ठीक है गुजरात का 30 चेतर है डांडी वहां पहुंचे क्या काम था इनको नमक को बनाके नमक कानून तोड़ना था क्यों यह उन्होंने शुरू किया क्योंकि नमक पर टेक्स ज़्या माना तो कितने लोगों के साथ निकले 78 को अपने विश्वासी संयोगे के साथ निकले थे लेकिन निकले थे 78 लोगों के साथ में जब डांडी पहुँचे तो क्या 78 लोग थे नहीं लाखों लोगों की भीड़ू उनके साथ चली गए थी, हर रोज दो दस मिल के सफर में जाते थे तो उनके साथ बहुत सारे लोग जूड़ते जाते थे जब ये छे अपने लिको डांडी जब पहुचे हाना तो वहाँ पर लाखों की भीड़ू वहाँ पहुचे ये देख्या इर्विन का आख दम खुल गया रहे भाई इतो निकला था हमको लाखा थे कुछ नहीं करेगे इतना लोग की सपोर्ट में आगे इसके है कि नहीं है वहाँ पोचको नोगे नमक उठाया नमक उठाके क्या कि नमक कानुन को तोड़ दिया कहा कि नमक हमारा है टेक्स तुमको नहीं देंगे तेक ह आगे चलते लो अब यह इसके बिहार वाला जब रिलेट करके पढ़ा जाएगा तो बड़ा माज आएगा बिहार वाला कल पूरे डिटेल से पढ़ा होंगा सब चीजों को बिहार में क्या हो रही किस तरह रही सब घटना है क्योंकि यह सिर्फ अभी तो अलोबर इंडिया क करने लगे पिकटिंग intentar गेरा बंदिग किसान जो है लगां चोकिधारी कर चुकाने के लिए इनकार कर दी गाओं में तनाते करमचारी इस्थिपाद देनी लगे अनोने बंद कर दिया गाओं को लोगोंने बहुत सरफ सरे स्थनों पर जंगलों में रहने वाले कनून का उल देखेगा उसमें एक वन कानून लागू होता है जिसके तहत आरक्षित वन घ्योषित कर देथा जिसमें वनों के लोगों को ही जाना माना था तो यह सब चीज अब धिर धिर लोग उलंगर करने लगए जितने भी थे सब लोग उलंगर करना सुरू कर दे अपने प्रे जैसे महात्मा गांदी के समर्पित साथी अब्दुल गफार खान याद रखेगा खान अब्दुल गफार खान को सिमान्त गांदी भी कहा जाता है या पच्छिम उत्तर गांदी भी कहा जाता है यह पच्छिम उत्तर नहीं पुलीस की गाड़ी उगिरा पर हमला करने लागे, जीसे पुलीसों ने गोलिया चला है, बहुत सारे लोग मारे गये, आगिया जी, पांच मार्च 1931 को इर्विन के साथ एके, अब पांच मार्च 1931 की कहानी आ गई, ठीक है, पांच मार्च 1931 को, तो गांधी जी ने शुरू क इर्वीन नहीं मान रहा था .. 1930 में जोете अगले साल पाँस महार्चご राइट अगले साल पाँस महार्च 1931 को इर्वीन जो है गांदी जी के साथ सम्झाता करने के लिए बात माल लेता तो पांच मार्च 1931 कौन सी घटना हुई थी गांधी इर्वीन के बीच में एक समझावता हुआ था उस समझावता के तहत है गांधी जी गोल में सम्मेलन जाने के लिए मान गे हुआ क्या था गोल में सम्मेलन जो है उस गोल में सम्मेलन में हर देश से लेकिन गांधी जी बहुत चादा फेमस थे, इसलिए गांधी जी को भी अमंत्रित किया गया था, गांधी जी गोल मेज था, इसके चारू तरफ लोग कुर्शी से बटे थे, इससे क्या परती तो था कि कोई भी बड़ा चोटा नहीं है, सब कोई एक बोरा बर है, एक तरह से ब्रिटेन का परदान मंत्री जो है, ये दिखाने की कोशिस कर रहा था, दूसरे गोल में सम्मिलन में, गांधी जी को जाने के मना लिया, हुआ क्या था कि पहले गोल में सम्मिलन में, गांधी जी को बलाया गया था, जो गोल में सम्मिलन हो रहा था, मानग चलिए यहाँ प पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ इसका कबजा था, वहां से सब लोगों बोलाया था, और भी बहुत सारे खास-खास लोगों बोलाया था, तो वहां पर लोगों ने पूचा कि है के कर खाली है, तो बताये लोग कि गांधी जी खाली है, बड़ा बेस्ती हुआ और ये मतलब बिटेन का परधान मंतरी बोलाया और गांधी जी नहीं है गांधी जी भाई इतना पाउरफूल आदमी ये बात चूब गया किसको मैकडोनलाड को अगला गोल में सम्मेलन जब हुआ तो उसने किसको कॉल किया फिर दुबारा कॉल किया इर्वीन को कि इस बार त अगली बार जी इसने मानने के लिए सर्थ मानने के लिए स्विकार लिया गांधी जी बोला कि भाईया आये समझाता किजी तो पार्च मारस 1931 को समझाता होती है उस समझाता कि तहत गांधी जी मान जाते और वो मान जाते कि हाँ ठीक हम जो है गोल में सम्मेलन दूसरा जो गॉल्में समयलनी हो रहा है इसमें हम जाएंगे तो दूसरे गॉल्में समयलनी में गांधी जी कांग्रेस की तरफ से पहुंँचते है कहां पर बिरिते ने पहुंच पर मैक डॉनलद प्रधार मंत्र नहीं के लिए रहा था बांगे सारे लोग इंतने आरा गांधी जी एक्षोले में क्या थे ना कि खाली आधा कपड़ा पहले रहते थे यह आधा नगा दिख रहा है तो उसने अधन नगन फकीर बोला था क्या बोला अधन नगन फकीर क्योशन पूछता है कि गांदी जी को किस ने कहा था अधन नगन फकीर तो वो कहा था किस ने कहा था याद रेखेगा विश्टन चर्चिल जो था इसने कहा था गांदी जी को अधन नगन फकीर जब ये गयवग थे दूसरी गुल में सम्मिलन में अब ये सम्मिलन पहुचे वहाँ बटे वहाँ पर मिटिंग हुई बात हुई लेकिन वहाँ पर गांदी जी को समझ के आया कि भाई साब ये जो है ना धीरे धीरे सुवास चंद्रे ये भीमरामबेडकर को भीमरामबेडकर साहिब को जो कि पहले ही सम्मिलन से थे भीमरामबेडकर ही पहले सम्मिलन में गयते सुवास चंद्र बुस नहीं गयते याद रखेगा तो भीमरामबेडकर को जो पहले सम्मिलन में थे दूसरे सम्मिलन में भी थे तीसरे में भी गया है फिर बाद में दूसरे समयले में गांदी जी को क्या पता चलता है कि भीम रहा अमबेड़कर को धीरी-धीरे अंगरेजवन जो है पोला रहा सब धीरी-धीरे सिखा रहा सब कि आप भी क्या कीजिए मुसलमानों की तरह एक अलग जो है डलीतों के लिए अलग देश की मांग कीजिए, यह बात गांधी जी को पता चले के, गांधी जी खिसी आके कुर्सी पटक के भाग दिए, निकल गए, का कि भाया यह आये थे हम समझाता करने के लिए, कि अपना देश का बटवारा करने के लिए, पहले ही से आग लगा चुके हो, उन्नी सो पा पहुचे थे, तो कोशन पूचेगा कि गुल में सम्मेलियन में कब पहुचे थे, दिसंबर 1931, पांच मार्च को समझाता हुआ, और दिसंबर 1931 को यह लंदन पहुचे, गांधी जी सम्मेलियन में वहाँ पर बात रखने के लिए, इसके बीच में जो खान अबदिल गफार अब पुरान का जूस नहीं रहा लोगों में, लोग अतना अब पूरी तरह से नई, शकेर रूप से भाग ले रहते, दिर दिर यह यह असरी का अंधलोन भी ठप पड़ गया, और 1934 आती आती है, यह अंधलोन जो है ठप पड़ गया, हाला कि देखिए, जितने भी अंधलो आर्मी की स्ठापना की गई, इसके नेता थे भागा सिंग, जतिन दास और अजय गोश सामील थे, याद रखेगा, 1928 में किसकी स्ठापना हो रही है, हिंदोस्तान सोचलिस्ट रिपाबलिक आर्मी के स्ठापना हो रही है, HSRA याद रखी गया इसके स्थापना हो रही है 1928 उस्यू में भागा सिंग जतिन दास और आजाय गोश के भी उसमें सामिल थे उसके बाद देखेंगे 1929 उस्यू में भागा सिंग और बटु के स्वर्दस ने लेजिसलेटिव असेमिली में बम फेका और उसके बाद ट्रेन भी उड़ाने के इन्होंने परियास किया जिसमें इरवीन बैठा हुआ था भागा सिंग पर मुकदमा चलाए गया और उनको तैईस्वरस के उम्र में इनको फांसी देने की तेईस्वरस के उम्र में इनको फांसी चाहते हैं ठीक है कुरांथि मानो जाती का जिनमजात अधिकार है फागहद सिंग के कतन थे और इन कलाब जिन्दाबाद का नारा देते हुए जो है यह क्या हुगी फाशी पर नको लटका दिये गया और इन कलाब का नारा देते ही लेजिसलेacağız सेमली भे इन्होंने बम फेका हुआ था आगया जी आगे पढ़ते हैं लो अब यहां आएंगे लो तो देखेंगे उन्नी सो बीस इसी में भारती ओधोगी ब्योसाई कांग्रेस यानि कि इंडियन इंडस्ट्रियल एंड कमर्सियल कांग्रेस उन्नी सो बीस में इसके अगठन कमर्सियल कंग्रेस के स्था अपने कब हो रही है तो याद रखेगा AIUTC की तो यह उन्नी सो बीस इसी में है आगया जी यहां लिकावा कि प्रुसुत्तम दास ठाकूर दास और जड़ी बिड़ला जैसे जाने माने उधोगपतियों के निर्तित में उधोगपति ने भारती अर्थव्यवस्ता और अपनी वेसिक नियंतर का बिरोध किया और पहले सिविल नाफरमानी अंदल्यों का समर्थन किया 1932 में गोदी कामकारों की हर्ताल हुई 1930 में छोटा नागपुर की टीन खानों में हजारा मजदूर ने गांधी टोपी पहन कर रैली का बहिसकार अभियान में हिस्सा लिया 1930 सी में छोटा नालगपुर के कोशन पुछेगा कि कहा के ख़दानों के लोगों मंजदूरों ने गौधी जी के टोपी पेहनकर रैविया और अभियानों नोमसो कर दिया नमक सत्यागर को दौरान हजारा औरतों ने इनकी बात सुनने के लिए घर से बाहर आ जयती थी चुलूशो में हिस्सा लेती थी बहुत सरा औरते जो हैं बेशकरी रूप से भाग ली जहां तेखींगे तो बहुत इंपोर्टन चीज दी गई है बाबा रामचंदर दास उत्तर परदेश किसानों को संगटित करते परवरी 1922 चुश्य में चार थे प्रवरी जो शुरा जो कांड गुआ था पांच परवरी चार थे पांच परवरी माई 1924 चुश्य में अलेरी उसीतर राम राजु ए ग्रफतार करके इनको फांसी परड़ का दिया गिया ठीक है उनिस सो निस सो निस सुरती स्व की मांग होती है लाहॉरा डिवेसन जो जो अला नहीरूए द्वारा क्या प्रिक्षाऑ इसको भी देखा हमने जो डंडी मार्च एक्टीवरी में सफंव्ये लिइता है गांधी जी दूसरा में सम्विश्वरी में प्रारभ में या पिर आने का बाद फिर शुरुकिया में और 1934 में फिर उनको बंद करना पड़ा सारी कहानी समझ ऐक नहीं समझाया आगया जी इतने डिटेल से पढ़ रहा हैं तो अगर वीडियो अच्छा लग रहागा तो बीच बीच में लाइक करते रहेगा कमेंट करते रहेगा एकने जादा सजादा लोगों पास सेर कीजिए मेहनत अगर दिख रहाओगा तो जरूर कीजिएगा अब आगया गाऑंधी जी का मानना था कि घर चलाना चूला चोगा चौकत संबालना और तो अपनी अच्छी मा और अच्छी पत्थनी की भूम्मकाव का निरभा करना आउरत का असली करतवे, मतला गांगी जी जी ते वो आणदूलन में औरतों का सामयल नहीं होना देना चाहते थे कि और ओरत घरते बाहर नकल के ये आंदूलन में सकनी रूप से भाग लैँ, वो घर की काम काच करें, वो इनका कतन तके घर की काम ही करने वाले पुप अच्छी होती है, इनके बीचारते है, स्मयले अवग्या की सीमाय, सीमाय क्या थी, आगे चलेंगे, सीमाय में देखेंगे, और चूत हर्जन यानि की, तेके उसमें क्या था हर्जन लोग दलित लोग जो थे, वो उनको एक बहुत ज़्यादा कनफूजन था, इस बात की ऐग भी बोले कि भीम राम बेटकर सब गय थे गुल में सम्मेलन में वहां बढ़काया जा रहा था कि आपके लिए देश नहीं है आप अलग देश बनाई है क्योंकि आपके साथ बहुत जाती होती है सनातन धर्मी जो है मतलब आगे इसी में लिखा होगा कही ने कही ठीक है सनातन नाम की पत्रिका भी चलाया है हरी जन नाम की यह हरी जन सब्त का भी परियों किया ठीक है तो गांधी जी जो दलीतों थे उनको हरी जन नाम दिये थे कोछ ने पूछता आए कि किसने हरी जन नाम दिये था गांधी जी नाम दिये था दलीतों के लिए मतलब वो बोलते थे कि हरी के जन है बतलो सीधे भागवान से कनेक्ट कर दिये आगे जी हरी जन नमक पत्रिका भी चलाए थे सब्ताहिक पत्रिका था भीम्रामबेटकर जो थे 1930 इस्यू में दलीतों को द्रमित वर्क एस्यूसियेशन की संगठन में संगठित हिया दलीतों के लिए अलग निर्वाच अंसर मतला भूके प्यासे बढ़ गए कि ना ऐसा थोड़ी होगा कि सब कोई चाहे देशे मांग ले रहा है एकने लास्ट में सितंबर 1932 को गांधी जी के पास में भेजा गिया पूना में गांधी जी बठी हुए ते खिसी आके तो वही पर भेजा गिया अंबेटकर जोग देंगे आपको केतना सीट चाहिए दलीतों के लिए भीम रामबेटकर बोले 75 को चाहिए इन्होंने क्या किया डिएड़ सो दे दिया का जाहिए 140 से ज्यादा देंगे है कि नहीं है तो इसके लिए ही चाहिए था तो आप कहला अहला कर रहते है कि हमको देश अलग चा सिवा गराम असरम बर्धा 1935 का फोटो है तो सिवा गराम असरम देखेंगे 1935 में जौल नेरु है मुलाना आजाद है महत्वा गांदी जी है आगया जी नीचे देखते है लो यहां एक वर्ड लिखाया है कि परतिनिती के सवाल पर बस यह बहुत से मुबाहिस ही चल ही रहा ताकि 1928 में आईजित किये गए सरव दलिये सम्मिलन में हिंदू महासाबा के एम आर जैकर न इस समझोते के लिए किये गए परियासों की खुलियाम निंदा सुरू की जिससे इस मुद्धे के समधान की सारी समभवना है समाप्त होने लगी मुसलमान जो थे वो पृतक नुलाचंग की मांग छोड़ने के लिए के लिए तयार है परतिनिती के सवाल पर जो अब मुसलमानों के लिए भी कुछ सीर्टी के लिए बात की जा रही थी जो गांदी जी थे और यह सब कोई मिलिके चाहता था कि मुस्लमाने को भी बहुत जादा सीट दे दिया जाए ताकि मुसलिम भी जो भारस से अलगना हो कोई इसके लिए जो थे जो 1968 में आउजित किये गया कौन था सर्व दलिये सम्मेलन में हिंदू महासाबा हिंदू महासाबा ने इस पर आवाज उठाया इन्होंने आवाज उठाया इन्होंने बोला और इसकी खोले आम निंदा की नहीं इसको नहीं दिया सकता है आगे ये यहां आते लो तो बिस्वी सदी में राष्टवात के बिकास के सासत भारत की पहचान भी भारत माता की चवी के रुप में लेने लगी यानि भारत माता की चवी बनने लगी कब बिस्वी सदी के जो राष्टवात की बिकास हो रहा था इस चवी के निर्मान का आरम बंकिम चंद्रे चटोपध्याय ने किया था 1870 के दसक में उन्होंने मातरी भूमी अस्तूती के रूप में बंदे मातरम गीत लिखा था बाद में उन्होंने अपने उपनियास आनंद मट में भी सामिल किया था कोश्चन पूचा था आनंद मंड किसकी रचना है तो बंकिम चंद्रे चटोपध्याय का अना कोश्चन पूचा हुआ था कि बंदे मातरम किसका लिखा हुआ तो बंकिम चंद्र उपाध्याय का अना 1870 के दसक में लिखा गया था ठीक है इन्होंने भारत मातर की छवई को काफी ज़्यदा बढ़ाया सौधिसी आंदुलोन की प्रेणा में अवनिंद्र नाथ टैगोर ने भारत मातर की छवई का बिख्यात छवई को चित्रित किया था यह कोशन पूचा हुआ था अभी तक पांच कोशन मिल चुकि आप तबी को ठीक है तो अवनिंद्र नाथ टैगोर जो और यह सारे कोशन जो बहुत ज़्यादा टफ लग रहते हैं उस सब के सब इसी किटाबा में से था ठीक है तो सौधिसी आंदुलोन की प्रेणना से अवनिंद्र नाथ टैगोर ने भारत मातर की विख्यात छवई को चित्रित किया इस प्रेंटिंग ने भारत मातर की एक सन्यासनी की रूप म मतलब साधू की रूप में द具 रहता है भारत मातर को दएक शवख्यात गो OWनिंद्र नाठ टैगोर ने बनाया था और यही कोश्टन पूछ मोँच़ा हुआ था इस स मतलब के connusant मतलब दिया गया था ठीक है मद्रास में नटेशा सास्त्री ने इसमें भी बहुत इंपर्टट है बंगाल में सौधी सी अंदुलन के दोरान में एक तिरंगा जंडा जो हरा पीला लाल रंग से तियर किया गया था तो बंगाल में जो सौधिसी अंदलों के समय में जो तिरंगा जंडा फराय गया था ये लहराय गया था वो हरे रंगा पीले और लाल रंग से मिक्स भर जान था ठीक है उसके बाद देखेंगे तो इसमें ब्रिटीस भारत के आठ प्रांतू का परतिनिदित वे करते कमल के गांधी जी ने जो सवराजे के मांग के लिए जंडा तो हो ने लगी तो दो आयकर ब्रिटीस गरते के लिए करल ब्रिटी खेंगे लिए इस उन्पतो ogni सीमें गांधी जी ने भी इसको तयार कर लिया था वादी परतिक के लिए बीच में चर्खे कभी जगा दिया गया था किसका जगा दिये गया था चर्खे का जगा दिये गया था उसके बादा जी यहाँ देखेंगे तो भारत माता की चवी जो है अवनिंद्र नाठ टैगोर द्वारा चितरिच चवी के बिलकुल विप्रिद थ इस चवी में जो भारत माता को के हातों में त्रिशूल और हाती वसेर के बीच में खड़ी हैं यह दूनों ही सक्ति और सत्ता के परतिक हैं यह बहुत खुबसूरत फूट है यह बहुत जादा खुबसूरत है ठीक है रह NARRATOR शू actively — आगहे बढ़ते ल हम लो यहाँ निस्कर्स में समझेगे लो तो निस्कर्स में कहानी पूरा समझ गया लो पूरी कहानी आपको समझ गया यहाँ लास्ट में दिया हुआ ये पूरी लाश्ट पेज आ गया अपलों का अना ये मतलब इस टोपिक का उसके बाद से एट क्लास का रहेंगा उसको continue आप देखते रहेंगे तो क्रिप से मिशन की आस अपलता एम और दिवित्वे विश्वास से युद के परवहाओं के भारत में ब्यापक असंतोस को जनम करनी में कांग्रेश कारेश समिति ने इतिःहासिक भारफ चोड़ो प्रस्ताव पारित किया तो भारफ चोड़ो प्रस्ताव पारित कब भुळ चोड़ जुलाई 1942 को ठीकि के कांग्रेश की जो कारेस अंदलों में करो या मरो का नारा दिया था ठीक है करो या मरो का नारा दिया भारा चोड़ों का हवान सुरू किया गया ठीक है उसके बाद बहुत सारे जगों पर ये अंदलों चला बहुत सारे राजियों में इसका अंदलों को बहुत सारे लोग कुद पड़े लोगों ने हर परकास नरायन अरूना आशफ अली राम मनहुर लईया और बहुत सारे महिलाओं ने जैसे बंगाल में बंगाल से कौन थी मातांगिनी हाजरा असम से कनक लता बरुवा और उडिशा में रामा देवी थी इंपोर्टन बहुत इंपोर्टन है यह मिस कर गया हूं इसको लगाना लेकिन इंपोर्टन है याद रखेगा यह सब असवय गांदोलन में छेतरिये जो महिलाएं हैं काफी कोशन पूछ सकता है याद रखेगा यह परकास नरायन जी थे रूना आशफ अली थी रामन हर लोईया थे लेकिन बहुत सारे महिलाएं जो थी बंगाल से मातांगिनी हा हाजरा असम से कनक कलता बरुगा और उडिशा में रामादिवी अंग्रेज दोबार अत्य दिक बल परियों के बावजूद भी इसे दबाने में एक वरसे अधिक समय लग गया इनका बहुत जरूरी याद रखेगे बंगाल की जो मातांगिनी हाजरा है असम के कनक कलता यह होगा complete और इसके बाद 8 class वला पढ़ लिजेगा इस 8 class वले सी के साथ पूरी वीडियो के लाश्ट तक देखेगा आपका इतिहास उम्मीद है कि जबर्दस तरीके से knowledge हो जाएगा आसा करता हूं कि वीडियो बहतर लग रहा हुआ वीडियो अगर बहतर लग रहा होगा तो उसको थोड़ा सा ignore करके चलेंगे आप इस 8-9 class के student तो है नहीं चीजों का समझने कोशिस किजेगा उम्मीद कर रहा हूं वीडियो बहतर लग रहागा पूरी class को देखेगा आगे आते हैं आगे समझते हैं लो बाकी चीजे आपको अच्छा लगेगा तो last में comment करकर बत आ सकते हैं सुरू करते हैं इस topic को और यह जो topic है हम लो theory class में detail से पढ़ चुके लो यहां पर सिर्फ exam में जो आएंगे उस point of view से चीजे को बताया जाएगा सबसे पहली यहां सामने आपको दीख रहा है यह लिखा हुआ है James Rennell के बारे में Robert Clive जो था जो भारत का पहला गौ James Rennell को यह हिंदुस्तान का नक्स से तयार करने वाला कौन था Robert Clive के सासंकाल में James Rennell था नेक्स आजी उसके बाद इस page में आते हैं इस page में देखेंगे यहां पर यहां बहुत important चीजे दी गई लिखा हुआ क्या कि 1922 में Lipton चाय तयार किया गया यह विग्यापन इस बात की और संकेत करता है कि दुनिया भर में साही लोग यही चाय पीते थे मतलब question पूझ दे कि 1922 के समय में निमन में से कौन से चाय सबसे ज़्यादा परसीद था ता कौन से चाय था लिप्टन चाय कंपनी जो थी ने वह बहुत ज़्यादा फेमास थी क्या नाम है आर्थर घोड पर बैठा हुआ है राजकुमार आर्थर को डिविक ओफ कनाट भी पदवी दी गई थी अब यहां से तीन चार question बना question पहला question कि 1922 के या 1922 के समय में भारत में कौन सा चाय कंपनी सबसे ज़्यादा परसीद थी तो लिप्टन चाय कंपनी दूसरा महरानी विक्टोरिया की तीसरी बेटा कौन थे या तीसरी बेटा का नाम क्या था क्योंकि तीसरी बेटा का जब नाम दे दिया है किताबों में ताने की संबहुना बन सकती है तो नाम है इसका आर्थर क्या नाम है आर्थर क्या नाम है आर्थर क्या आर्थर क्या नाम है आर्थर क्वेशन 1920 के दसक में इंग्लेंड में महारानी कौन थी तो महारानी कौन थी विक्टोरिया थी यहां दखिएगा ठीक है बहुत सरे कोशन यहां से बनने के संभवना बन सकती है और आई इस पेज में देखिएगा इस सारे पेज को बहुत डिटेल से पढ़ा हूँ अगर आप इसको है तो माूंट बैटन है लावड़फोड नहीं माूंट बैटन ठीक है आखरी वाईसरा माउंट बैटन थी पर्थम गॉर्णर्नर जरनल कोन था बारेन हैश्टिंगे यहां देखिएंगे तो लिका हुआ है कि बारेन हैस्टिंग जो है 1773 भारत का पहला ग्त गौर्णर जर था थोड़ा दिमांग का मेंटल टाइब का था अर्थ आस्तिर उसका नाम था James Mill क्या नम था याद रिखिए कि James Mill James Mill था था कहां का स्कोटलेंड का अठार सो सत्रह में एक किताब लिखता है किताब का नाम रखता है A History of British India यानि British भारत का इतिहांस British भारत का इतिहांस ठीक है किताब का नामा है इसका The history of British India British भारत का इतिहांस नम कै किताब लिखा इंगलिस रिए नाम है हिंदि भी यह नहीं कोई नाम दे सकता है जो भी दे आप लोग को पकड़ लेना है इसने क्या क्या भारती इतिहांस को तीन काल खंडुम बटा बोला कि पहले हिंदू लोग सासन करते थे भारत में दिन उसके बाद मुस्लमानों ने सासन किया फिर जो अभी जो है ब्रिटीश सासन कर रह यह क्या कहता था कि इसका मनना था कि इसका मानना था कि अंग्रेजी के अंग्रेजों की अंग्रेज मतलब कि ब्रिटीस जो अंग्रेज थे उनके मदद से ही भारत की परगती हो सकता है यानि हमारे देश हिंदूस्तान की परगती हो सकता है ठीक है यहां लिखा अपनी वेसिक यूग मैं कई बर बताया हूँ जब कोई देश किसी देश को अपना गुलाम बना ले यह था तब तक अंग्रेज के लिए हमारा डेश उनका क्या था उपनी वेस्थ था उनका कुलाम था उनका क्या था कोलोनी था ठीक है इसी अब इस तरह की जब एक यूग चलेकी एक करांती काहूब पहुकि यूपसे सिर्फ बितेन ही तो नहीं आहे थे बितेन के बाद बि प्रेंग के बीच में एक competition बनी वी थी कि दुनिया के सभी जगों पर जा जा के कबजा करना, क्या करना कबजा करना तो उस समय को उस यूग को कहागरई अपनिवेसिक यूग मतलब उपनिवेस बनाने का यूग कहा गया यहाँ लिखा अपनीवेसी करन कहा गया अब देखिए क्या होता है किसी जगों को कबजा कर लिए तो वो तो आपका अपनीवेस हो गया और वहाँ की संस्कृति, वहाँ की सभयता सब चीज पर अपना कबजा कर लिए और अपने हिसाब से उसको modify करने लगे अपने हिसाब से वहां की culture को बदलने लगे यानि कि वहां पर अपना उपनिवेस का एक छाप छोड़ेने लगे तो उसको कहा ज़ेगा अपनिवेसी करन क्या कर भिया अपनिवेसी करन करन तो अंग्रेज़ों दुवार हमारे एरिया में अपनी वेसी करण भी किया गया यानि कि हमारे संस्कृति सब्यता को धीदे दीरे बरबाद किया गया ठीक है आगया जी यहां लिखा अभी लेखागार अभी लेखागार मतलब सिंपल समझे वर्तमान समय में जैसे बलोकों में दस्तवेज को रखा जाता है कोट कच्वरियों में रखा रहता है कि नहीं है कलक्ट्रियेट में रखा रहता है इन सभी जगों में जहां सरकारी दस्तवेजों को सुरक्षित रखा जाता है उसी तरह पहले के समय में जहां रखा जाता था, उसको अभिलेखागार या अरकाईव बोला जाता था, अरकाईव इंगलिस में हिंदी में अभिलेखागार इसको कहेंगे, और उसके साथ संगरहले यानि म्यूजियम में भी समानों को रखा जाता, एंटिक पीस या पुराने पुराने पुष्टकाले वो बिहार का पटना संगरहले जो है बिहार बाएगा है टीक है वो चीजे SCAT में भिहार बने दिये है उसको डिटेल से मैं बताया हूँ ठीक है आगया जी यहां लिखा है कि उन्हें सुषदी के आखरी से हर दस साल में जनगन्ना की जाने लगी अब ये क्या भ contributor तो हर 10 साल में जन्न्गन्ना की जनाने लगी, पहली बात कि जन्न्गन्ना के शुरुवात के मैं नाम है Lord मैंुयो तो Lord छोड़ देंना सिर्फ मैं जूजो याद रखिए। मेयो ने अठारा सो बहत्तर इस्यूई में कोशिस किया था कि भाया हम जनगन्ना कर लेते लेकिन ये 1872 में सेक्सपूल नहीं हुआ देन उसके बाद 1881 में दादा बाई नरोजी की सयोग से क्या किया गया जनगन्ना को पुल्न रूप से किया जे गया और वो पुल्न रूप से सेक्सस पर हुआ या संपन्ने हुआ तो 1881 के बाद से ही तैय किया गया कि हर एक 10 साल पर यानि कि 1881 के बाद 91, 11, उसके बाद से 21 इसी तरह करके हर एक 10 साल पर जनगन्ना की जाएगी ताकि भारत की लोगों की स्तिती के बारे में पता लगाए जाज सके ठीके उसके बाद बहुत सारे चीजों का सर्वेक्षन किया गया जैसे बेग्यानिक सर्वेक्षन, पूरा तात्युक सर्वेक्षन मानव सास्तिरी सर्वेक्षन, वन सर्वेक्षन यानि हर चीजों पर सर्वेक्षन करने की एक सुरुवात सुरू हो गई ठीके निश्टा जी आगे समझे लो यहां दिया हुआ है कि इंसानों के खाने के लाइक नहीं है इंसानों के खाने लाइक नहीं है मतलब क्या है कि कैदियों को इस तरह से खाना दिया जाता था थी कि वो खाना जो है इंसान को खाने लाइक नहीं थी जनवरों खाने लाइक था वो खाना कैदियों को मिलता था जिसके वजह से बहुत सरे कैदी जो हरताल पर आ गये और यह 1946 का खबर है और यहां तक की कैदी का छोड़िया पुलिस को भी उस तरह भारती जो पुलिस थे उ जहां कोई भी सिस ध्यान देने की जुरूत नहीं अब आते लों दूसरे चेप्टर में पहला चेप्टर आपको हुआ कम्प्लेट आए दूसरे चेप्टर में यहां देखिए दूसरे चेप्टर को इसको समझते हैं लो चीज़े बहतर लग रहा होगा तो आप कमेंट करते लिएगा ज़ाए बच्चों को जोडते लिएगा क्योंकि घ्यान बाटने से घ्यान मिलेगा ठीक है ऐचानि यह चुपा लेना है कि नहीं बताएंगा है कि नहीं सब कोपस सेर कीजिए मदद कीजी छोड़ा हमारा भी यहां पर दिखी यहां लिखा हुआ है कि मुगल बसा जो औरंजेब था इसकी यह क्या था? आखरी सक्तिसाली बादशा था? मतलब क्या? मूगलों का, जो साथन सुरूः वा बावर से लेकर, औरंजेब तक ये औरंजेब जो है, आखरी मूगल बाधा जो था, वो ताकत वर था हालागि इसके बाद बहुत सारे हुए, जैसे कि बहादूरसा हुआ, फरुक्सियर हुआ, रफिव जात, रफिव दौला, आलमसा, आमसा, महमसा, दुनिया मर के बने, सबसे लाश्ट जो बना वो आपका बहादूरसा जफर बना, जो कि रंगुल जेल में जाके मर जाएगा, तो यहां सिर्फ औरंजेब को समझते हैं कि औरंजेब जो है 1707 में मर जाता है जैसे ये मरता है तो अब भारत में ये मुगलों का सासन धिरी-दिरी खतम होने लगा क्योंकि इसके बाद जितने भी सासन वो सब कमजोर थे अब किनका सासन बढ़ने लगा तो सासन बढ़ रहा कोश्चन पूछेगा निमन में से किस अंग्रेज दोवारा बहादूर सा जफर और उनके बेटों को ग्रफतार किया गया था तो केप्सन हर्सन दोवारा हर्सन क्या किया हर्सन से हर्तकड़ी याद रखेगा हर्सन हर्तकड़ी हर्तकड़ी लेके आया और जफर और उनके बे जिसके कारण अगले ही साल इनको पकड़ लिया गिया, कि इनको बहादुर सा जफर को जेल में डाल दिया गिया, सारे कहाने आप जानते हैं, जफर को अपना नेता माल लिया गिया, इनके बेटे को इसके सामने ही टपका दिया गिया, मतलब क्या है कि बहादुर सा जफर के बे दिया कि जहां इन दोनों कि मॱ्र्थ हो जाती है अब यहां यह इस्ट इंडिया कंपनी के बारे में अरल के बिट्यइन की जो महारानी थी उनका नाम था baka यह दिया आध्ना है बुद्ध πरतम गरा हम इस इंडिया कंपणी की एस्थापना की जा रही है सन 1620 में है ठीक है और यह जो कंपणी जो भारत की तरह बढ़ता है इस इंडिया कंपणी और इस कंपणी ने क्या किया था पंदरा वरतों के लिए एक आधिकार लिया था क्या ले लिया था एक आधिकार अब यह एक आधिक जाओंगा और महीं अवाँ से कमा कमा कर आपको भी दूँगा और अपना भी खर्चे चलाओंगा ठीक है उसको बोलायता है एक आदिकार मतलब हमरे स्रीप अदिकार है नेक्स टाजी नीचे आई यह यहां लिखा है कि वानिजिक देखे यह वर्ड लिखा है वानिजिक और इसी वर्ड को यहां डिटेल समझा है वानिजिक मतलब क्या होता है एक ऐसा विवासाइक उधम विवासाइक उधम मतलब होते है कि ऐसा बिजनस जिसमें चीजों को सस्ती कीमत पर खरिद कर ज्यादा की जाएगा तो यही थूट लेकर यही बिचारधारा लेकर अंगरेज कंपनियां यह जितनी भी यूरोपिय कंपनियां भारत में आना सुरू की थी जब वह आए थी तो कहां से आई थी तो के के और बाप इन इसमयां के पहुंच Unter Live में यहां पर यहां हाँ यहां पर सबसे पह Audi Cop पर हूंच वाला पहला यूरोप यह या कौन था असनी कहों धाक जो छोust без पहुंचक वालो ह्यां पहुंd सा भारत ठीक है उसको यह नहीं पता था कि इधर से ऐसे कैसे जाए ठीक है यहां से वो लॉट के बचरा चला गया देन उसके बाद बहुत सारे युरूपिय यात्रियों ने कोशिस किया भारत को खोजने के लिए भारत के रास्ते की खोजने के लिए उनसे नहीं मिल पा रहा फिर उसके बाद पुर्तगाल से निकलता है कौन वास्को डिगामा निकलता है भारत की तरफ आने की कोशिस करता है 1498 में यहां पहुंचता है वो भी क्योंकि इस जगह का तो जानता था हो के पप गुड होप को क्योंकि डियाएस तो खोजी चुका था यहां पहुचने का बाद यहां पर एक भारती बैपारी अब्दुलमजीद से भेट हो जाता है अब्दुलमजीद इनको टांके ले ले चलाता है कहां भारत में भारत में पहुंचता है बास्को डिगामा काली कट के पास पहुंचता है काली कट के जो राजा था राजा का नाम था जमुरीन र इतना ज्यादा खुस हो जाता है कि फिर दोड़ल चलाता है दुबारा दुबारा पिर लेज़ा के ब्रीष्ट न पाम पर फिर बहुत ज़्यादा ये खबर पूरी एरोप में लग जाती है और पूरी एरोप की कमपणी भारत की तरफ आने के लिए बेचाईनी हो जाती है सब को ठीक है यहीं से नती जाता ठीक है तो वही देरा चोदो संठार में पहली बार भारत में आता है और यहां से क्या-क्या खरद खूब बेचता था लो इसका डिमांड भी ये रोप में बहुत जादा था नेक्स टिंगा आज ये क्यारा कि इस टिंडे जो कंपणी थी इंग्लिस कंपणी जितने वी थी वो कंपणीया जोने अपनी फैक्टरिया लगाना शूरू कर दी भारत में 16 से काउन इस्वी में हो एक को फैक्टर बोलेंगा ठीक है फैक्टरिक मालिक फैक्टर कर आएगा फैक्टरी एक वेर हाउस था वेर हाउस बड़ा सा ठीक है जहां निर्यात होने वाली चीजों को जमा करकर रखा जाता है जैसे गुदाम होता है यानि फैक्टरी मतलब क्या गुदाम और उसका मालि को फेक्टर कहा जयता है टीक है कूशन दे दे कि बैपारियों को उस जमाने में या अंग्रेजी शासन काल के समय में बैपारियों को क्या कहा जयता था था तो क्या कहा जयता था ठीक है नैस्टえて 1696 इस्वी में company ने इस अजाधी के अबादी के चारो तरफ एक किला बनवना शुरू कर दिया मतलब जो उनका वेर हाउस था जो उनका गोदाम था अब उसके चारो तरफ धीर-धीर ही किला बनवना की इसा किला बनाना शुरू किये यहां देखे, लिख रहा है कि 1696 इस्वी में यह अबादी बढ़ाने के चक्र में एक अंग्रेज जो मुगल अपसर था, उसका नाम था मुगल अपसर का, याद रखेगा, मुगल अपसर जो था, वो तीन गाओं को लेता है, तीन गाओं को जमिदारी लेता है, ठीक है, काली क अबादी प्रणाम था, जब कि SCRT में दिया हुआ है, उसका नाम था, जौब चर्नोक याद रखेगा, क्या नाम था, जौब चर्नोक और उसने क्या किया, काली काता, सूतानाती और गोबिंदपूर, तीन जगाओं को खरता है, सुन ध्यान से समझेगा, लब लो, 1696 जो गाओं होता है, एक का नाम था, काली काता, दूसरा का नाम था, गोविंदपूर, तीसरे का नाम था, सूतानाती, तीनों को खर दे लेता है, खर दता है, केतने 12 सा रुपे में साइद खर दता है, 12 सा रुपे में खर लेता है, और खर दिने का बाद एक नया सहर बनाता ह तीनु को मिला के उसका नाम रखता है कलकत्ता क्या नाम रखता है कलकत्ता ना रखता है जो वर्तमान में इसको कोलकत्ता बोला जाता है ठीक है कौन खरदा था तो जॉब चॉर्णों खरदा था नेक्स्टा जी अब मुगलो द्वारा एक फर्मान जारी कर दिया गया था वो फर्मान जो है फ़रुक स्वियर द्वारा किया गया था 17-17 इस वी में बाद में आएका पढ़ाएंगे फर्मान मतलब सिर्फ समझे कि एक साही आदेश होता है नेक्स्टा जी अरंजेब के फर्मान से केवल कंपनी को ही सुल्क मुल्क बैपार का अधिकार मिला था कंपनी के जो अफसर नीजी तोर पर बैपार चलाते थे उन्हें यह छूट नहीं थी लेकिन उन्हें भी सुल्क चुकाने से इनकार कर दिया मतलब क्या औरंजेब के समय में जब यह आये थे क्योंकि 16 सभी में तो अंग्रेज था यह तो मरा है 1707 में आ औरंजेब तो अरंजेब उस समय तक था औरंजेब क्या किया था जब औरंजेब से मांगा गया था business करने के लिए छूट पे तो उसने का ठीक है उसने दिया था छूट किसको उसने छूट दिया था सिर्फ company को कि company जो है अपनी business करे की क्योंगी company से वो टेक्स लेता था आम वहाँ जनता जो है आम लोग जो company में काम करने माले worker है या अपसर है वो नीजित तोर पर बैपार अगर करते हैं तो आम पब्लीक की तरह भी उनको टेक्स जादा देना पड़ेगा ठीक है जैसे सभी लोग देते हैं उसी कंपणी में ही वो लोग बिजनस नहीं कर सकते हैं मतलब इस पर रोक लगा दिया था औरंजेब सीधा सीधा समझिया ठीक है लेकिन धीरे धीरे औरंजेब के मरने का बाद जो आम पब्लीक थी यानि आम अंग्रेज जो लोग थे अंग्रेज अपसर जो थे कंपेनी के साथ जो काम कर रहे थे वो अपना परसनल भी बिजनस साइड से करने लगे बिना कुछ टेक्स वगरा दिये हुए ठीक है तो उन्होंने क्या किया सुल्क चुकाने से इनकार कर दिया ऐसे में भला बंगाल के नवाब मुर्शिद कुली खां विरुद क्यों न करते जाहिरत बाते तो उस समय ये जो एरिया की बात कर रहा हूँ काली कता या कोल कता हुगली नदी ये सारी जगह जो है ये जो जगह है ये जगह बंगाल की अधिन था और बंगाल जो था और रंजेब के समय था के मुगल समराजे के अंदर में काम करता था जैसे मुगल समराजे का अंतिम समराट रण्जेब जो मरता है, उसके मरने का बाद, धीरी धीरे, जितने भी छोटे छोटे राज़े तो अलग होना शुरुकिए, जिसमें बंगाल भी अलग हो जता है, यह बंगाल वाला, और बंगाल का नया खुद अपने आपको नॉाब घोसित कर देता कौन? मुर्शीद कुली यानि कि मुगलों से सोतंत्र करकर नया बंगल का इस्थाप्राय किस ने किया था मुर्शिद कुली खान ने किया था उसके बाद अगला उत्रदिकारी बना अलिवर्दी खान जो 1744 इसमिम बनता है next उसके बाद अगला जो उसका उत्रदिगारी बनता है उसका नाती जो है सुराजुदौला वो बनता है ठीक है और सुराजुदौला के समय ही होगा पलासी का लड़ाई जो 1777 में होगा next आजी चीजे समझा रही है आगे है जी यहाँ पर समझें यहाँ देखे मुर्शित कुली खान उनके बाद कौन बनता है अलिवर्दी खान और अलिवर्दी खान के बाद सुराज दौला यह चीज में बता दिया और उसने क्या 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 बंदी पर रोक लगा दिया जाइद बात ही यह लोग क्या बंदी क्यों करने यहां पर ऐसे लगा रहता है और यहां पर उसको एसे रसी जोубли तो फिचिए ₹pen kia ऑड लेदा अभ狗 हुआ लड़ा हो रहे हैं इसने क्या यह कि जुदावा उसको होने से रोक लगा दिए वहला हुआ कि यह किलाबंदी पर उसको ढूड़ना सुरू की है जो की उसी के मतलब की पंगाल का ही हो और इसी साही की परिवार का हो और वो इससे गदारी करने के लिए तयार हो तो मिल जाता है उनको कौन इनको मिलता है सिराजुदौला का ही सेनापती मीर जापर जो अमरीजों को सपोर्ट करता है उसके लेके गया था तीस हजार सेने को के लेके गया था और जाके वहाँ पर क्या किया उनको कीले बंदी करने से रोक लगा दिया एक कहानी बहुत ज़्यादा परशली तरह थी है कि ब्लैक होल वाली घटना ब्लैक हॉल की जिसमें रूम में बंद कर देता बंद करने बाद 146 लो है यहा पर आइए तो उसके अबाद क्या होता है कि जो सिराजुदॉला जो है वो मिर जाफर मिल जाता है किसे अंगरी जूसी मिल जाता है जिसके हुजर से अगले साल 1767 को 1717 को क्या होता है कि पलासी के लड़ाई लड़ी जाती है पलासी के लड़ाई लड़ी जाती है तेस जून 1767 की याद रखेगा डीट के साथ याद रखेगा पलासी के लड़ाई जो लड़ी गई थी कब लड़ी गई थी तेस जून 1767 को ठीक है तो यह 56 में बनता है सासक कौन सिराजुद्वाला और सासक बनने का बाद 27, amegdatre 3000 जून 27067 को पालासी के लड़ै हो रही है अब यह पिलासी की लड़ै हो रही है उस में तो सिराजव दौहला मर गिया मीर जाफर जे वो नंगाब बन जाता है ये सभी कोई जानते लासी वर्ड जु है यह प्लासी विर्ड यह कहां से आया कि आप जानते हैं कि प्लासी जो नाम है यह सब्द कहां से आया ऊले है असी प्हार्सी नम In यह ठीक है पलासी इसको याद रखे यह क्या है तेक पलास के फूलों के करण इसका नाम पड़ा पलास के फूल क्या भी है एक तरह के गुलाब की तरह दिखने वाले एक फूल होता है गुलाब की तरह देखने वालता है जो खुबसूरत लाल फूलों की तरह लाल फूलों से क गुलाल बनता है जो कि होली वे गरह में इस्तुमाल सिर्स्ध के फूल्स हूदही लुका प्लास के फूल की कारण उच्छिया को बना इंट समझता है लोगां बनाने में उप्योग किया जाता है ठीक है और खुब शुरत तरह से फुली ये दिखता है नेक्स्ट बाकी सारे सीजें समझ गई यहां पर यहां पाजी है तो यहां वही दिया है कि 17 संताओन इस्यू में पती ही ने अंगरीजें का सपोर्ड कर दिया ठीक है और सेना पती के साथ साथ दूगो और था लो एक वड़ा के नाम था जगत कुछ करके नाम था ठीक है दो गो था लो बिजनस्में वहां तो एक जगत और अमिस्येट और यह भी कोशन आप लोगको 9-3 पूछा हुआ वा हल यहां देखेंगे यह चीजे यहां पर देखेगए यह चीजे लिखा हुआ को आई इसको समझें ।िश्ट इन्डिया कंपनी के कोट आप प्रप्रोअटर्स की लंद Newman इस्टिते लेडरं होल स्ट्रीट पर बने इस्ट इंडिया कंपनी इस्ट इंडिया जो हाउस में अब जो सिरा जुदोला मरने के बाद कौन बन जाता है तो मीर जाफर के बाद फिर मीर कासिम बनेगा उसारे चीज़ा आगया यहां यह तो मीर जाफर के बाद हटाको किसको बना दिया जाता है मीर कासिम उसके दमाद था उसको सासक बना दिया गया ठीक है और मीर कासिम जैसे जिससे देखे राजधानी में क्या होता है कि चहल पहल जादा रहती है बिजनस जादा होता है इसलों उसने अपने राजधानी ही बदल दी मुंगेर में जाकर उसने फ्रांसीसियों से दोस्ती करना चाहा और साथ यसाथ बंदूग की फैक्टरी बठा दिया यह देखकर मीर जाफर को वापस से बंगाल का नवाब बना देते हैं जिसे मीर कासिम जो है अपने मित्रे आवद के नवाब सुजाओ दौला के पास जाता है मदत मांगने के लिए जब वहाँ जाता है तो उसको पता चलता है कि वहाँ पर और लड़ी सा आलम दूतिय भी आके बठा बकसर की लड़ाई बकसर की लड़ाई के कहाता है उसको समझते हैं लो कहानी आगे बढ़ती है बकसर की लड़ाई के तरफ में कि तिनों ने ललका रहा था कि इसको अंग्रेजों के लड़ने के लिए अंग्रेज उदर से आते अंग्रेज कंपनी आती है लड़ने के लिए इधर से कौन पहुचता है मीर कासिम सुजाओ दौला और सालम दूती है तिनू पहुचता है लो 22 अक्टूबर 1764 को लड़ाई होती है इस लड़ाई के नाम क्या रहा है बक्सर की लड़ाई क्योंकि जगा बक्सर में ये लड़ाई हुआ था ठीक है बिहार का बक्सर चेतरे में लड़ाई हुआ था वहाँ पर लड़ाई होती है इसलिए इसको कहा गया कब होती है 22 अक्टूबर 1764 जिसमें इनकी बुरी तरह से हार होती है फिर बीच में एक और यूद होता है एक और लड़ाई होती है थाता है उस लडाई मेंगों हार हो जती है किसकी साहलम दूतिय की दो बार जब हार जता है साहलम दूतिय तब जो है अंतिम बार उसको 12 अगस 17, 65 इसभी को संदी करने पड़ती है ओ वो संदी şimdi होता है इलहाबाद में इसीले कहा जता है कि बक् Σर की लडाई के जो संधी हुई थी हो कहा वोँ हो इती या उस संधी को क्या कहा जाता तो इलहाबाद की संधी कहा जाता जो 12 तागां सतरफ़शव 65 को हुआ किसके किसweb हुआ है तो अंग्रेज के बीच में और अंग्रेज का जो रॉबर्ट क्लाइब था उसके बीच में और यह क्या नम था इसका साहलमतिय के बीच में हुआ टीक है यहां पर समझे यह चीजे को अब कलाइब ने क्या किया क्लाइब कि अब हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा उसने कहा कि कलाइब अब तिमांग लगाने लगा कि अब जो हैम लोग किसी और को नवाब नी बने नहीं मीर जाफर नहीं मीर कासिम अब खुद ही नवाब बन जाते प्रिके जहां सी यह शुरु होगा गौशनौन बिर्टेन से लाये गए सोना चांदी के बदले अब खरदना पड़ती थी यहां क्या दिया यह वर्ड पहले क्या दना कि अंग्रेज जो 1600 से भारत में आये हुए थे तो भारत में वेपार करते थे सोना चांदी से मतलब सोना चांदी देते थे और समान वगरा खरद के लाते इस तरह बिर्टेन में सोना चांदी के बहुत ज़्यादा कमी होने लगी थी और वो एक बिकल्प ढूंट रहा थे कि ताकि उनको सोना चांदी ज़्यादा खर्च ना करना पड़े और बिजनस भी असानी सो जाए उसी बिकल्प के तलास में उन्हों ने इस एरिया में धीर का टेक्स लेकर और अपना बिजनस करके ब्रिटेन में भेजेंगे मतलब सारा चीज आपी का हो गया दिमाग जबरतस लगा लिए लोग जहां लिए कि 1743 में इंग्लेंड से मद्रास यानि अब जुच्छ नहीं में आया था कोन आया तो यह इसका बात हो रहा रोबर्ट का याद रखिए कि कोशन को सकता है कि रोबर्ट कलाइब जो था भारत में कब आया था य कितने उम्र बेर आया था та सतररसक से उम्र इसमें 8-1-9-8 साल महतरि यह इकिना था 18 साल महतर नुकर बवाद हमेशा की लिए इसकी जो दौलत थी वो देखेंगे तो इतनी ज़्यादा पॉंट थी हाना मतलब समझे कि इतना ज़्यादा धन लूटा था ना कि जिसका ये मतलब लास्ट में इसको भरश्चार के आरप में इसको सफाई भी देना पड़ा 1772 इस्वी में ब्रिटिस संसद में इतना ज़्यादा संपती लूट लिया था कि बाद में इस पर करवाई भी किया गया और इसको इस पर आरूप लगाया गया कि दुनिया बर के संपती लूटा है इसके वज़र से इसको अपनी सफाई भी देनी पड़ी थी 1774 इस्वी में ये समझ गया कि हम पूरी तरह से भाई इतना भ्याना को धन लूटा था कोई चारा नहीं बचाता तिसने अपनी आत्मात्य कर लिया तो 43 में जब आया ता उससे में 18 साल का था मदरास यानि चिन्नियम पूछ आता देन उसके बाद बहुत धन लूटा दो बा भारत में जैसे नवाब लोग उसी तरह ब्रिटेन में जो धनी मनी अमीर लोग थे अपने आपको नवाब बोलते थे क्या बलवाते थे नवाब आ गया जी बक्सर की लड़ाई जो हमने पढ़े लो 22 अक्टूबर 1764 इसवी को बाद कम्पनी जो रियासत जो है वो रेजिनेंट तयार कर दिये गए रेजिनेंट क्या होता यह रेजिनेंट इसको समझते लगए अच्छली महोता क्या था ना कि जब अंग्रेज जो है किसी वी इछे तरफ पे कब्जा करते थे तो जैसे कि मन च walking कि बक्सर की लड़वी में इनको हारा दिया गया हाराने क अब बाद उन्हें क्या करते थे फिर वापस राजा को ही वहां का सासक बना देते थे या किसी और को उठा कर बना दे है देखते रहा है कि राजा जो है अब जो है अंग्रोजु खिलाब कोई सड़ेंत तो नहीं राचना है और वो जो कंपनी छोटी चे टुकडी राती ती जिसने रेजिडेंट कहा है तो उनका खर्चा बर्चा सब राजा को ही उठाना पड़ता था नेक्स्ट आजी तो वही कर रहा है कि रेजिडेंट क्या करता था भीतरी मामलों की क्या करता था दखल देने लगा देर देर भीतरी मामलों को मने जाच बगर करने लगा समझने लगा कि क्या क्या कर रहा है लो यहां लिखा है शहायक संदी क्या लिखा है तो शहायक संदी जो है अंग्रजु बोलते थे कि हमें कोई सहायता का जुरूत नहीं है तो उनी पर हमला करवा देता था दूसरे राजा से उसके बाद खुर मदद करने भी आता था और बोलता था कि अब हमें हमारी सहायता चाहिए कि नहीं चाहिए ठीक है मतलब क्या है रिचर्ड बैलेजली गौर्णर जनर्र उस समय अवद के नवाब 1801 इसी में अपना आधा इलाका कमपणी को सौपने के लिए मजबूर किया. तो रिचर्ड जो बेले जली था वो था गौर्णर जनरल उस समय उसने अवद के जितना भी छेतर था उस छेतर में से बोला कि जो एरिया आधा एरिया हम को दे दो ठीक है तो आधा एरिया उसने कबजे लिलिया सहाइक सेना के नाम पर बोला कि सहाइक सेना के नाम पर धीरे से entry किया और entry करने के बाद उसी झाण को कबज़ा कर लिया किसको लिया अवद को कबज़ा कर लिया कब अठारा सो बेले जली कै था तो गौर्णन जर्नल था ठीक है सतरे सो औन ठाल dejar और अठाल पाच के बीच में उसको दुट लिखा है कि यहां इक लिखा हुआ है कि अपने बेटे और बिटी से रेजिडेंट के साथ खड़ा नवाब सुजाउदौला टीली केप्टन द्वारा बनाए गया चितरे तो जो सुजाउदौला जो है जो अवद का नवाब है इसका फोटो और जो रेजिडेंट जो है रेज निस्य धाग्या निर्देश निस्य धाग्या मतलब क्या होता है आग्या मतलब समझे निर्देश देना बस अधिनस्था अधिनस्तियता मतलब होता है दबूपन मतलब कि उसके अंदर दब के रहेंगे डरायकर रहेंगे अब यह टीपू सुल्तान सेरे मैसूर जिनको कहा नेता है इनके बारे में जानते हैं यह त्युपू सुल्फान जो है मैसूर के सा सकते करनाट के सा सकते एनकी पिता स्री के नाम था हैदर अली और टीपू सुल्तान दोनों जो है बड़ी बहादुरी से अंगरजों के खिलाप यह नों ने लड़ा और दोनों बीर गती के प्राप्ट हुए ठीक है दोनों ही क्या कि यह सहीद होगे अगरजों के खिलाप लड़ते लड़ते टीपू सुल वो 82 से लेकर 99 तक इन होनों भी दो लड़ाई लड़ा ठीक हला कि अपने पिताश्री के साथ वो भी लड़ने जाते थे अना लेकिन पूरी तरह से दो लड़ाई अपने ही दम पर लड़े कौन टीपू सुल्तान जो 32 से लड़ाई होती है यानि चार लड़ाई होती है अंग्रेजियों के बीच में और मैसूर सासकों के बीच में जो मैसूर सासक जो टीपू सुल्तान थे वो क्या किये थे मालाबाद टट से क्या होता था बिजनस होता था कैचिस का चंदन के लकड़ी का काली मिर्च का इलाई ही में बहुत रहे देसों में यहां पर से समान जाता था जहाज करास्ते मलवार टटपे ही उन्होंने कब्जा कर लिया कब्जा तो था ही पहले से इन्होंने कैसे रोक लगा दी यह सारे चीजें पर बेचने से का कि सब नहीं बेचाएगा ठीक है इस अंग्रेज जो है टेंसन साथ अंग्रेजों के साथ अंग्रेजों की आकरी जो जंग थी वो कहा हुई सिरी रंग पट्टम में मैसूर की जो राजधानी थी उसमें मैसूर के बाद वो टीपिस सुल्टान की जो सहीद हो गये मर गये उनको मार दिये गये उसके बाद मैसूर का जो राजकास था भेडियों को दे दिये गये भेडियों मतलए बोडियारों को दे दिये गये यो ट्रिक से बता रहू मैं बोड रहना के बाद मैसूर का जो सासन था इस सत्ता धा को किसको मिली या तो बड़ी यारों को मिली गए था ठीक है और उसके बाद साहिद संदी थोप दिया गया नेक्स टाजी यहां लिका है कि यह खिलाउना है जिसमें एक सेर जो है अंगरी जो कोई किया रहा है पाढ़ रहा है काट रहा बस इतना जानना है कि यह खिलावना को बारत सब को जानते हैं बस यह जानी कि अब यह खिलावना जो है लंदन में इस्थित है विक्टोरिया एंड अलबर्ट मुजियम में रखा गया है कौन सा कोशन पूछ देगा कि जो टीपु सुल्तान का जो सेर वाला खिलाव के सामने पेश किया गया ठीक है और यह डेनियल आर्म द्वारा बनाए गया चितर है बस इतना याद रखना है कि कोशन पूछ दे टीपु सुल्तान के जो बेटे थे उनको पकड़ कि किसके सामने पेश किया गया था कौन से अंगरेज तो करना वालिज के अंगरेज के परजिस संधी करनी पड़ी इसका मतलब क्या है कि माराथा सपोट किया किसका अंगरेजों का है और अंगरेज की कंपनी खुद अपनी सेना थी यह तीनों ने मिलकर सडेंतर रचा और यह टीपु सुल्तान का अभी क्या बोले कि टीपु सुल्तान यह कोई भी सासक हारा अब अगरेजों का दिमाग था कि अब और अंगरेजों का दिमाग सासक के तरफ बड़र जासे मिल बोला था न कि मुस्लिम का शासन हिंदू का सासन अब वही जो अंग्रेज के सुरुए से थिवरी यही चल रहा था बाद में जो यह जिम्समिल देखा तो उसी पर किताब लिखा तो अंग्रेजों ने दिमाग लगा है कि भाई साब मुस्लिमों का सासन तो धरी-दरी कमजूर होते जा रहा है अब मुस्लिम कोई भी सासक जो है इतने ताकतवर नहीं है देश में जो हमसे डारेक्ट मुकबला कर सके अब जो है हिंदू सासक है जिसमें मराठा बहुत तेजी चागब बढ़ रहा था मराठा को 1761 इसी में पानी पत का तीसरा लड़ाई लड़ना पड़ता है क्या पानी पत लड़ना पड़ता है 1761 समझते इनको तो जो पानी पत के जो तीसरी लड़ाई थी देगे पानी पत का तीन लड़ाई हुआ था पानी पत का पर्थम लड़ाई दूसरा लड़ाई और तीसरी लड़ाई पर्थम लड़ाई जो बावार लड़ा था दूसरा लड़ा था वो अकबर लड़ा था तीस कि बारत में हिदू सासन भी खत्म मुस्लिम सासन भी खत्म अब बचिए जेम्स नोर था रिल के हिसाब ब बिर्टीन का सासन बढ़ गया जब यहां लिकाए कि mean ुप इन सबी जो कि अंगरेजों क किया करने लेगा अधिंता स्विकार करकर वहां पर गुलमी के साथ ते नातर रहने लागे ठीक है याद रखेगा आ गया जी है उसकर लिखा है कि महाद जी छिंदिया और नाना फण्णवीश अठावी सदी की अंत theories दो परशिद मराठा योद्दा और राजनेत्य गेते ऊसन पुछेगा कि दो परशिद मतलब मराठा या राजनेतिगे कौन थे तो महाज दी सिंदिया और नाना फंडविस ठीक है जो 28 अधिक है आकरी दो परसीदे मराठा योद्दा और राजनेतिगे थे ठीक है आगया जी पहला जो युद हुआ 17 सब्रासी सजु में सलाबई संदी के साथ खतम हुआ था दूसरा जो अंग्रेज मराठा युद हुआ था वो जूवगा था दूसरा अठारा सथीर और पांच के बिच मुआ था तीक है अब अंग्रेज और मराठा के बीच में लड़ाई होना सुरू ह देता है क्यों होना सुरू हो गया था क्योंकि अब जो है इसमे होने हो गये थे चिसके वज़ा से अब इसमें मारना सुरू कर दिते दूसरा फिर लड़ाई हो रहा माराठा के बीच में 1803 और पांच के बीच में तीसरा लड़ाई जो हो रहा है 1817 और 19 के बीच में तीन बर लड़ाई होता है अब उसके बास से माराठा के ताकवा दिरी दिरी खतम होने लगती है पेशवा को पूने से हटाकर कानपूर के पास बिठूर में पेंसन पे भीज दिया गया जो पेशवा को कह किया गया पेशवा को वहां से हटाकर कहां भीज दिया गया तो मराठा का जो पेशवा थे उनको हटाकर कहां भीज दिया गया और कानपूर के पास कहां पर बिठूर में भेज दिया गया बिठूर में क्या की का पेंशन पर भेज दिया गया बोला कि भाईया पेंशन पर आराम से रही टेंशन नहीं लिजे मराठा सवराजय को उन्होंने अंग्रेजोंने अपने अधीन मिला लिया आगया जी उसको आगे समझते है, स्यावाशता का दावा समझते है लो, जो Headings था, लोड Headings वो 1813 से लेकर 23 तक गोर्णर जोला रहा, ठीक है, ठीक है, अठा सै तेरा से लेकर 23 तक कोन गोर्णर जोला रहा? जो उसमें करनाटा कोंषा करने गया है, जो उस समय नाम था कितूर, कितूर के गए कबज़ा करने केbayern है, क्या नाम था चंणनमाओ उन्होंने अंग्रिजों के खिलाब हत्यार उठा लिया अंग्रिजों खिलाब लड़ने लगी जिनको वजह को इनको गिरफ्तार कर लिया गया और 18-29 युक्षिमिक्षा क्या कि उनकी मिर्तु जेल में उनकी मिर्द्व वहीं पर हो जा रही है जेल में ही हो जा रही है ठीक है तो जो रानी चन्नमा थी वो कहां की रानी थी तो यह दो कि टूर यारी करनाटा की रानी थी जो अंगरें खिलाब भी आवाज उठाई थी यहां देख सकते लिखावा कि टूर्की रानी चन्नमा की एस्मिर्थी बनाएगे मुर्थी उसके बाद जो चन्नमा जी मर जाती है तो चन्नमा का बाद कि टूर्की संगोल में संगोली में से एक गरीब चोकिदार रायनना ने इस परतिरोध जारी रखा यानि अब रानी को मरने का बाद जो रायनना था उसने अपना इनका काम उठाली अंग्रेजों खिला प्लड़ना उसको भी पकड़के केखे गया पांसी बलटका दिये गए 1830 में लिश्टा जी 1838 से लेकर 42 के बीच अफगनिस्तान के साथ एक लंबी लड़ाई लड़ी अंग्रेज जो जानता था साना कि भारत में वो नहीं चाहते था कि अब कोई दूसरा के कबजा करे क्या चाहता था कि भारत में चारु तरफ से हम लोग पैक कर ले पूरी तरस यहां इरिया में कब बन गए थी लेकिन हो चाहते थे कि हमाले था इदर से तको या नहीं सकते था आप पर और अफगनिस्तान से आने का जो अभी वरतवान से में पकिस्तान है क्योंगी यह नहीं पर भारत ही था ठीक है तो यहां पर एक दर्रा है खैबर बेलन और बोलन दर्रा जो है वो बहारी जो है बीदेशी अकर्मकारी खास कर मुस्लिम अकर्मकारी जो है भारत में ना आए आ गया जी तो यह नों बहुत कोशिश किया अठारत्वान तीस लेकर ब्यारीस तक अफगानिस्तान के साथ यह लंबी लड़ाय लड़ी अंतरत्व लाश्ट में उन्होंने अपना व पंजाब को कव्जार करना चाहते थे पंजाब में महराजा रंजित सिंग्ह की साथंता है जब टक जिनदा रहे तब तक हंगरीजों का हिम्मत निव्या कि पंजाब को कव्जाग की आजा है उनकी मिर्थू हो जाती है 1849 में क्या हुज थी 1849 में उसके बाद ही इसने अंग्रेजों दुबरा पंजाब को अपने अधिन किया गिए 1849 में ठीक है आगे आजी आगे चलते हैं लोग बिलया नीती को समस्तिलों बिलया नीती जैसे मैंने बताया था कि दलहोजी लाया था अधिल पूरुष वारिस नहीं था उसे अरिया को वो अपने आपसे हड़ा पले देता है सिंपल समझें जो राजा का अगर बेटा नहीं है अगला राजा कोन बनेगा तो अंग्रेज कहात है तो कोई नहीं बनेगा आप गोद लिए है तब भी भी नहीं मानेंगे वो एरिया हमारा हो गया ठीक है इस तरह उसने क्या कि सतारा संभालपूर उदायपूर नागपूर जहांसी आधी को अपने कबजे में ले लिया कोशन साञ्सिया, और इस निती के तत तो इस निती हरम निती या इसको बुला ये था बिलाय निती भी कहा है ठीक है तो हरम निती बिलय रिटी जो ला ये डला है और दलहुजी ला है ठीक है उसके बद आगया थे आखिर कार उसने अठारस चपन इसवी में कमपणी ने अवद को भी अपने अंतर में ले लिया तो अठारस चपन इसवी में किसको कबजे में ले लिया अवद को भी अपने कबजे में ले लिया यानि कि 17 सुरु किया और चपन में जाते जाते उसने अमाद को भी कब्जे मिले लिया जिसके बाद जो है 18 संताउन का विद्रो देखने के लिए मिलता है क्योंकि अब यह सब कब्जे में जा रहाता लो तो जाई इस बाते नराजा बनने ने उदेगे तो क्या करेगा लोग कि अंततल क्या और ज़िए लड़ाई होता तो 28 संताउन की करंती वोगी। जिस में 27 संबर पूर के बीर सुरंदर राहे अद यह खाली कोशन पूचिन पूच्छ़दे कि संबर पूर के जो वहां का सा सकती क्या नाम से समबर पूर के सा सकती-क्या नम सा शुरंदर र रहे सकते हैं? आगे आजी अब नए सासन की स्थापना नए सासन की स्थापना क्या है? तो नए सासन जो अस्थापना हो रही थी British इलाके मोटे तरपर जो प्रसासनिक इलाके क्या बटे हुए थे जीने presidency presidency कहा जाता था यह तीन presidency presidency थे बंगाल, मद्रास और मुंबई यानि इन तीन जगों बबढ़ी पर अंग्रेजों का बचस वी था सिम्पल समझे कि राजा का अलग सासन चल रहा था ब्रिटेन वह वह अंग्रेजों का अलग सासन चल रहा था अंग्रेज जहां सासन कर रहा था उसों बोलते तेलो Pu presidency से तीन एरिया यानि बंगाल मद्रास और मॉंबाई पर इंका वश्रस से बढ़ चुका था वह कलक्टर जो थे वह होते थे दिवानी मामले के क्या दिवानी माले का जो हेड होते थे बंते थे ठीक है उसके बाद मॉल भी पंडित उसके अलावा भारती कानून की जो ब्याखा कर सकता है वह भी बन सकते था फौजदारी आदालतों में अभी भी काजी और मुपती के ही अंतर्गत थी फौजदारी अदालतों जो थी वह किसके अंतर्गत थी तो वह थी काजी के और मुफ़ी के अंतर्गत थी लेकिन वह भी कारेक्टर का अधिन Covid प्रलु एक रवाजदारी के कोई ती आर्वी के वंब्टिय निग्राणी में ख़लानतों और उन्टीं0 और एक नियाधिस यानि जज मुफ्ति मतलब क्या होता है मुसलिम समोधाय का वो नयाइक विद जो कानून की ब्याख्या करता है मतलब मुफ्ति मने वकील याद रखे काजी मतलब जज महाभियोग जो है आज चानते होंगे राष्ठवती के किलाब महावयोग लाया जता है तो यहां लिकावा कि इंग्लेंड के house of common में किसी बेक्ति के खिलाफ दूरा चरन का आरोप लगाया जता है तो house of lords यानि संसत का उपरी सदन में उस बेक्ति के खिलाफ मुकादमा चलता है इसे महावयोग कहा जता है तो जब बान के चली संसत के उपरी सदन में जब अंग्रिजों के खिलाफ जो करवाई चलेगा उसको कहा जाएगा कि इसके खिलाफ क्या है महावयोग लाए गया है यहां लिकाए कि बारेन हैस्टिंग्स जो है इंग्लेंड लोटा तो एडमंड बरके ने उस पर बंगाल सासन को सही ढंग से न चलाने का आरोप जड़ दिया इस आरोप के चलते हैस्टिंग्स पर ब्रिटिस सासन ने महावयोग का मुकादमा चलाया और यह मुकाबला जो है साथ साल तक चला कितने साल तक साथ साल तक चला बारन हेस्टिंग्स जो था वो भारत से बहुत ज़ादा लूट के लिए किया था जिसके कारण यहां से दूतिन कोशन बसकते हैं बारन हेस्टिंग्स पर महाभयोग की मुकादवा कब चलाए गया था 1785 में किसने इस पर महाभयोग का इलजाम लगाया था तो एडमंड भरके महाभयोग का लगाया था क्या उन्हाभयोग का दीया 1785 को भारती कानून का एक संकलन तयार करने केलिए काम सफा गया मतलब अब अंग्रेज जो बोले कि अब अपने धारविक हिसाब से क्या क्या आपके कानून है वो कानून को दीजे उसको देखेंगे समझेंगे यही काम फिर उसके बाद से काम सपक है N.B. हाल हेड ने इस संकलन का अंग्रेजी मनवाद किया तो जो पंडी जी जो संकलन यानी कानून जो त्यार करके दिए 1775 इस्वी में 11 पंडी जो भारती कानून को त्यार करके दिए उसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट कौन किया तो हाल हेड ने ट्रांसलेट किया अंग्रेजी में 1777 इसवी तक यूरोपिय ने आदिश्यों के लिए मुस्लिम कानुनों की भी एक सनहीता तैयार करने के लिए अब मुस्लिमों के दियागे कि भजा आप आपना भी कानुन तैयार करने को दीजिए, ठीक है 3773 इसमें Regulating Act के तहत एक स्रोच नयाले के स्थापना की गई स्रोच नयाले के स्थापना कब हुई 3773 में किस Act के तहत याद रखेगा है Regulating Act के तहत ठीक है 3773 इसमें किसके स्थापना रही है तो स्रोच नयाले की कलकाट्ता में अपिलिये अदालत, यानि सदर और निजामत अदालत की इस थापना की गई भारती जिले में कलेक्टर सबसे बड़ा ओधा होता था तो आज भी DM जो है जिले में सबसे बड़ा है कलेक्टर सत्ता और संगरक्छण का एक नया कंदर बन गया था आगया जी यहां लिका कि धरम सास्तर इसा पुरूव 500 वर्ष से पहले भी लिखे गए थे धरम सास्तर जो है कब लिखे गए तो 500 वर्ष पहले से ही लिखे गए थे अब लिखा है कि मस्केट मतलए क्या होता पैदल सिपाई दोरा इस्तमाल की जाने वाली एक भारी बंदूक जो पैदल सिपाई जो चलते थे उनके दोरा एक बंदूक इस्तमाल की जाते थी सेन अंग्रेज अपनी सेना को सिपाय यानी कि जो भारती सिपाई से बना हुए सिपाये से बना हुए समुंद्र मार्क में भारत थे पहुचने में जहां से 8 मा का समय लगता था भाप इंजन यानि जेम्स वाट यो दौरा भाप इंजन बनने का बाद जहाजों की यह जोै तरह तीन हवते में सिमेटगी दी गई तीन हवते में क्या होना सिमेटने लगा पहले 6-8 मैं लग ज़ता था 1857 तक भारतिये महादीप के संग 13% भूभाग 30% आबादी पर कम्पनी का सीधा सासन स्थापित हो गया 1834 इस्वी में दास पर्था के अंत के समय अफ्रिका के दचनी सीरे परिस्तित केप में नीजी स्वामित वेके में दासों की संख्या संगे 360024 थी अब पढ़ते हैं हमलों तीसरे चेप्टर को है तीसरे चेप्टर को ध्यान से देखा जाएगा इस चेप्टर में क्या है तो ग्रामी चेतरे के सासन कैसे चला रहे थे अंग्रेज उसके बारे में जनना है यहां एक फोटो में दिया हुआ कि 1765 में रोबर्ट कलाइब मुगलबास साथ से बिहार और उडिशा की दिवानी ले ले लेता है यह घटना कब हो रही है 12 अगर 1765 इस वी को आप सभी जानते हैं पढ़ा चुका आप सभी को कि इलाभाद की जो संधी हो रही है 12 अगर 1765 को इस संधी में जो इस इस इंडिया कंपनी के तरफ से कौन था तो रोबर्ट कलाइब था रोबर्ट कलाइब जो है उसको दिवानी मिल जाती है कहां की बंगाल और उडिशा की याद रखेगा बंगाल उसी में बिहार भी था बंगाल भी था उडिशा भी था तो बिहार और उडिशा की दिवानी मिल जाती है कोश्चन पूछेगा कि निमन में से किन शेत्रों की द अब रॉबर्ट कलाइब जो था ना उसको पूरी तरसे ताकत मिल गई कि अब भूरा जस्वे ले सकता है भूरा जस्वे मतलब अब टेक्स वसुले का पूरा पावर मिल गया तो कोशन सीदे से पूछ देगा कि जो इलहाबाद की जो संदी हुई उसके बाद रॉबर्ट मुख्य सासक बन गया ठीक है आगया जी यहां लिकाया कि 5 साल के भीतर बंगाल की कंपनी द्वारा खरिदी जाने वाले चीजे का मुल्ले दुगुना हो चुका था 65 से पहले कंपनी ब्रिटेंस से सोने चांदी से आयात करती थी, अब बंगाल में इंकाटा होने वाले पैसे ही न्रियात किया जाने लागा जैसे कि मैंने जश्ट अभी थोड़ी दिर पहले बताया आप लोगो को कि अंग्रेज जूते वो सुने चांदी से बैपार करते थे 1765 से पहले तक पैसा ठीका बाद जब उनका खुद ही कंट्रोल हो गया आर्तिक रोप से सासक बन गया तो पैसा की कमी नहीं तुर्थिक मतलब होता है सब्ताइक हाठ हाट मतलब होता मार्केट बजार ठीक है तो कोश्चन पुछ देगा कि निम्न मेंसे किन जगों पर सबताहिक हाट लगता था तो मुर्शिदाबाद में लगता था बहुत सरे जगों में लगता था लेकिन किताबों में दिया हुआ है मुर्शिदाबाद का option में 1770, 1770, 1780, 1772 इस तरह के दे याद रखे के 1770 होगा जिसमें भीशन अकाल पड़ाता जिसमें लगभग एक कुड़ो लोग मर गया थे कितने लोग ही है एक कुड़ो लोग उस समय की बात कर रहा है अभी एक कुड़ो लोग अगर कुरोना से मर जाते है तो कितना भ्याना माना जाता है कि नहीं है तो एक कुड़ो लोग उस उमर रहे थे इस इसाब से अंदर्जा लागा सकते हैं कितनी बड़ी महामारी थी है अब ये कार्णमालिस है जिस समय अस्थाई बंदवस ते लागू किया गया था उस समय भारत का गवर्णर जोनल कौन था तो कार्णमा उसमों बेवस्ता आया तो जो एसथाई बंदवस्ता था उसमें कुछ कमी आ aí इसमें जो है आपकोoder क्युक्त शुकाने काефव चुकाना चुकाना है आपको products दिला लाएखे। अब इसमें कहा रहा है कि समस्या क्या थी समस्या क्या थी समस्या बहुत सरी थी समस्या सबसे बड़ी समस्या थी कि जो जमिंदार बनते थे उनको समस्या जहलना पड़ता था साथ इसाथ जो किसान थे उनको समस्या जहलना पड़ता था जमिन्दारों को क्या कहा गया था कि सूरज धलने से पहले आपको साम तक जो दिन फिक्स किया गया अगर इस दिन टेक्स लाके देना है हर हाल में लाके देना पड़ेगा वरना आपकी जमिन्दारी छील ली जाएगी इस वज़ा से जमिन्दार जो थे वो किसानों को टॉचर बहुँ ज़ला किया करते थे और जमिंदार मान के चलिए टेक्स नहीं दे पाते थे तो उस इस्तिति में अंग्रेजियों ने एक और दिमाग लागा रहा था एक महाजन की विवास्ता करा थे महाजन मतलब जो पैसा देते हैं करजा पर आपको मार्केट वेगरा में तो महाज तुम समझना की महाजन को कईसे चुकाना है पैसा इस तरह से जमिंदार हो किसान हो ये लोग धीरी-धीरे क्या हुए करज के तले दबने लगे तो जमिंदार दबते थे करज के तले तो उस तरह अंग्रेज ने बड़ी चलाकी के साथ पैसे लेता था लेकिन भारती लोगो में ही भूरा जलसों के बिवास्ता अगर लागो कर दिया जाए कि पूरा गाव मिल कर ही टेक समको लाक दे दो तुश gonna गया महलवारी बिवास्ता क्या बोला गया गया जी कि समस्ते लो नई एक नई बिवास्ता कि तरह बढ़ते लो बंगाल प्रेसिड़नटी के उत्तर पच् परांत कर ठीक है होल्ट मेखेनजी नावंग अग्रेज ने एक नयी विवस्था लाखुकिया 1832 इसमे क्या किया गिया था उस देवस्ता को कहा गया घई इसमें क्या किया गया ऊंपकिया पूरे गाउं या गाउं के समझ लिजे, मदरास का गौर्णर जो था वो कौन था, टॉमस मुन्रो था, कौन था, याद रिखिएगा, उसमें मदरास का गौर्णर था, टॉमस मुन्रो, और अस्थाई बंदोस के समझे में करनमालिश था, ठीक है आगे समझते हैं अब ये मुन्रो की बेवस्ता भी कहा किया मुन्रो की बेवस्ता मुन्रो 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 की जो गौर्नल कोड़ था तो मुन्रो मुन्रो ने जो बेवस्ता लाए गया उसको क्या बुला गया मुन्रो की बेवस्ता बुला गया और इ अबजे कीए गए इलाकों उस इचेतर मीं उस एरिया में आपना जो अंग्रेजों का वर्चसवे था उस एरिया में ब्यवस्ता लाया, टोमस मुर्णे द्वारा ये ब्यवस्ता है इस ब्यवस्ता कहा गए रइयतवाडी यहा रइयतवार ब्यवस्ता Qisana द्वारा किसानों को रक्षा करने चाहिए बतलब समझे कि अपने बच्चे के तरह उसको पोस्टना चाहिए अब यहां तक समझे अब यह तीनों बात को एक डिटेल में समझते है क्या था तीनों बिवस्ता मोटा मुटी देखते है पहला था क्या अस्थाई बंदवस क्या तब यह अस्थाई बंदवस दूसरा जो था कौन से था रहियत वाड़ी या महल वाड़ी माने चलिए रहियत वाड़ी मानते तीसरा जो है क्या था महाल वाड़ी था सबसे पहले डेट वाड़ी जा रखिए पहला जो था, ये था 1789 में, ठीके, कब था 1730 में, दूसरा जो था, वो 1820 बाङस के बीच में, कब से था 1820 बाइस के बीच में, ठीके, 22 याद रखेगा, त्ीसरा जो था कब होना चाहिए, तो महलवाड़ी, महाल बड़ी होगा 1833 में कब ये 1833 में लागु होता है आप इसको आद रखीगा किस एरिया में तो बंगाल में और बंगाल सी आद रखीगा कब बिहार उुडिशा तीन हो जाएगा तो बंगाल बिहार उॡिशा एकी मी था वहां पर लागू होता कुछ बनारस बगरा चेत्रों में यानि उत्तर पर्देश से कुछ चेत्रों में लागो था कुछ करनाटा के थोड़े बहुत चेत्रों में लागो था रियत बड़ी ब्यवस्ता देखेंगे तो कहा लागो था तो बंबाई में मदरास में असम में तर्यात वाड़ी ब्यवस्ता लागई तर्यात वाड़ी ब्यवस्ता लागई तो कस वह क्या परदिसे ही ब्यवस्ता वह ता तो ar के महान वाड़ी गया outstanding analog घ्रां अब अगर कुछा है जाय कि ऑस्ताउय बंदब, याद रखेगा, अरो पूछे गा, तो इस अज बेवस्ता लगी थी और रहीयत वारी को दो तरशी देता है अब NCR2 पढ़ियेगा तो एक 20% देता है, कितना देता है, लेकिन बिहार बढ़ जागा, तो यहाँ बढ़ जागा तो यहाँ तो घटना पड़ेगा तो दुने याद रखेगा, रियत वाड़ी जो ब्यवस्ता थी, वह 51% जमीन पर ये ब्यवस्ता लागू थी, वही महाल वाड़ी जो ब्यवस्ता थी, वह 30% एरिया में लागू था, जबकि बिहार बड़ के हिसाब से देखा जाएगा, तो 52% एरियत वाड़ी, 19% एरिया पर स्थाई बंदवस्त, और 29% एरिया पर महाल वाड़ी ब्यवस्ता लागू था, तीनों बात आपको समझा जाएगा, ठीके, तीनों को, अगर पूछा जाए, कौन अंग्रेज के समय में लागू हुआ था, तो पहला जो स्थाई बंदवस्त देखा जाएगा, तू समय था, क इलियम बैटी के सासनकाल में महाल वाड़ी ब्यवस्ता, और आपका मुन्रो के सासनकाल में, यानि कि टॉमस मुन्रो के सासनकाल में, आपका ये जो आगया है, रहियत वाड़ी ब्यवस्ता, और वही करनवालिस के सासनकाल में, ये अस्थाई बंदवस्त ब्यवस्ता था, तिन्नों तरह के विवस्ता को आप उम्मिद कर रहा हूं समझ गयोंगे अब आते हैं नेक्ष्ट आगे के तरफ समझते हैं यह जानना जरूरी था कि क्या है एक नएक उसमें से फस जाते हैं अब एरोप के लिए क्या है एरोप के लिए फसले को देखेंगे लिए 28 सदी के और नील की खेती पूरा जूर दिया क्योंकि इस चीजों का मार्केट जो है यह रूप में जा दे था बंगाल से क्या ले जाते थे पटसन असम से चाय सनुक्त प्रांत वाले छेत्रों से या उत्तर प्रतिसले छेत्रे वहां से गन्ना पंजाब से ग्यों महाराष्ट महारा जो छापा था वो विस्वी सदी का और मौरिस कोटन छापा जो है वो उनस्वी सदी का मतलब था उनस्वी सदी मतलब होता है 1801 से लेकर 1899 तक यहां लिखा है कि चित्र पांच में जो फोटो दी गई है वो तस्वीर में भारत में आंद्र परदेश के बुनकरों दोरा बना गई यानि कलमकारी जो छापा है वो भारत के किन छेत्रों बनाए जाती थी तो आंद्र परदेश में बनाए जाती थी इस बात को याद रखेगा ठीक है कलमकारी चापेगा दूसरी ओर जो ब्रिटेन के परसिद कवी कलाकार बिलियम मोरिस द्वारा बनाएगे फूलों वा जबरदस्ति कोशन पूचता है बीपेशी बूर्ड में तब बिलियम मोरिस था जिसके द्वारा ये चाप बनाए गया था क्या नाम था इसका मोरिश कोटन चाप वही आंद्र परदेश के हमारे भायू द्वारा बनाए गया था वो क्या था कलमकारी चापा ठीक है नेक्स दुनिया की नील का सबसे बड़ा क्या था शुरोत है मतलब भारत में नील का उद पादन बहुत ज़्यादा होता था ता वह भी अंग्रेजों के दवा में होता था नील का पौधा जो है मुकी रुप से उसने कटवशे इलाके में ही उगता है येओर्पिये कपड़ व को एक पौधे का पर निर्भरते ता पहले यूरोपी जो थे वो किस पर निर्भरते नील के पौधे नहीं था तो नील का बेकलपिक रूप से दूसरा पौधा यूरोप में क्या था तो बोड नामक पौधा था ठीक है बोड पौधा जो है वो सितुस्न शेत्र में भी सितुस्न शेत्र उपता है इसलिए उरूप में वो आसानी से मिल जाता था यानि कि बोड जो था वो भले यूरोप पौधा था और शितोस ने कट बन दिये था लेकिन उतना मजदार नहीं कलर छापता था ठीक है 1783 से लेकर 89 के बीच में दुनिया का नील पादन का आधा रा गया था मतलब कि पूरी दुनिया में अगर नील देखा जाया था भारत का तीजी से आगे बढ़ते जा रहा था और उनका नील जो है वो दिर देर बोड वाला जो नील था वो खतम होते जा रहा था यहां लिक्या बगान एक विशाल की जिस पर बगान मालिक बहुत सारे लोगों से जब्रन काम करवाता था ठीक है जैसे की बगान मतलब के सिम्पल समझे कि किसी भी खेट का बड़ा रूप वो बगान का लाएगा ठीक है यहां लिखा हुआ कि केरिबियन दीप समू में में इस्तित फ्रांसिसी उपनिवेस यानि फ्रांसिसी उपनिवेस था क्या कौन सा दीप तो केरिबियाई दीप तो केरिबियाई दीप में जो फ्रांसिसी उपनिवेस से सेंट डॉमिग्यू जो है नील और चीनी के उत्पाद के उतर है 92 में फ्रांस ने अपने उपनिवेस में दास पर्था समाप्त कर दिया तो 1792 इसी में फ्रांस ने क्या क्या है दास पर्था समाप्त कर दिया केरेवियाई दीपों में नील की खेती ठप हो गई केरेवियाई दीप में क्या होगा नील की खेती ठप हो गई इससे क्या जो बेवस्ताती उसे बगान मालिक खुद अपने जमीन को नील का हुदपादन करते ते ठीक अ pozw轉 definitive से जमिन दारी भाडे पर लेकर ले लेते थे और मज़दूर से कम लगाकर करते थे अब नीज में क्या था भईया समस्या नीज में जो समस्या था अब नीज और रहीत वाड़ी इसको मोटा बटी समझ जई आप लो नीज और रहीती और यही दोनों नाम बिहार बड़ मगर पढ़ियेगा तो उस वाले बुक में दिया है जिरात और असमीबर क्या नाम दिया है जिरात और असमीबर यानि नीज और रहीती जो है इसका नाम दिया है क्या जिरात और असमीबर यानि इसका नाम यादर कहीगा ज जिरात ते और वही इसका नाम असामीबर भीरवार था की तो दोनों का नाम अलगलग दिया हुओ है उस वरे विहारवड़े घता में इसका जिरात असामीबर दिया है और NCiAT में नीज और रहplate क्या था कि अगा जी अब यह नीज और रह्यती में क्या था तो बीज कठे में तीन कठे नील की खेती करने पड़ती थी, इसको बाद में तीन कठे परना ली भी कहा जाने लगा, बिगह क्या है तो एक जमीन का माप है, जिसमें एक तहाई कर दिया जाता था, एक बिगह क्या है, एक बिगह जो खेती होती थी, और एक बिगह में तीन कठ इसको नील की खेती करने पड़ती थी है रहिती ब्यश्तम क्या है तो रहेति वेस्तम में बागान माली करते थे चाटम मतलब अगरीमेंट करते थे और रहेतों के तरह समझाता करके वहाँ पर उसी एरिया में खेती कराया जाता थी अब उसके वाद से कर्जा लेने वाले रएतों को अपने अपनी कम से कम 25 परतीज जमीन को नील की खेती करने पड़ देती अब इनको कैसे सट्टा होता था इग्रिमेंट कैसे होता था जब कोई बेक्ती जाता था टेक्स पैसा मांगने के लिए ब्याज मांगने के लिए या अजसे अधर काम कीजी आप सबीकिंगे कायों पैसा मांगने घ्या या तैहिन अधर इपनी के ही अबrated ग तो अब-धियर का मातर इस थ्कीम आपको थमा देंगा कि यह स्किम पईसे दम कीजिए पचास जार और बढ़ीला पर आपको पांच लाक मिलेगा इतना मिलेगा जबर्दस्ती के थमा देगा क्योंकि वो फिक्स रहता है कि आपको थमाना ही पड़ेगा किसी तरह पटिया उठेगे तो आपका लोन वा जैसे आपको यह ठीक हम एकसे पर 20 कठे में कम से कम तीन कठे पर नील की खेथी करूँ तो तुम को हम टेक्स देदेंगे यह वहीं करा 25-30 जमीन पर कम से खम नील की खेथी कर्नी हुइट यह तही क्या क्छाने में इस्तिते बैट्स यानि कि हौद में पहुँचा जाता है तो निल के पौदे को कहा रखा जाता है हौद में उसको बैट्स बोला जाता है इसको रंग बनाने के लिए तीन से चार कुंडों की जरूत परती थी तीन चार कुंड की जरूत परती थी तीन चार कुंड की जरूत प उसको पतिया थी उसको निकाल कर छान लिया जाता था छान लेने के बाद में जो ओरिजिनल जो द्रब जो बचता था वो द्रब जो हारा और नीला हो जाता था जो लिकुड टाइप का द्रब है उसको चूने की पानी उसमें डाला जाता था चूने के पानी डाले कर उसको सु खाली आजाता था सुखा कर इस तरह क्या हो जाता आंतिम समय में वो एक ठोस रूप से बन जाता था यहां देखेंगे तो लिखावा है कि मजदूर मजदूरों को आठ घंटे से ज्यादा समय तक कमर तक भरे नील की खेतों में खड़े रहाना पड़ता था बाट क्या है तो किन्वन अत्वा संग्रहन पात रहा है कि अब यह तकिन्वन और यह संग्रहन पात रहा है नेक्स्टा जी इस तरह नील तयार हो गया और सुखने के बाद उसको पैक करके भेज़ देता था लो एरो पर वगरा यह कहीं भी अब नील भी दो जो है दिखेंगे 1869 इस्यू में बंगाल के हजारों रहेतों ने निल के खेती करने से इनकार कर दिया और तो ने इसके खिलाब आवाज उठाया बरतन हडिया सब चले के चले बागान मालिकों की तरफ से लगान वसूले वसूली के लिए आने वाले गुमास्ता एज़न्टों की पिटाई की गई यानि जो अब यहां कोशन पूछे कि गुमास्ता एज़न्ट की से कहते हैं तब बगान मालिक जो रहते थे वो एक अपने किसी समझी करमशारी को भीज देते थे कि जाकर टेक्स वसूली के लेकिया तब बगान मालिकों के तरफ से लगान वसूले जाने वाले वसूली के लिए आने अब गया त Warriors 27 विदय महात्मा गांधी जो है चंपारन पोश्थे किसके करने पर राज कुमाल सुग्राध जी के कहने पर चंपारन पहुच्टते हैं ठीक है उसके बाद से भारत भिहार में आके बीहार के दर्तिह ठेके यहाँ सुखलाजी के स्यूग के साथ में कांधी जी ने नील सत्यागरा किया नील सत्यागरा में उनोंने जो नील की खेती पर किसानों को टॉचर किया जहा था उसको सुनवाई करने के लिए बोला गया ठीक है आगा जी प्रांसेसी मिस्नरी जैव बेप्तिस्थ लबात इसका नाम है आदवासी दूकू और सुमण यूग की कलपना इसमें देखेंगे तो 18 परचानबे में बिरसा नाम के एक आदमी थे जिनको बिरसा मुंडा कहा जाता है भगवान भी थे जारकंड में इनको भगवान भी मना जाता है ठीके इनके ऐसा अपवा था कि बीमारियों को दूर कर देते थे और कोई भी समान को कई गुना बढ़ा देते थे मतलब हाथ रखे चावाल एक बुरा है दू बुरा हो गया ठीके उसके वासे यहां लिखाए दीकू दीकू लोग का मतलब क्या है आदिवासी लोग दीकू उसको बोलते थे जो बाहरी लोग ते जो कि गयर आदिवासी थे उनको क्या कहा जाता था दीकू कहा जाता था ठीके विर्स्ता मुंडा का जो जनम है यह मुंडा परिवार में हुआ था पंद्रह नॉवंबर 1874 में इनका जनम हुआ था जो कि हाला कि देना चीए नहीं दिया वोगा तो बिहार वाले जो एस्टी बुक दिटेल्स दियागे इनके बारे में वो चीज़े मैं बता दूगा मिस नहीं होगा आपड़ोगा गबड़ा यह नहीं ठीकेख तो मुन्डा जी का जनम जो रहा रहा है विर्स्ता मुंड के जनजाती थे ठीके रहा देगे चोटा नागपूर के जनजाती थे चो मुन्डा जनजाती है उस जनजाती के थे बिर्शमुन्दा जिनका जनम हुआ और ये उस समय के इलाके में संथाल और उराव के में सामिल था वो एरिया जो था वो संथाल एरिया था और उराव एरिया था यहां देखेंगे तो क्या मिला मुझे यहां मिला है इस सेट देखें उरिशा क डूंगरिया कंध कभीले की महिला है तो question पूछेगा कंध जंजाती कंध कभीले की या कंध जंजाती निमने से किस जगह की है तो उडिशा की है कंध जंजाती कहां की है तो उडिशा की है छेतर कहा तो डूंगरिया कंध ठीक है डूंगरिया कंध कंध कभीले की महिला है अब जूम खेती में एक्चली होता क्या है कि जंगलों के लकड़ियों को ऐसे जंगलों के काट कर वहां के एरिया को साफ किया जाता है और साफ करके इस जंगल को पुरा काट दिये काटने का बाद उसको जला दिये जला के उसी मिट्टी में जला दिये मिट्टी में जलाने का बाद जो राख बना उस राख को इसी मिट्टी में छिट दिये क्यों छिटते थे क्योंकि उस राख में पोटास होती थी पता सी हे, जेएप ने इस जगह को चोड़ा कर खोड़े आ गया दूसरे जगह पर इस जगह को दो से तीन सालों तक छोड़ दी आ गया, क्यों छोड़ दिया गया, ताकि जेए जगह पर फिर इसी को तीन चार नाम है, अस्थांतरित क्रिसी, जूम क्रिसी, करतन और दहन क्रिसी, या घुमंतु क्रिसी, ये तो सिर्फ नाम बताया, ये वो का चार गुनाम, अब अलग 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 छेत्र में भी इसका अलग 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 नाम है, जैसे आंदर परदेश में इसको बोला को मारी कैरल में के ि साइच राजस्थान में मुन थे ऊपे उसके बात किया था आंदरपरदास harika थे बंखे नवी अब राजस्थान पता है कि अप जोम द्च को अलग नाम से जैसे up SN जुएला में कौनको मलेसिया में या इंडोनेसिया में लदांग मेक्सिको में मिलपा और मेक्सिको यानि और साथ-साथ में उतरी अमरीका था उसमें भी इसको मिलपा बोला जता था और ब्राजील में रोका यह सब किस खेती को नाम है तो जून खेती का ही अलग-अलग जगो बनती हैं जैसे कि साल, सागवान, सीसम ये सब नाम सुने होंगे तो साल क्या एक प्यड़े महुआ क्या है एक फूल है जिसे खाये जता है और इसको सराब बनाने भी उप्यों करता है खास कर गर्बती महिला है ये अंतिम समय यानि कि जो प्रिग्नेंसी के लाष्ट दुतिन मंत रहता है उस समय महँआ का हलुआ खाती है ऐसे भी आप जिम करने वाले बच्चे रहते हैं वो लोग भी महँआ का सेवण ज्यादा करते हैं ठंडा के दिन में ज्यादा खाना चाहिए क्ञाए गरमी बहुँँ ज्यादा इसे करता है आगे जी यहां लिखा भाय है कि टोलिया बनाकर सिकार पर निकलते हैं कोशन पूछेगा निमन में से कौन सा समुदाय टोलिया बनाकर सिकार पर निकलते हैं तो वो है खोंड समुदाय जो की उडिशा का है यहां लिकरा है कि खाना बनाने के लिए साल और महुआ के बीजों का इस्तमाल करते थे तो साल और महुआ का बिया जो हता है न उसके बिया से खाना बनाया करते थे अद्वासी लोग ठीक है यहाँ जी पंजाब में पहाड़ों पर रहने वाले गुजर गुजर और आंद्र पर्देश में लबाडिया आदी समुदाय गाया भाइस के जुन्ड पालते थे अब यह गाया भाइस के जुन्ड पालते थे तो ठीक है लेकिन यहाँ से हमें बहुत जबरदस चीज में लिगया कि पंजाब के पहाड़ियों पर रहने वाले जंजाती को क्या बोला जाता था तो गुजर जंजाती आंद्र पंदेश में इनको क्या बोला जाता था लबाडिया बोला जाता था ठीक है यह लोग क्या करते थे गाया भाइस को पालते थे गडरिये थे कहां पे कुल्लू साइड में यानि हिमाचल प्रदिस में जो गदी समुदाय के लोग थे कास्मीर में बकरवाल जो थे वो बकरिया चलाती थे बकरिया को पालते थे ठीक है तो बकरवाल बकरिया पालते थे कास्मीर के कुलू यानि हिमाचल प्रदिस में गदी समुदाय जो थे वो गडरीय थी आंदर परदिस में लबाडिया जो जन जाती थी वो गयाभाईश पालती थी वही पंजाब का पहाड़ी चेत्र में राने वाले जो वन में जो राने वाले लोग थे गुजर लोग थे यानि पंजाब का जन जाती गुजर जन जाती आंदर परदिस का लबाड काश्मिर का बकरबाद ये सब जन जाती है ठीक है नेक्स टाइब ब्रिटिस मानो बिज्ञानी वेरियल एलवी की ने उननी सो तीस और चालिस के दसक में कई साल मद्य भारत के बैगा और खोंड समुदाय के बीचे बिताया था तब बैग अब यहां से स्रिफ हमें यह क्या मि बैगा और खोंड समुदाय कहा किया तो मद्य भारत का है ठीक है यहां समय बता रहा है कि कब यह अदुआसी लोग जंगलों को जलाते थे तो बैशाक के महिना में जंगलों को जलाया जाता था जेट में बुआई की जाती थी असाड में भाद यानि असाड से लेकर भाद ह होता कि मर्द खेतों में काम करते थी ठीक है उसके बाद से काम करते थी कवार में फलिया आने लगती थी जब फुल खिले लगते थी कार्तिक में वो कुटनी में पक हो जाती थी कार्तिक कुटनी में कुटकी में पक जाती थी अगहन में सारे फसलते यार हो जाते थी और से एक नए बेवड की तरफ चल देते थे, माग में क्या होता था, पुरुस जो है कहां चल देते थे, बेवड की तरफ चल देते थे, ठीक है, पुरी महीना के साथ समझ आप लोगो, अब ये बेवड क्या था, यहां बेवड समझ ये, बेवड मतलब क्या होता है, कि मद परद जिसको जहार मर्दी जगह मिले वहां के देखे. अब अंग्रेज को लगता था कि उनके एस्थाई रोप से एक जगह बसाना और सब बनाना ज़रूरी है. मतलब अंग्रेज देखते थे कब इधर कब इधर वोई रर है तो उनको एक जगह बसाने के लिए कोशिद करने लगा अंग्रेज यहां लिकाए कि पुरुवतर के नीसी अदिवासी ते नीसी जन जाती थे उन वे अदिवासी थे अब गुजरात के जंगल में खेती करते भील आउरते तो गुजरात कहां की जन जाती है मतलब भील में है भील जन जाती जो है गुजरात में भील जन जाती जो है भारत के सबसे बड़ी जन जाती है एक नंबर पे है दो नंबर पे है गोंड तीन नंबर पे है संथाल तीक है अब यहां लिखा कि पट्टेदार जो है अपने भूस्वमी भड़ा चुकाते थे और भूस्वमी सरकार को लगान देते थे जंगलों को राज्य की संपती घोशित कर दिया गया था और कुछ जंगलों को आरक्षित भी घोशित कर दिया गया था अंग्रेजे द्वाला क्या किया गया इस जन्गल है उसको आरक्षित गोचित कती है मतलब कि सरकार उसको अपने कब्जे में ले लिया स्लीपर होता है तो जो और यह प्रख लेकık नीचे पहले लकडी के नीचे ऐसे लगाए गया रहा था उसको तो क्या जाता था तो सिलीपर बुला जाता था ठीक है लकड़ी के 36 तक्ते जीन पर रेल के पट्रिया बिछाए जाती थी ठीक है 1903 के दर्सक में बेरियल एलगी ने मद भारत में रहने वाले बैगा अधिवसी के इलाकों में दवरा किया जो कि अभी हमने बात किया 1906 में सोग्रम संगमा द्वारा असम में 1930 के दर्सक में मद परांत में वन सत्यागरा इसी तरह से बिद्रों में हुए थे तो सिर्फ याद रखना है कि असम में कौन सा था तो सोग्रम संगमा द्वारा ठीक है अब यहां एक वर्ड लिखा हुआ था कि गुदारा औरते बुनाई करती पूशन पूचे कि निमन मेंसे कौन सी अधवासी जाती जो है चटाई बुनती तो हजांग औरते है अब आदिवासी जो है उनके क्रीमी कोसों को इकाटा कर ले देते और एक हजार क्रीमी कोस जो रेसम के कीड़े थे उसी को क्रीमी कोस कह रहा है रेसम के कीड़े को वो तीन चार रुपे मिलता था क्रीमी कोस को बर्दमान या गया भेज दिया जाता था जहां पांच गुन्ना कीमत वहां मिलता था सिंपिली बात कहा जाए तो अंग्रेजों को बहुत ज़्यादा इसे मुनाफ़ा होता था ठीक है और बिचोलियों को भी मुनाफ़ा होता था यहां असम के चाय बगान और जहरकण में कोईला खादान जहरकण में कोईला के खादान में मजदूर ज़्यादा काम खड़ते थे 18-31-32 में देखेंगे तो कोल अधिवासियों ने 55 में संथाल ने मद्य भारत में बस्तर बिद्रो 19-10 में और 1940 में महाराष्ट में वरली बिद्रो हुआ ठीक है बिर्सा जिस अंदोलन का नेतित कर रहे थे वो इसी तरह का बिद्रो था ठीक है बिर्सा मुंड़ा भी इसी तरह के अंदोलन का बिद्रो कर रहे थे 18-31-32 में कहा कोल अधिवासियों दो रहा संथाल संथाल ले भागाउत कर दी 1855 में यहां लिकरा है कि 1920 के दसक में बिहार की जरिया और रानी गज कोला खादानों में काम करने वाले लगबग 50% खानी का दिवासी थे यह कोशन बहुत इंपोर्टन बन जाता है कोशन पुछेगा कि जो जहारकंड के जरिया और रानी बिहार की लिखा है ना जन जाती थी उन्हों कौन सी जन जाती काम करती थी तो खनी का दिवासी थे ठीक है क्या नम था खनी का दिवासी ठीक है खनन करने वाले आदिवासी इसलिए में खनी का दिवासी भी कहा जाता था यही चीजे तो मैं बोल डाता कि यह चीजे जरूरी है बहुत जरूरी था अब यहां लिका बिर्शा मुंड़ा का जनम 1870 के दसक के मद्ध में हुआ देखिए 1870 के दसक के मद्ध में लिका है लेकिन उनके एक्जक्ट अगर कहा जा तो उनका जनम जो हुआ था 1874 में याद र हुआ था तो arbitrarily किताबु में आस और शीजे दाले को में बताया था कि उनका जो जिनम हुआ था चोटा नागपड़ प्रमंदल कहा जाएगा तो चोटा नागपड़ कहा हुआ जाएगा कि ऑद कि मनЕ मुखला बोल दिया तो कौन से एरिया था चलकत था यानि की चलकत छेतर के उलिहात गाउं के तमाड थाना अंतरगत में छोटा नांगपुरु प्रबंडल में उनका जनम हुआ था बिर्शा मुंडा का पंदरे नॉवंबर 1874 को का बहिया पंदरे नॉवंबर 1874 की याद रखेगा जो की बिहार बोडो के किताब में दिया गया है उस हिसाब से मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ ठीक है उनके पिता सिरी के नाम था क्या नाम था उनका पिता सिरी का सुगना नाम था ठीक है और माई के नाम था कदमी क्या नम था माई के नाम कदमी पिता जी के नाम सुगना ठीक है इस बात को याद रखेगा आ गया जी बाद में विर्शा ने एक जाने माने बैस्नौ धर्व के परशारे के साथ समय भिताया और जन्यो भी धारण किये थे तो कोशन पुछेगा निमन में से कौन से एक अधिवासी था जिसने जनेव धारन किया था तब बिरशा मुंडा और इसी तरह कोशन उठा कर पुछता है जनेव धारन करने वाला अधिवासी जो था कौन था तो बिरशा मुंडा था ठीक है उसने क्याँवान किया था, तो उसने हवान किया था कि सराप पिना छोड़ दे और गाउं को साफ रखे और डाएन जादू टोने होने में भे उनों कहां कि विवस्वास ना रखे समझ किया है, तो विश्नु जी की पुजा करने वाले विश्नु के लाथे अठारा साथ पांचारवे में बिर्षा को गिराफतार किया गया और दंगे फसाद के आरोप में उनको क्या की किई दू साल की सजा दी गए गया तो जो बिर्षा मुंडा थे उन्होंने क्या किया पचीस दिसंबर को आगे कहीं दिया होगा ऑचीस दिसंबर अठार्त नियानवे के समवळभी में आसपास में वह सी टी किताबों में जैसे दीا गया था कि पचीस दिसंबर अठार्त नियानवे में उन्होंने इस्साइग जिग मिश्नरी था उस पे हंबला बोला था तो याद रखेगा ये 1845 में एक बार हला किये विद्रो किये तो उनको क्या किया गया दंगे फसाद के चकर उनको ग्रिफतार करकर जेल में डाल दिये गया दो साल के सजा मिली 1867 में निकले फिर पुना जो है वो अंग्रे जो पर हमला बोलेगी उससे पहले वो जो क्या काते थे रावणु बोलते थे किनको दिकू को यानि गयरेद्वासी को और साथ साथ में एरोपिय जो थे उनको रावणु बोलते थे थे अब उसके बाद जो है सफेद जहंडा बिरसा राज का प कुछा हुआ उससे पहले यह नहीं मेंसर किया है तो 25 दिसंबर यह कोशन पूछा हुआ था 25 दिसंबर अठाराइसों निनानवे को और यह आपका नाइंध इसाइक मिशनरी ओ पर वृपियित्शा मुद्शा मुद्दा ने कब हमला किया था तो 25 दिसंबर अठारा सों करमचारी को मारा इसके बाद इनको पकड़ लिया गया पकड़ लेने के बाद इनको कहां भेज दिया गया जेल में बंद कर दिया गया कौन सी जेल में जेल का नाम भी या नहीं दिया है राची जेल में इनको बंद किया गया था कहां पर राची जेल में याद रखी गा किस ज इसोको हैजा की बीमारी ते इनके क्या हो रही है मिर्ति हो जा रही है चीजे को याद रखेएगा ठीक है यह बहुत जुरूरी है जानना समझा रहे ना आगे चलिए अब आते लो कौन से चप्टर था चोठा हो गया पांचवे चप्टर की तरफ आते हैं लो पांचवे चप् पड़ते आ रहे हैं कि नवाब को धीरी दीरे अब अंगरे जो है हाटाते जा रहे थे और अपनी ताकत वहां बढ़ाते जा रहे थे उधारन के तौर पर जहांसी की रानी लक्षी भाई थी वो अपने पती के मरड़े का बाद वो अपने जो गोदली में बेटे थी यहनी दतक जो पुत्र थे उनको बनाना चाहती थी उसी तरह पेश्वा बाजी रहो के जो दतक पुत्र थे नाना साहब ये भी सासन करना चाहती थे उनको भी हटा दिया लो जो नियम लाया था बिलाय नीती या हडप नीती दलहो जी उसमें क्या बोलाता कि जिसका अपना पुत् संदी के तहट जो है इसको एक्सेप्ट कर लिए गे पकड़ लिए गया अगर पूछे का कि पहला कौन था तो हैदराबाद कर निजाम था और उसके बाद आवद कर नवाम था दलहोजी जो लाया था बिले निती अठारस उन्चास इस्यू में जब वो पंजाब आखरमन करके कब्जा किया उसके बाद से नियम आगया दलहोजी का जो हडप निती या उसलों बिलाए निती कहा गया जिसमें सतारा संभलपूर उदायपूर है कि नहीं है सारे को एक एक डिट में आप लोग को जश्ट बताया ठीक उस सब को क्या किया किया कब जम ले लिया 1856 में जब उसके बाद सासान आ जाता किसका केनिंग का सब किया धरा था दलहोजी और सारा गुसा फूटा लोगों का केनिंग पर ठीके केनिंग के समय में लोग जो है पूरी तरह से भढ़ा गये थे यहां किसान और सिपाई ये भी परसान थे किसान और सिपाई दोनों के अथे वह भी परसान थे उनको बेतन बढ़ी हैसी नहीं मिलते था ठार ड़े खानी आशे नहीं डहन भी खाना भी खराब दिए जए एसा खाना मिलते था जैसे वो लोग इनिकार कर दी और company जो गुशा गई 1856 इसवी में एक एस्टिट नियम लाई एदम कड़ा नियम लाई कंपरी कि जिसको रहना आतर रहे निक जाना आतर जाए आपको तो समुदर पार जाना ही पड़ेगा इस तरह उसी पाई ते वो भी भड़ा गया थे क्योंकि उन कानून बनाए गया कि इसाई धरम को फैलाना जो है आपको जितना फैलाना फैलाई है अब क्या हुआ इस तहट पे इसाईयों तवारा अपनी जो धरम थी उसको परचार करने का पूरी तरह से अजादी मिल गई वो लोग पहले क्या करते थे भारतिये लोगों को उनके धरम को गलत बताते थे таना उनको धरम को खराब बोलते थे और उसके और अपनी धरम की तारिफ करते थे तो दूसरी लालस देते थे कि अगर हमारा धरम एकस्ट करते हो तो तुमें क्या होगा तुम्हारी संपती पर क्या है तुमारा अधिकार दियर जाएगा बहुत सरी चीज pages तुमको छूट दी जाएगी अब यहाँ लिखाए कि महराष्ट के ब्राहमन थी जिनका नाम था बिशनू भड गोड से उनका एक किताब का नाम है माझा परवास बस इतना ही अधर रखे कि माझा परवास है माझा परवास किसके दूर लिखा गया है तो ब्राहमन जो थे कौन थे विशनू भड गोड से ठीक है अगया जी अब यहाँ लिखाए कि सुबदार सिता राम पांडे सिता राम पांडे जो है अठारस बारा इस्यू में बंगाल के नेटिव आर्मी के सिपाई थे 48 साल की नोकरी के 1860 इस्यू में यह क्या हो रहे है रिटार हो गए अपसर नारगेट न उन्हें एस्मरन लिखनी के लिए पिरिद किया 1860 इस्यू में ओधी भासा में संसुमरन जो है लिखे जिनका नारगेट में नारगेट ने क्या किया, अंग्रेजी में अनुवाद किया, कौन से था भईया, क्या किताब था, किस तरह का संस्मरन था, तो फ्रॉम सिपाय टू सुबेदार, तो कहेगा कि सुबेदार से सिपाय तक किस ने लिखा था, तो सीता राम पांडे ने लिखा था, और सीता राम प कारतुस जो था कारतुस अब लोग पढ़े होंगे लोग कि जो की कारतुस था ना कारतुस में गाया और सुखर की चर्वी लगी थी ऐसा अपवा था अपवा नहीं रियल था तो उसके लिए जो मुस्लीम और हिंदू दोनों जो थे बड़ा पूरी तर से भढ़ गए कि यह हम की मेरट से दिल्ली तक इससे पहले गटना घटी वी थी कहां में तब बैरक पुरिचाओने君न वे यद रखेगा मंगल पांडय का साइद इनके बारे में यहां मेंसन नहीं किया मैं आपको बता रहा हूँ मंगल पांड़े जो थे वो एक सिपाई थे है ना बैरक पुरिचा में उन्होंने 29 मार्च 1857 को साइद 29 मार्च 1857 को ठीक है उन्होंने क्या कि अपने अंग्रेज अपसर को इस बात से मना कर दिया कि भाई साब कि हम जो है आपके साथ सीपाई का नुकरी नहीं करेंगे जब तक अपने ये गया सूर वाला चरबी का ये चीज नहीं हटाएंगे इसके कबर जुलागा करके हैं इसको नहीं हटाएंगे तो बात नहीं मना गया तो मंगल पांडे ने 29 मार्च 1857 को गुशा के 29 मार्च के दिन अपने अपसर को इन्होंने गोली मार के उड़ा दिया जिसके बाद इनको पकड़ लिया गया पकड़ के आठ अपरेल कभी है तो 8 अपरेल 1857 को यूवा सिपाई मंगल पांडे को क्या किये गए अपसरों पर हमला करने पर फांसी से लटका दिये गया तो हमला किये थे 29 मार्च को देखें डारेट पुरा मिला दिया है 29 मार्च को यह हमला किये थे ठीक है जो हमला किये थे गुसा के और उनके बाद उनको पकड़ के फांसी पर लटका दिये गे कब 8 मर्च 1877 को अब ये जब लटकाने का बाद जो मेरट के जो सिपाई थे उन्होंने भी गुसा कर दिया और गुसा करने के बाद अंगरेज वो किलाब बोलना शुरू किये तब तक इ पिर भी जो है आग सांत नहीं हुई और अगले दिन 9 माई को इनके घटना हो रही है उसकी एक महीने बाद 9 माई को पूरे मेरट के सिपाईयों ने हमला बोल दिया किसको किसको हमला बोल दिया अपने ही अंग्रीज अपसरों खिलाप में 10 माई को जो है वो जेल पर धावा बोले के जेल पर पूरी तरह से कबजा कर लिए एक एक बात को याद रखेगा 29 मार्च को मंगल पांडे इनकार किये 8 अपरैल को मंगल पांडे अपने जो अपसर को अपसर पे मारने के सजा के जो तोर पर उनको फांची पलट का दिया गया 9 अपरैल को अन्य सिपाई Weinक ने भी हला बोला मेरत के बैरक प्रचाउन्य से मेरत मे जो 9 माई कोमेरत के जो सिपाई Andre हला बोला तो 85 सिपाई को पकड़ के जेल में डाल दिया गया 9 माई के बाद 10 माई को पूरे मेरट के सिपाईयों ने पूरी तरह से बिद्रो कर दिया क्योंकि 85 को जहां 10 सल के सजा मिली थी उसके बाद 10 माई को पूरी तरह से ऐलान कर दिया गया कि अब हम लोग अफसर के बात नहीं मानने के लो ठीक है और इन्हों ने अफसरों को मार गिराना सुरू किया और फिरंगियों को खिलाव क्या किये इन्हों ने आवाज उठाना सुरू कर दिये अब इन्हों ने क्या किया इन्हों कहा कि हमें अपना नेता चाहिए नीता किसको माना जाए ठीनों ने बहादूर सा जफर को अपना नेता माननी के लिए त्यार होकी बोले की इसको नेता बना लिया जेता है और तमान समय में यही जो है अभी सासक बचा यूए भारत का ठीक है बहादूर सा जफर जो ते वो नहीं चाहते थे, एक्सेप्ट करने के लिए फिर भी उनको जबरदस्ती नेता बना दिया गया, ठीक है, दस माई को आधी रात के घोड़े पर सवार होकर, वो कहां पहुच गए, दिल्ली पहुच गए, अपने नेता गोशित कर दिक, इसको बहादूर सा जफर को, ठीक है यहां लिकराए कि 3 जुलाई 18 संतावन इसको 3000 से ज़्यादा बिद्रोही बरेली से दिल्ली आ पहुचे, तिन जुलाई को कहां से कहां पहुच गए, बरेली से दिल्ली पहुच गए, अना अतियाद रखिएगा और यहां पर वो बिर्टीस के चोकी था, नाम था, कवलेरली चोकी पर धावा बोल दिया गया, तो उन्हों ने यमुना को पार किया और बिर्टीस कवलेरली को, तो कुशन पूचेगा, कि 18 संतावन की करांति के समय में, कवलेरली चोकीयों पर बिद्रोही द्वारा कब हमल किया गया, तो 3 जुलाई, 18 संतावन को, मैं गया यह, फिरंगी मतलग क्या होता है, बिदेशी, यह सभी आप जानते हैं, और जफर को क्या किया गया, जबरन उनका नेता गोसित कर दिया गया, मुगल, अब बहुत सारे जो सासक थे, जो भारत में जो थे, उन्होंने, उनके दिवांग वा सिठ होने लगा, कि अब फिर से मुगलों का जो सासन है, दोबारा आ जाएगा, इस वज़ा से, देखे, शिपाईों का गल्ती कदम उठाना कि उनको नेता अपना गोसित कर देना, बाकी सब बहुत सरे लोगों को यह बात खटकने लगी, और लोगों ने इनक अब हम किसी के गुलाम नहीं रहेंगे, हम किसी के पेंसन पर नहीं जियेंगे, और उन्होंने एलान किया कि बहादूर सर्जफर जो है, अना बहादूर सर्जफर के तहट, के तहट गौर्णर है, मतलब वो बहादूर सर्जफर को भैलू दिये, और वो चाहते थे कि सम मिल जोले के लड़ा जाएगा, तब नहीं अंगर जो भागया लगा, फिर बाद में देखा जाएगा, ठीक है, लखनो के गदी से हटा दिये गए, नवाब वाजिद अली साह के के बेटे, बिर्जिस कदर को नवाब घोशित कर दिया गया, अब मन के चले, इनका पूछ दिया है, जो नाना साहब थे, अपने आपको क्या घोशित किये, तो पेशवा घोशित के ठीक है, तो इस बार कोशन पूछ सकता है, कि लखनो के जो गदी पर जो सासन करते थे, क्य नाम था, कौन से नवाब, वाजिद अली सा, कि बेटे क्या थे, तो बुर्जित कदर कोशन पूछेग़ा, कि वाजिद अली सा के बेटे का आप तो व्र Ψुमर घोशित कर द Lacan को कर दो, का हाँ कर दिया रिकिया, तो को आदे मां का नाम था बेगम हजरतमहल, भीचत कर दो बेगम हजरत महल के बेटे जो थे बिर्जिसकदरे पहादुर Keith जफर को अपना बार्सा क्या कि chili के अवध के मतलब गुरों के जो carn Sud बिर्जिसकदरे किनके बेटा थे यादरी के नाम पुच्छे का यादरी के नाम नवाब वाजिद अलीसा के नाम बिर्जिस कजरे अब इस सब ने अपने नेता माल लिया भादुर सजबर को नाना साहिब के सिनापती जो थे तात्या टोपे के साथ अंग्रेजों को लड़ने के लिए चुनाती देने लगे मदपर्देश के मांडला चेतरे और रामगाड की रानी अवंती बाई लोदी ने भी चार हजार से ने को एक साथ वित्यार होगी तो यादर के के मदपर्देश के मांडला चेतरे और राजगाड की राजगाड की राजी यानि की रानी अवंती बाई लोदी आगया जी 6 अगस 177 को Lieutenant Colonel Titler ने अपने Commander-in-Chief को टेली ग्राम भेजा तो किस ने भेज़ा भरिया तो यादर के Colonel Titler ने फैजाबाद से कौन थे मौल भी एहमदुल्ला और इनका नाम जो है कापी फेमास है इसलिए इनका नाम फेमास है बहुत भड़का ना भ्याना भड़का भासन देते ठीक है और उन्होंने तो भाईसवानी भी कर दी थी कि अंग्रेजों का सासन जल्दी खतम होने वाला है कौशन पुछेगा अटार संतावन की करांती के समय में कौन सा सासक जो था या कहा का सासक था इसने भासवानी कर दिया कि अंग्रेजों का सासन जो है समाप्त होने वाला है तो कौन थे तो फैजाबाद के मौहमाल भी अमेदुल्ला और ये कापी फिमन से कोशन बनने की समवना बन सकती है बरेली में क्या हुआ कि सिपाई बक्त खाने जो बरेली में जो सिपाई बक्त खाने अपने लडाकों को एक विसाल टुकडी के साथ दिल्ली के और कुछ करने लेगे तब बरेली से कौन थे तो सिपाई थे क्या नाम तो उनका बक्त खान बिहार के से कौन थे तो बिहार के अपने विजानते हैं लडाई के बाद दोबार अपने कबजे में ले ली ठीक है कैसे ले ली क्या कि उसको मिल गया उसने क्या किया कि दीरी दीरे सदेन्त रशते हुए देखिए सब जितने भी अलग-अलग से जिसे दिल्ली से बादुर सजपर थे बरेली से जो बक्त खां थे ठीक है उसके वास से फैजाबास से जो एहमदुल्ला थे अग सब को एक साथ लड़ते तो यूद जरूर जी जाते लेकिन अंगलेज जानते थे इसलिए सब को अलग-अलग ही याना टिप काना और वहीं से निप्टाना सुरू कर दिया ठीक है यहां लिकाए कि बादुर सजपर के बेटे को उनके आंके सामने गोली मार दिया जो कि शूरूम पड़े अठारस अंठावन इसी में उनको जेल में रगू जेल में इनकी मिर बादुर सजपर को जो कि इनको रंगो जेल में बहज दिया गया ठीक है मार्च अठावन में लखलाउ अंग्रेजिओं के कबजे में चला गया और जून 28 अंठावन में रानी लक्षी भाई भाई भी सिकस्त हो गई अना उन भी हार गई तात्या तो पे मद्ध भारत से जं परमारी युद्ध चलाते रहे नेक्स्टा जी भू स्वामियों के लिए इनाम का एलाम कर दिया गया अब परम प्रागत अधिकार बने रहेंगे और जो 1875 के करांति के बाद कमपनी जो हैने कमपनी के सासन खतम कर दिया गया और रानी के सासन लदिया गया ठिक है यहां लिखा भी हो गया कि ब्रिटिस उंसद ने टारत अंठावन इसीउ में का कि एक नए कौन परत किया इस्ट इंडिया कौनण के सारे अधिकार ब्रिटिस समराजे के हाथ में सौथ दिया गया Council of India Council of India कहा गया और गौर्णार्ट जनर्रल वायसराय ओहदा दिया गया मतलब कांसिल अफ इंडिया क्या है तो रानी पूरी तरह से भारत का अपने कभज मिलने ली और अपना एक भारत देश के समस्याओं का समझने के लिए वहाँ पर अपने ब्रिटेन में पर्लियमेंट में एक सच्यू के वि भारत से समझाओं जो भी प्रव्लम थी वो समझता था ठीक है और उसने क्या कि भारत में एक वायसराय के विवास्टा कीया इस तरह से गौर्णार जौलनल को अनुपात कम करके सेना ने कहा कि भरतिय अनुपात को सिपाई को कम किया और अपने एरोपिय सिपाई को भरना ज्यादा सुरी किया साथ सत उसने अवद बिहार और मद भारत के दच्छिन भारत के सिपाईयों को भरती कराने के बजाए गोरखा सीख और पठान को ज्यादा करने लगा क्योंकि यह लोग ज्यादा वफदार थे गोरखा सीख और पठान आगया जी यह यहां लिका अठार संतावन की घटना ने बहुत पहले इसकी यह उसी पर कर एक घटना घटी थी अठारता सत्रा इस्यू में खुर्दा नामका स्थान पर घटी थी तो खुर्दा सं पाउन की तरह तंगरां की तरह ही था ठीके कब घटी थी अठारता सत्रा इस्यू में आगे चलिए यहां देखेंगे लिखा हुआ है कि 1803 में उरिषा कबज meant अंग्रेज ले लिए यहां लिखा है राज चरेख के पुरुषानिक वर्ग जिसे पाईक के नाम से जाना जाता था तो पाईक मतलब क्या है कि पूर्व जो सैनिक थे उनको पाई के नाम से जाना जाता था आगया जी यह पूरी कहानी था इस कहानी को कोई खास जानने के जरूरत नहीं है आगया जी यहां लिकाया पाई का बिद्रो पाइका बिद्रो जो था, पाइका बिद्रो के बारे में पूरी कहानी दिया हुआ कि पाइका बिद्रो जो है, किस तरह कब हुआ, कैसे हुआ, ठीक है, तो 29 मार्च 1870 की इस संग्राम की शिरुआत हुई थी, पाइका बिद्रो ठीक है, पूर्वे के जो इतने भी सैनिक थे उ आठारसंता और कि तरह ही एक बिद्रो हुआ ता जिसे का कहा जाएगा तो खुद्रा बिद्रो या पाईका बिद्रो कह सकते हैं ठीक है और यहाँ पर लिखाए बस इतना याद रहा है कि चीन के दचनी छेत्र में बिद्रो हुआ ता इसी तरह का उसको बला गया ताइपिंग बिद्रो के बिद्रो क्यों लगया ताइपिंग बिद्रो जो अटरत से लेकर अठारत से लेकर शाट के साथ पकम द्रोड दो आता यंगा अं dilemma फ्रें ने मर्चप्टर में तो अंग्रिजी सीक्षा के बारेंगे लो क्या-क्या अंग्रीज बदाओ करते हैं यहां लिख आए कि भासावीद भासावीद मतलग क्या होता एक ऐसा बेगती जो कई भासाओं के बारे में तर नाम क्या है बिलियन जूंस 1363 में उन्होंने जुनियर जज के पड़ पर तहिफ किया गया था उनों क्या किया गया था जूनियर ज़ज के पड़ और जो ते विए की भास भी थे मतलब बहुत सरे भास ह prac हो को जानते देकुन बिलियम बिलियम जूंस ठीक ते जोंस ने क्या किया तो इस्याटिक के सुषायटी और बंगाल कि गठन किया तो कुशन वह संस्कृत था हिंदुत्व के प्राचीन धर्मिक गरंदों के बिद्वान थे कौशन पूछेगा कि निमन में से कौन सा जो संस्कृत और हिंदुत्व के प्राचीन गरंदों के बिद्वान थे कौन सा जो था तो हेंडरी टॉमस कोलबुक जो संस्कृत भी जानता था और हि का मदर्फा मतलब क्या होता है मदर्फा जो है ना ये सीखने का स्थान है जहां अर्भी भासा में मदर्फा को कहा जाता है सीखने वाला मतलब मदर्फा जो सब्द है वो अर्भी भासा का सब्द है जिसका अर्थ होता है सीखने वाला स्थान जहां पर सिखाया जाता हो किसी य हो college हो वो सब मदर्सा ही का लाएंगे अर्वी भासा में है जैसे हमारे किसी की school को मदर्सा बोला जाया सकता अर्वी भासा में उसको बोला जाएगा तो ठीक है 1781 में कलकत्ता में एक मदर्सा खुला गया और ये question पूछा हुआ था कि मदर्सा के कभ किया गया था और कहां किया था 1781 में किलकत्त में मदार्ज़ा के में जड़्यृ बानारत में है यहां लिका है कि बारेन हस्टिंग्स के समारक रिचर्ड-बेस्ट मार्केट 818 द्वारे कलक ON sytip victory memorial में पता लग चलता है कि भारत में british सकता के बारे में प्रास्च्छिवादी इसे पता चलता है कि भारत में british सकता है जो जो ब्रोटिस सभयता थी, वो कितना आ गया था, ठीक है, आ गया जी, यहां कहा रहा है कि नीचे बैठे जी मुंसी दीख रहा है, ठीक है, मुंसी दीख रहा है, और जो हेस्टिंग जो है, प्रच्चवादी बिद्वानों को, सभी भारतिय भासा सीखना चाहता है, उससे कई बार केवल बूलिया समझने और वर्नाक्यूलर के नाम देते थे, अब यह वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर जो वर्नाक्यूलर के नाम देते थे, अब यहां लिखा है कि प्राच्चवादी म इस्तिमाल किया जहता था यानि वर्नाक्यूलर क्या है वर्नाक्यूलर जो एक तरह से वहां के लोकल भासा के लिए अंग्रेज जो है एक सब्द यूज करते थे वर्नाक्यूलर यही कारदा के बाद में वर्नाक्यूलर प्रेस सेकता है का मतलब अपने लोकल भासा में प्रेस प्रचवादी ओपर क्या करते हैं रखे करने वाले पर क्या थे जीम्ष मिल पर्मुक्ते कि अगेजिए उन्होंनों मानता की ज्यान जो है दिया जाना चाहिए पच्छिम से किसी भी तरह के बेग्यानिक और तक्निकी सफलताय हासिल कर लिए उनका मानना था है कि भारती लोगों को भारती उरूप से ही ग्यान देना चाहिए क्या सीच बोल रहा है भारती पुर्वी समाजों को कावे और धार्मिक सहिती की बजाए बजाए ये पढ़ाना चाहिए कि पच्छिम से किसी तरह के बेग्यानिक और तक्निक सफलताय हासिल की है मतलब ये है जेम्स की बात ही जारी देखें मेरे जोंस ध्यान मारा था यादर की कहा है ये बहुत ब्रबड़ होता है जोंस और जेम्स दोना बहुत अंतर है खाली नौ और मौ से बात बदल जाता है जो जेम्स थे जेम्स जो है भारतिय संस्कृति को बढ़ावा देते थे भारतिय संस्कृति को भाले देते थे वही जो जो क्या है ये जो जेम्स है मौ जो आगे है जेम्स वो भारतिय संस्कृ मैकाले ने भी बोला कि भारत क्या है एक असब्य देश है और असब्य देश में सभेता लानी है तो अंग्रीजी सिख्षा देना पड़ेगा या वेस्टन कल्चर जो है यहां पर लाना पड़ेगा ठीक है है उसका मरना तर तो मैकाले और जोंस या नीजेम्स जैसे आएगा जेंस यह क्या था यह गदार ता करने का बतलब है यह अपनी सिख्षा चाहता था वह जो नौस यह तिन यह जो जूंस थे वह क्रते थे भारती संक्रितिकों सिक्षा को ज़्यादा बढ़ावा देते थे माई काले तो बहुत खतरना खतरना बाद बोला करता था बोलना था कि जो लाइबरेरी अपने पूरे भारत के लाइबरेरी उसका उसके अरिया में एक छोटा सा लाइबरेरी के बराबर है उसने पूरी तरस अंग्रेजी सिक्षा पर जोड दिया जिसका नतिजा यह हुआ कि अंग्रेजी सिक्षा लागू किया गया तो बुड डिस्पैश जो है वो अठाथ चोवण में इस इंडे कंपनी ने लंदन को भेजा था जिसका देख थे चार्स बुड तो कोश्चन कई पर पुछा हुआ है कि बुड डिस्पैश जो नीती था यह नीती पत्र था यह किस से समद्दी था तो भारती सिक्षा से समद् आं यह से स्थाफन हुआ गने जब मेरेट मैं दिली स सी पायो द्र वरेवदर व कर रहे थे तो उसी समय कलकाता मदरास और बंबई बिस्फैश वाही तो बंबई यह इस वी धरलाए के बिल्यम केरे जिसने सेरामपूर? मिशन की स्थापना करने मदद कि ती तो a question ङा सेरामपूर के इस्थापना करने मदद किस ने किय ता? स्कॉछ्टलेंड के इशाही, परचारक William dessa के रहे ऐसे कुलकत्ता के पास होगली नदी के टट में सेरामपूर कॉलेज यह दिख रहा है तो कुछन पुछेगा कि सेरामपूर कॉलेज है यह किस नदी के टट के पास में है तो होगली नदी के टट के पास में कुलकत्ता में ठीक है 1837 के दसक में स्कोटलेंड से आये इसाई परचारक जो बिलियम एडम्स था वो बंगाल और बिहार के जीलों में दोरा करता है और वो पाता है कि 20 से जादा स्टूडेंट एक स्कूल में नहीं है और ऐसे जो स्कूल है एक लाग से जादा है इस तरह लगबग 20 लाग जो है इस फ्रांसवा साल्वीन नामक डच्चे पेंटर द्वारा बनाये गया चित्रे फ्रांसवा अठारवी सदी के आखिर में भारत में आता है और यही जो फूट बनाया था प्रांसवा आगे जी अब यहां देखेंगे अरविंद घोस के अरविंद घोस के बारे में दिया हुआ था अब लोग एक्जाम में अरविंद घोस के बारे में अरविंद घोस देखेंगे तो वो शिक्षा को मातरी बासा में होनी चाहिए इस बात पर जोड़ देते थे महत्मा गादी तो पूरी तरह से पच्छमी शिक्षा का बियोत करते थे महत्मा गादी कहना था कि अपने वेशिक शिक्षा ने भारतिये को मस्तिक्स को क्या किया है हिंता का परभाव पैदा किया है भारती को क्या बना रहा है उसको 20 पिला रहा है ठीक है राष्टी अंतलों के दवरान उन्होंने भी धर्तियों से हवान किया कि सिक्षा संस्थानों को छोड़ दे और अंग्रेज्जों को बताए कि हम अब उनके गुलाम नहीं रहें यह गांधी जे मतलब काते थे कि वेस्ट कि यहां लिकाबा कि महात्मा गांधी और रविना टेगोर जो उनिस चाल इसवी में आसपस में यह लड़की को टोली के बीचे बैठे हुए है और यह जो टोली है कि इसको क्या कहा गया संती निकेतन जो रविना टेगोर दोरा स्थापना किया जैसे यहां पर आएगा उनि स्कूल खुलने का फैसला लिए तो वहना निर्मल सांती से भरी एके जगव खुजा जिसका नाम रखा गया सांती निकेतन अगे जी यहां लिका है कि टोमस एर्णाड उस दर के क्या थे ता रगवी नामक प्रावेट इसकूल के मुख्य अध्यापक थे तो तो आतेल आठवे चप्टर का देखते लो ध्यान से यहां देखें लिखा हुआ कि 200 साल पहले हिंदू मिसल्मान जो भी थे वो ज़्यादा पत्निया रखते थे यहां सती के मतलब लिखा है सदाचारी महिला है और जो पुराने जबाने खेले के लोग थे वो मानते थे कि अगर औरते पढ़ लिख लेंगी तो वो तीजी से बिद्वा हो जाएंगी मतलब समझे कि पढ़ाई लिखा इसे दूर रखना था पहले के महिलाओ को अब यहां लिखा हुआ है कि जाती जो बेवस्ता दिया है इस जाती बेवस्ता में एक थोड़ी सी यहां चीज दिखेगा तो आउको समझ आएगा कि वेद में आप लो पड़े होंगे लिए रिग वेद में जो जाग जो था वो करम का नुसार था लेकिन बाद में धरम का जातार हो गया इसमें चार की बट्टा गया था सबसे उपर ब्रहमण उसके बाद से सट्रिय दॅर वैस सबसे और लाश्ट में यहां देख सेके सुदर स्थापना किया। इसका नव रुखा किया। कुछचन कुछ था है ब्रह्म समाज कि ने किय था- तरा राजा राम मुहन रे ने अब इसमें से सिंपल यहाद रेखिए हएगा कि राज़ जो मंसे राज़ा रहेगा ना उनी중 को ब्रहमा जी मुलेंगे यानी की ब्रह्मसमा सी यह रखिएगा ब्रहम किन को मिलेंगे तो जो है तो राजा रामोहन रहां सीयाद रखेगा कि ब्रह्म समाज के स्थापना किये थे राजा-रामोहन रहे जो ते न वो वेश्टन कल्चर यानि कि पच्छमी सभयता पच्छमी सिक्चा को बढ़ावा देते थे और साथ इसाथ महिलाओं के अधिकार और उसकी संतत्रा के जी क्या कर रहे थे western culture को नकार रहें थे बहुत लोग नकार रहे थे रमीन अटाइगोर नकार रहे थे लेकिन राजा रामोहन राय जो थे वह पच्छमी सिक्चा को बढ़ावा देते थे और वह कहते थे कि सच में पच्छमी सिक्चा जो है वह भेदवाव को दूर करता है और वो महिलाओ की सिक्षा की बात करते थे सती पर्था को वो हटाने में भूद बढ़ गए इनका युगदान है आगे इसी में आएगा यहां लिकाए कि राजरामोहन का रेमब्रांट पील दोरा बनाएगा चित्रे अब गया लिकाए राजरामोहन राय संस्कृत फारसी और अन्यप युरोपिय भासाओं के अच्छे गया थे संस्कृत जानते थे फारसी जानते थे इंगलीस जानते थे बहुत सरी युरोपिय भासा भी इनको पता था अठारस remot युसमें स्वथी प्रता पर क्या लगा दिया पाबंति लगा दि गई और इनके इनके स्वयोगर ची पाबंदी को रुख लगा दिया गया आ गया ते लो बिल्येम बैंटिक और राजाराम मौन राय thumb के उसोथी पर्था को 2829 मी है बंद कर दिया गया औंगी हां जी कि सती परता पसुथ लगा दिया गया इस तेरह क्या नेलों कि अधिकल ब्रह्म समाज के स्थापना किय कौन राजा ép कोने ब्रह्में समाज के स्थापना बेंटिक और रजा मुहनरावन आने मेंकल सत्य पर्था को बन करदिया रुक लगा दिया आब आते हैं लो यहां समझते इस्वरचंदर विद्दक्र सागर इस्वर चंदर बिदासागर जैसे नाम है गा तो बिद्वा पुनर बिवा जो है बिद्वा बिवा का पक्षदर थे उसके पक्ष में थे तो बिद्वा बिवा को मतलब जितने बिद्वाय हैं उनको साधी कराने के लिए कहते थे कि उनका साधी करा दिया जाए और उसके फिचु में बिदवा बिवा शुरू हो है काल निम्परद करा रहें उत्तर में आरे इससमाज किया करना करने करने वुले सौम vacuum थे उनका नाम स्वामी रदिवा इनन सर्वस paz तो आरे से द्यानांसरोसिती याद जागा ठीक है और बिद्वा बीबा का भी जो इसवर चंदर बीदाशागर द्वारा 1856 में सुरू किया था विद्वा वाकिया जाए उसके पक्ष़दर थे यहां लिखा है कि द्यानांसरोसिती ने 1875 इस्वी में आरे समाज के स्थपना कि किया गए 845 इसमें और आरे समाज ने हिंदु धर्म के सुधार का काफी परयास किया था नेक्स टाइज गया जी किया लिगा रहे कि आरे समाज द्वारा पंजाब में और जोती राव फूले द्वारा महाराष्ट में लड़कियों के लिए इसकुल खुले कोशन पूचेगा आरे समाज द्वारा पंजाब में और जोती राव फूले द्वारा कहा इसकुल खुला गया था तो महाराष्ट में सिंपल सीधे कोशित पूचेगा है कि जोती राव फूले द्वारा महाराष्ट में महाराष्ट में किन के लिए इसकुल खुला गया था लड़कों के लिए तो मुम्ताज अली जैसे सुधा रख ठीक है भोपाल की बैगमों ने बैगम जो थी अली गड़े में लड़कियों के लिए प्रात्मी की स्कूल खोला तो भोकाल भोकाल नहीं भोपाल वाले जो मर्द प्रदिश की जो राजदानी है भोपाल तो भोपाल के जो बैगम थी बै प्रभावसाली महिला थी जिनने कलकत्ता और पटना में मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल खोला कोशन यह बहुत इंपर्टन्ट हो गया हाना जबकि NCRT में दे दिया और यह बिहार बोड का सेशन NCRT में दे दिया तो इसमझे एक्जाम में चिपग गया कोशन पुछ सब्सके याद रखी गया बोपाल के बेगमों ने यह अल्लीगड़ में प्रकूमनिक खोला लड़कियों के लिए तो अल्लीगड़ प्रात्मिक स्कूल कोला कि लिए वह बेगम जो ठीलू और वही बेगम सखावा जो हुसें थी वह पटनालइकुलकत्ता मृ भी लड़किय पुने में भर परी सिक्षा प्राप्त करने वाली तारा भाई सिंधे ने पुरुस तूला नामक किताब को परकासित किया जिसे पुरुसों और महिलाओं के बीचे मौजूद समाजिक फरकों की अलाउचना की गई थी इसमें दो-तीन तूला की कोचन पुछेला पहले बात की पुछे यह तयारा भाई तो यह तयारा भाई सिंधे जो है याद रहाएगा तो इस तुल ना किया ही तुल्ला किया तो इस पर एक किताब दिखे थी और यह जो किताब था किस विश्या पर था तो समाजिक फरकों के आलोचना की गए थी मतलब कि समाद जो है कैसे बाटाया लड़की लड़कों को ठीके मुशली चीजे तो समझ रहा होंगे इतनी तो समझाने की खास जुरूत नहीं लग रहे मुझे संस्कित की महान विद्वान पंडित रमा भाई आना क्या किया था उन्होंनों पूना में एक विद्वा गिरी के स्थापना किस ने किया था तो पंडित रमा भाई ने किस ने किया था पंडित रमा भाई ठीक है और ये रोड़ी वाड़ी जो खेमे के लोग थे उनके लिए सबसे बड़ी एक तरस समझी के जवाब था रोड़ी वाड़ी मतलब बला पुराने सो समझ के अब ये बाल बिवा की बिरुद कानून तो 1929 इस्यू में देखिए 1829 समझे लो 1856 समझे लो ठीक है अब 1929 में बाल बिवा पर रोक लग गया ठीक है बाल बिवा निश्यद अधिनियम पार्थ किया गया तो बाल बिवा निश्यद अधिनियम का पार्थ किया गया तो याद रखिए गए 1929 में है इसमें फिक्स किया गया 18 साल की लड़की के कम उमर के सादी नहीं किया जागा जैसे कि यहां देख सकते हैं कितना उमर में 6-7 साल का ही लड़की लग रही है ठीक है और साधी कर द dorm गया ठीक है तो उस तरह पहले का मह dissipative 20 साल का चोड़ यह चाले चाले साल करता था लो और लड़की आठ साल दस साल की लड़की साधी हो जाता था पहले के समय में ये समाज इक बहुत समाज जो है पूरी तरह से गड़बड़ था पहले के समझ में आज भी हमारे देश में 20% से जाधा लड़किया जो है 18 साल से पहले के उम्र में साध हो दाता है और मैं खुद मुसलिम समाज से आता हूं और इस बात को पूरी तरह से accept करता हूं कि हमारे समाज में जादा होता है इसके लिए किसी भी तरह की जोट या बनावती बाट नहीं है यह सच है कि मुसलिम समाज इस मामले में सबसे पीछे चल रहा है कि बहुत बच्पन में इसाधी कर देता है लो अलग अलग घर की अलग अलग बाते हैं लेकिन परसंटेज की साब से बात कर रहा है यहां लिखा है कि जौन एलेन नमा के कूली जहाज के दोरा भारतिय मजदूरों को मौरिशस ले जाया जाता था जहां उन्हें तरह तरह के कठोर काम करने पड़ते थे इसमें से ज्यादातर मजदूर निचली जाती होते थे इसमें से दो तीन कोशन मिल सकते हैं एक तो जहाज के नाम क्या था तो जा रहे हैं लोग मौरिस्वस में लेके जा रहा है लो ठीक है मौरिस्वस में कौन सी जहाज में तो जोन एलेन नमक कूली जहाज से लेके जाया जाता था मौरिस्वस में और ये भारत से जाने वले जो लोग थे वो कौन थे तो वो लोग गरीब मजदूर यही सब लोग दो थे लोग ठीके यहां लिका कि जूता बनाने वाले मदिया समुधाय के लोग थे तो जूता बनाने वाले लोग कों थे मदिया समुधाय के लोग थे उसका लिका है कि मौजूदा आंदर परदिस में मदिया एक महत्पन अच्छूत जाती रही है अब यह जूता बनाने वाला जो मोची जीन को कहते हैं हम लोग मोची लोग जो थे वो मदिया समुदाय करते थे और ये मदिया समुदाय कहां फेमस है तो आंद्र परदिस में अच्छूत जाती गुरूप में ये फेमस थी उस समय अच्छूत माने जाने वाले महार समुदाय के बहुत सरे लोगों को महार रेजिमेंट में नोकरी मिली थी तो अचूत बाने जाने वाले निमने से कि समुदाय को एक मतलब छोटे जाती के समुदाय का एक अलग ही रेजिमेंट था वो कौन से अचुत लोगों के लिए एक अलग स्कूल के विवस्ता करा दिया था क्योंकि उनको ये भरती स्कूल में जाने से माला था लेकिन इसायों के की स्कूल में जाने के लिए छूट थी तो जुभिमरामबेटकर जी के पिता जी थे वो इसी तरह के सानिक स्कुल में वो भी पढ़ाते थे जो B.R.M. बेटकर जी हैं वो जानते हैं इनको दलित अंदोलन के निता भी कहा जाता है ठीक है लेक्ष्टा जी यहां कहा रहा है कि 18-29 सिस्वी में अच्छुतों को सरकारी स्कुल में घुशने की अनुमती नहीं थी गुझ्रात के दुबला समुदाय के लोग बजार मे तो कोच़र शिर्थ यह पुछेगा दुबला समुदाय के लोग नहीं उसे किस श्चे तरी है तो गुझ्रात के हैं दुबला मज़धूर स्वान्ड जमिंदारों के पास मजदूरी करते थे दुबला जो मजदूर थे उनके घर मजदूरी काम करते थे उनके घर मजदूरी काम करते है स्वान्ड मतलब उची जाती के लो मद्य भारत में सनातनी अंदलोन के सुरुवाद घासी दास ने की ये कोश्चन पूछा हुआ था कि मद्य भारत में सनातनी अंदलोन के सुरुवाद किस ने की अतत यादर के घासी दास ने ठीक है चलते आगे दिखते हैं लो हरी दास ने जाती विवस्ता को सही ठहराने वाले ब्राहमनवादी गरंतों पर सवाल उठाया जो हरी दास ते वो क्या किये हरी दास जो ब्राहमनवादी जितने भी गरंत थे जिन ब्राहमनों को वर्चस बताया जाता था उस पर उनोंने सवाल उठाया जिसे आज केरल कहा जाता है वहाँ एजहावा जाती के स्री नरायन गुरू ने अपने लोगों के बीचे एकता का आदर्स रखा तो जो नरायन गुरू थे नरायन गुरू वह केरल में एजहावा जाती के स्री नरायन गुरू अब ये कोशन से दूतिन बन सकता है पहला की स्र रखेगा जहावा चाती के थे और वो वर्तवान समय में जो केरल है वहां पर लोगों को समझाना शुरू किये लोगों में एकता के पाठ पड़ाना शुरू किये इस बात की याद रखेगा और भेदवाग को विरूद करने मनावता ही एक जाती है इस पर उन्होंने ज्यादा कि अध्या वहां द्यान होन थे तो याद रखेगा जो नारायन गुरू हो ठीए किरल के श्री नारायन गुरू किस समझे ख्यान समझे तो किरल से समझे थे ठीए और कुछ इसमें नहीं दिखरा आ गया जी है इनका मनना तो कि एक धर्म एक इसवर है मनौता ही एक जाती होत आगया जी अब यह गुलाम गरी से कोशन आप लोगा पुछा वा था और पुछने की बरावर संभावना बनी रहती है और यह कोशन यहीं सीदे सीदे पुछा था कि गुलाम गरी जो लेख है यह किस के लिए समरपी था तो निमन जाती के नेताओं के नेताओं में जोती इनका जनम का बुझा था, आठारा सु एकाई सी सी में जन्रुय जोती राफोले इसाई परचारे को द्वारा खोले गये है स्कूलों में सिक्चागरन किया तो सिंपल याद रखे का जो तिरा फूले का जनम 1827 सिस्वी में फूले का तर्क था ये जो तिरा फूले का क्या तर्क था तर्क था कि ये आरे बीदेसी थे क्या मानते थे वोई आरे बीदेसी थे और ये उप महादीब बाहर से आये थे यानि सिंपली समझे कि उनका सिधा सिधा बोलते थे कि जो हिंदू धरम है वो बाहर से आये जो सनातन धरम है वो बाहर से आये और भारत पे कब्जा किये जैसे मुसलमानों ने बाहर से किया पर कबदा किया उसी तरह हिंधू भी भाहरत आगक कपदा किये मूल जो भारती जो है वो शुरू से ही भारत में रहा है वो निम्न जाती जो छोटे जाती को लोग है वही है में और आदिवासी है तो कि आ अपने यहां मूल निम्न जाती को उन्होंने बड़े लोक जितने भी है चाहे वह हिंदू द्रम बड़े जाती का लोग हो या पूरे मुसलमान हो यह सब कहां से है सब बाहर से है किसी के भी भारत मैं है भारत है सिर्फ निमन जातियों का आगे आगे पूले ने दावा किया कि A.R.E के सासन में सब से पहले सबसे पहला यहां स्वर्ण यूग था तो कुशन पूचेगा कि किसने कहा था कि मतलब आरे के आने से पहले ही भारत में स्वर्ण यूग का समय था तो किसने कहा था जोतीरा फोले ने कहा था कि जब तक आरे बने भारत में नहीं आया थे तब तक एक सुर्ण नियू की तरह चल रहा था जब यह लोगा आए तो धिरी धिरे संस्कृति को निश्ट करना शुरू किये ठीक है और हमारे ऑफलेंड क्लास में भी दो बचिया हैं वो आदिवासी समुदाय से हैं और ये मैं बराबर उनने से बुलते रहता हूं कि भारत तो आप ही लोगा है कि आगया जी जोती रहा फूलो दुवारा स्थापित किये गे सत्यसोधक समाज नामा के संगटन ने तो सत्यसोध समाज किया स्थापना किस ने किया तो जोती रहा फूले ने किया था ये संगटन क्या करा था जाती समंता के समर्थन में मोहिम चलाई मत सभी जाती को एक साथ करने के लिए इन्होंने मोहिम चलाई यहां एक लिका है कास्तकारी के चाबो कि किसका लिखा हुआ है किसका उसमें अमरीका में दास परता को खतम कर दी, जो अमरीका में गरीयो युद्ध में पर्सायज धिया अमरीका में की समर्पित कि उन्होंने गुलामों की मुक्ती दिलानी की संगर्स किया, मतलब कि अमेरिका में वहाँ पर गुलामी वाला संगरस खतम हुआ गुलामी का जो लड़ाई वर्चस हो चल रहा था वो गिरी उइत के बाद खतम हो गया उसी की जलक को भारत में गुलाम गिरी वाले किताबों में उन्हों ने दिखाया जो तीरा फोले ने कहा कि जैसे अमेरिका में जो गुलामों की दुर्दसा थी उसी तरह भारत में निमने जातियों की दुर्दसा यारी अमेरिका के गुलामों की दुर्दसा और भारत के निमने जातियों की दुर्दसा सेम हैं ये बताना चाहते थे जोतीरा फोलेस है पच्छिम भारत में पच्छिम सैड में जाएंगे पच्छिम भारत में भीम राम बेड़कर और दच्छिन में ईवी रामा रामाश्वारी रामाश्वामी नएर जो है ये महान दलित निताओं के नितिते में चला कोशन पुछे का निमने से को हुआ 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 के स्थबना की हरीज़न पर तरीका चलाएं जो आगी आएगा इसी में हाड़ा इसी में हम लोग तेन्थ क्लास का भी जो दूसरा चेप्टर है NCRT का जिसमें भारती रष्टी अंदोलन है उसको भी कंप्लेट कर लेंगे ताकि चीजें जो है कुछ भी नहीं चूटे यहां जी अम्बेटकर एक महार परिवार में पाइदा हुए थे तो याद रखेंगे को महार परिवार में अम्बेटकर का जनम हुआ था ठीके इस बात को आप लोग याद रखीगा निच्ट नीचे एंगे तो लिखा, 1919 में वे भारत लोटते हैं, देखिए, अमेरिका ये भारत लोटते, बरावर कोश्चन ये पुछते रहता है, कि महात्मा गंदी भारत कब लोटे, लेकिन ये भीम राम बेटकर कर नहीं पुछता है, कि भारत कब लोटे, तो यादर कि परवेश में अंदरलन शुरू किया, जिसे महार जाती की लोगों ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया, यानि कि जो जिस जाती से थे, उनों ने कहा कि हम लोग मंदीरों में परवेश करेंगे लोग, इसके कारान बहुत बड़ा बावाल भी हुआ, लोगों ने सपोर्ट भी किया, लेकिन बड़े जाती के लोग जिते हैं, बहुत ज़्यादा बिरोद करते थे, उनिस्सो सताइस से प्रावान जो उत्तर से आये हैं, वो उन आरे आकरमकाड़ियों के वन सजाए, मतलब ये भी मानते थे, क्या इवी रामाश्वामी जो नहीं थे, और या गैर बा रामर अंदलनकारी जो थे, वो मानते थे कि जितने भी जो आर रहे हैं, वो सब बाहर से आया हुए हैं, यहां के नहीं है, पिर यार जो नाम से परसीद थे, इवी रामाश्वामी नहीं है, तो पूछा हुआ था, साथ 9th क्लस में ही कूछा था, 9th वाला, 13th वाला में, कि न रामाश्वामी नहीं कर जो थे, यह क्या थे, तो प्रणरम बेवे क्या थे, सनियासी थे, और बीच में कंग्रेस के सतस्री बने, लेकिन उन्होंने देखा कि बैटने के हिसाब में यहां भेदवा किया जिता है, असल लिए उन्होंने असल दर ये पार्टी को छोड़ दिय मतलब क्या है कि कंग्रेस में थे, लेकिन कंग्रेस को देखते थे कि भेदवा कर रहा है, तो उन्होंने इस पार्टी के छोड़ दिया, मूल तमीर और दरविट संस्कृती के असली वहाग अच्छू थी यह, मतलब वो मानते थे कि जो दरविट संस्कृती है, दचिन भारत यह भारत का निर्मान हुआ, तो उपर वाला जो हिस्सा है, यह तो हिमाले का तेथी सागर था, जो यह उपर वाला हिस्सा बना, यह भारत का उत्री भाग, यह मूल जो भारत पूरा है, जो नीचे वाला है यह भारत, यह भारत जो है गोडवाने लेंड का हिस्सा है, और य नानों के कट्टर आलोचक थे कोशन पूछा था एक बार कि निमिन में से कौन जो है पूरान का कट्टर आलोचक था तो पिरियाज जो है पूरान का कट्टर आलोचक थे मनुस्मृति द्वारा रचित सनहीता भगवत गीता और रमायन के कट्टू आलोचक थे तो ना मनुस्म स्थापना 1330 ऐसे में की गई कुछेगा की के संदरसे ने वहां ने की अस्तापना ने की यह तो जो कोशन पूचेगा कि निमन में से कुलकत्ता क्या अध्यापक कौन थे अध्यापक के दसक में तो कौन थे याद रखेगा डेरे जियो इसके संस्थापक थे निक्ष्टा जी । राम क्रिष्ण मीशन और विवेकनंद प्रात्ना समाज के दिखेंगे तो प्रात्ना समाज जे बंबई में स्थापित प्रात्ना समाज ने भारती बंदो को खत्म करने और बाल बिवा के उनमुलन का प्रियास किए और ये जाती ब्यवस्ता को दूर करने को सिर्किये कौन प्रात्ना समाज के लोगों ने ठीक है इसके स्थापना 186 वेद समाज देखेंगे तो मदरास में 64 इस्वी में बेद समाज के स्थापना की इसवर कस्तित्यों में विश्वास रखते थे अंद विश्वासों और अनुष्ठानों की सक्त निंदा करते थे अलिगड़ मुस्लिम इनिवर्सिटी के देखेंगे तो 1875 इस्वी में अलिगड़ खोले गया मुहमद एगलो एंडियरंटर कॉलेज को को ही बाद में अलिगड़ मुस्लिम को इनिवर्सिटी के नाम से जना जाता है सिंग सभाव का अमरिस्टर में पूछेगा सिंग सभाव की अस्तापना 1873 में अमरिस्टर में हुआ था 1879 में लाहॉर में किसी सिंग सभा का गठन किया गया तो लाहॉर में भी सिंग सभा का गठन किया गया गोरे बगान मालिक काले लोग गुलाम थे और गोरे लोग कहते हैं बगान मालिक ते जो तीरा फोले की एक पूस्तक है जिसमें गुलाम गिरी में जाती उत्पुडन और अमरीकेस में परशेदास परता के बीच में संबंद स्थापित किया है कपास अन्य बगानों में काम करना पड़ता था कि इनको मज़दूरों को यह खतम गया थे देक्चैण और इस चैप्टर को देखते हैं और यह चैप्टर काफी जदा इंप्परटन है और इसका अगला चैप्टर जो है वह भी बहुत जदा इंप्परटन है दोनु चेप्टर को हम लोग ध्यान से देखेंगे लो यहां एक वर्ड लिखा है कि संपर्भू, संपर्भू मतलब क्या होता है, तो बारी हस्तेचिप के बिना सोतनतर रूप से कदम उठाने की छमता को संपर्भू कहा जिता है, अब यहां एक वर्ड लिखा है कि अम्सेक्ट जो है पारित किया गया कब आम्सेक्ट पारित हुआ था incubus अठाल में लोर्ड लेटन लीखता है ता तूप आप लिट नहीं रखेगए था फ भारती लोगों को परषान किया गया जैसे अम्सेक्ट में आप हास्यार वह गृगळा आप प्रेस को यानि नहीं छाप सकते हैं और यह दोनों एक्ट अप्रों भारती के लिए डेंजरस था लेकिन उसके बाद इलबट बिल आता है, इलबट बिल क्या था, इस बिल के तहत कहा गया, कि भारतिय नियादिश, यह भी बिटिस या या इउरोपिय बैपारी को उपर मुकादमा चला सकते है, यह भारतिय जो जज है, यह जज भी इलका सुनवाई कर सकते हैं, कि इसका अंग्रेजों का, लेग करेगा संभाव ही नहीं है, तो अंग्रेजों ने अपने ही अंग्रेजी जो सरकार थी, रीपन जो थी, इसके खिलाप में वाज उठाना सुरू कर दी, इसका दिरोध करने लगे, मतलब कि जब अंग्रेज जो है, खुद बात करते थे, भेदभाव दूर करने का, खुद ब कांगरेज की जो स्थापना हो रही है, वो हो रही है, 1885 में, 28 दिसमबर, 1885 विस्विवी में, भारती रेश्टी कांगरेज के स्थापना होती है, क्यों करता है, तो याद रखेगा, A.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.C.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E.O.H.E और क्या बलते हैं उसको डफरीन का मिला जुला मिला जुला सड़ेंतर था कि एक राजनेती के मंच के स्थापना कर देते हैं जहां पर भारती लोग उसी में खेलते डूलते रहेंगे ठीक है तो डफरीन यानि डफर जो था और यूम था यह मिलके एक नई पार्टी बनाते है जिसका नाम रखते हैं भारती रष्टी कांगरेश ठीक है तो कभ इसके स्थापना वरी एक अठारफ सो पचासची स्यू में पहली भैटक जो होती है वो होती है कहां में मुंबई में होती है एक्चुली में पूना में सुचा गया था करने के लिए लिकिन पूना में में किया गया पहली बैटक उसमें 72 लोग भाग लिया जिसमें दादा भाई नवरोजी थे फ्रुसा मेता थे बदरुदिन तयब जी थे डबलू सी बनर जी थे और सुतंदर नाथ बनर जी थे बेमस चंद्र दुद्द थे और S सुपरमयम अरियर थे इस सब लोग वहाँ पर फिस्ट वए थे नवरोजी जो आहिं कि यह बहुत की है बहुती और ब्रचा रख ते किया थे ब्रचा मतलब बिजनसमें और पर चारख भी via inntre घष replyません यह मित्रत बंतिन ये आगलेkol सब चारफा हूर उटने बहुत्रत बंद्रिं तयब जी जी ज्वह है वह अगले Pea 1887 में अधेक्ष बनते हैं कंग्रेश का देखे याद रखी का चार कंग्रेश का दिक्ष के नाम याद रखी का पहला जो थे वो WC बनर जी थी मतलब मूँ बना के बठे थे तो उनको बना दिया गया बाद में समझाए कि नहीं इनसे बुजरुकत दादा जी थे थे तो 1885 में जो मूँ बना के बठे थे कौन बनर जी जी बठे थे मूँ बना के तो बनर जी को बना दिया गया 1885 में भारतिय राष्टि कंग्रेश का पहला आध्यक्ष तो फिर बाद में दिमाग में समझाए कि नहीं भीया दादा जी तो बठे वे इसी तरह तो अगले साल दादा बन गया तब लोगों ने सोचा कि मिया भाई को छोड़ दिया जागा तो फिर मुस्लिम सपोर्ट में कैसे आएंगे तब मुस्लिम को 1888 इसी में बदुर्दीन टयब जी को बोला गया कि काहला बुद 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 आ रहे हैं तो बदुर्दीन टयब जी बुद पहले जो थे वो डवलू सी बनर जी मुझ बना का बटे थे उसके बाद दादा जी दादा भाई नोरो जी तीसरा बुद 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 रहे थे बदुर्दीन टयब जी जी उसके बाद चोठा जो है जार जीव लीजाई था इस तरह चारों याद रहे हैं कोशन खूब तीनों कापले याद रहे हैं ठीक है नेक्स्टा जी यहां रेख लिए है कि नोरो जी जो दादा भाई नोरो जी है उनकी पूश्तक जो है पावाटी एंड अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया और ये कोशन पूछा हुआ है पावाटी एंड अन ब्रिटिस रूल इन इंडिय इसमें अलोचना किया गया है ब्रेटिस रूल की आगया जी बिधान परिशद में भारतियों को ज्यादा जगवा दी जा इस बात की मांग हुँ उठ रही थी बाल देखेंगे तो कौन विपिन चंद्रे पाल बंगाल से कौन थे विपिन चंद्रे पाल थे ठीक है विपिन चंद्रे पाल थे और वही देखेंगे पंजाब से कौन थे तो लाला लाजपत्र है वही महाराश्च से कौन थे तो बाल गंगधर तिलक तीनों का नाम याद करजब किया का बंगाल को बाढ़त दी जाए गया दो भागव जब बाढ़ा की रसे इहां आली कहा है कि तिलग जो थे बालगंगधर तिलग के संपादन ने निकलने वाली माराथी अखबार केसरी और बिर्टी सासन के क्या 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 कि माराथी अखबार जो अंगरेजी में था और वही केसरी अख मांदुलों के नाम से भी जाना जाता है 1926 में मुसलमान जबिंदारों और नवावों के एक ग्रूप को अंगरेजों ने बलाया धाका में जो बंगरादिस की रजदानी है वहाँ पर बलाया और एक All India Muslim League की स्थापना कर दिया All India Muslim League की स्थापना कर दिया इस लीग का स्थापना इस लीग किया गया था कि अंगरेज जो भी करेंगे और कांगरेज कर इसको खिलाप में आ रहे हैं तो Muslim League स्थापोर्ट करेगा ठीक है मतलब Muslim League उल्टा करेगा भारती नेताओ के यही हुआ नतीजा कि बंगाल जब भाजन किया गया तो Muslim League जो थी Muslim League जो थी ना वो क्या कि इसको स्पोर्ट कर दी 1909 इस्यू में सरकार ने इस बात को माल लिया कि मुसलमानों के लिए अलग प्रिवात्तक निर्वाचन की बात हुए अलग इस बात्रों के मतलब क्या होता है कि उनका भुट देने का अधिकार अलग होगा सब चीज उनके लिए अलग होगा 1909 इस्यू में ये टूट जाता है कौन टूट जाता है गरम दल और नौरं दल ठीक है तो गरम दल और नौरं दल जो है तो वो साथ इसई में जो Congress के बैठक हो रही है उस Congress के बैठक में यह दोनों अलब होगे यानि साथ में साथ नहीं रहा है लखनोग में Congress के जो समझता हो रही है जिसमें राच मर्सुलक राज जी भी पहुंचे थे और इदर से एनिवेसिल्ट पहुंची थी यहां लिकात कि प्रशासन किये सलाइकारी या परतिनीदित इदाईतों के निवहाने वाली मौनोनीत या निर्वाची संस्था थी जिसे परिशत कहा जाता था ब्हवासाइग समून यूध की जिन्दगी की amb questions hem और बह्यासाइक समू यूद की बहिसाब मनापपा होता है तो देखे का रहे है कि यूद में आम लोगों का तो बहुत जいやता problem होता है वही businessmen उनको क्या होता होता है क्या होता है क्या होता है च consider businessmen का business उसमें खुब चल जाता है रूस में जो reign creativity उन्हीं 17 issue में पूरे class को एक combined कर दूँँगा गान्दी जी च्यालीस की उम्रे में 1915 एस्विन में डच्छीन अफरीका से भारत लोटे थी तो पहली बात कि कितना एज में इस्टेम है च्यालीस की उम्रे में कब आया ज़िक है ज़िए आजिया? और उन्होंने नुनस लिभेदी पाबंदियों के खिलाब उन्होंने हिंसा किया यहां लिखा है कि नाटाल कंगरेश के स्थापना नाटाल कंगरेश के स्थापना 1895 इस्वी में महात्मा गांधी ने नाटाल कंगरेश के स्थापना किया था गांदी जी ने किया था, तो 1895 में है, महत्मागांदी ने पहले साल पूरे भारत का दोरा किया, असल दर गांदी जी जब वहां से लोट ए, अफिरिका से लोट के भारत है, तो उन्हें अपना गुरू बनाए गोपालिकेशन गोखले को, गोखली जी क्या आप बोले गोखली जी बोले कि पहले साल भर जो है चुपचा भरती राजनिती को समझो उसके बाद जो है राजनिती मिन्ट्री मरना तो उन्हों जब लोटा 1915 में तो साल भर तक आराम से बैठे रहे हैं ठीक है उसके बाद 1917 में चमपारण गया, 1918 में अंदाबाद मिलवाले में बहुछ सरे जगों ने उन्हों ना अन्दलोन किया सिब जानते हैं रा लेटेक्ठ की कहानी समझते हैं रा लेटेक्ट में जो था 1922 में 2019 में क्या हो रहा है कि रॉलाटेट कानून लाया जाता है और अंग्रेजी दुबरा इस कानून के तहत क्या हुआ कि किसी भी लोग को बाहर निकला मना था अपना गुरूप बनाना मना था ठीक है छो महिनों को इसका छो अप्रेल को छो अप्रेल को 6 अप्रेल 1922 को एक तरस इ इसका बिदर हुआ इंसक मतलब अथा है कि हिंसा नहीं किया गा सांतिपुण्धम से इसका बिरूद किया और इस अपमार वह याचना के दिवस मनाए गया तपान और याचना को मनाए गया 6 अप्रेल 1929 को और नाइट हुट के उपादी को लिया था तो नाइट हुट के जिसने अपने वापादी वापास लोटा दी और गांधी जी को मिला था कैसे रहे हिंद की उपादी उन्होंने भी अपने उपादी वापास लोटा दी अपरल उनिस विश्यू में देखिए छो अपरल को अपमान ये क्या हुआ कि लोग बिद्रों किये नौ अपरल को अपमान दिवस मनाया गया और नौ अपरल को ही सफ्रिदुन किछलू और सत्यपाल मली को पकड़ के जेल में डाल दिया गया अमरुजे द्वारा जिसके खिला अपरल के घटा वहां पर जो जनरल डायर आता है और आके अंदादुन गुलिये चला आता है असोब को खरता है खतम कर देता है जिसे कारण गांधी जी प्रमिना टोबूर बहुत सारे बड़ बड़ नेता जो है उनको बहुत जड़ा आहत पोस्ति और उन्होंने अपनी प खिलाफात अंदला शुरू हुआ पुरी दुनिया भर में मुस्लमानों ने शुरू किया था भारत में इसका आसर जो है 1920 के आसपस में देखने के लिए मिला गांधी जी ने इससे ऑटोमन समराजी को क्या क्या सपोर्ट किया इसलिए सपोर्ट किया कि वो चाहते थे कि मुस उटोमन समराज़े का जो खलीफा थे व वो पूरे दुनिया के मुस्लमानों के खलीफा थे ठीक है और एक तरह से समझेकी कि धार्मिक रूप से वे जुड़े हुए थे हर एक मुसलमान से उनको टोफर कर रहा थे जिसके वजह से पूरी दुनिया के मुसलमान ख़ाफ़ा और भारत के मुस्लमानों ने उसके खिलाब आवाज उठाया जिसका नाम रखा कि खिलाफात अंदुलन गांधी जी बड़ी चलाके के साथ इनका सपोर्ट किया इस मंसे से कि भारत के हिंदु मुस्लमान जो एक हो जाए क्योंकि वो चाहते थी कि सब एक जुट मिलके ही अंग गांधी जी को एक मुखा म मिल गया एक नया अंदुलन चलो करने का तो उसमें नहीं आद्धूलन सुरू करदे जिसका नाम रखा गया और शयोग अंदलन. एक अगस्ट अगस्थ को शुरू होता है ये अंदलन गवग दो शालों तक चलता है 1922 तक और 1922 से 22 के बीच में 1920 के बहुत सारे चीजाओं को भहिसकार किया गा जैसे बिदिसी कपड़े को बहिसकार किया गया, सौधिसी कपड़े को बनाया गया, ठीके, अंग्रेजों का स्वयूग करना छोड़ा गया, बहुत सरे चीज़े की गई, जिसमें मोतिला नेरू, सी अरदास से, सी गोपालाचारी, अफसल, आसफ अली, आसफ अली जैसे बहुत सरे अपना वाकाला छोड़ दिया, सुवासंद्र बोस ने भी अपनी IPS की नुकरी छोड़ दी, आईस की जो, आईसेस के एक्जाम्ट वेले होता था, उसकी नुकरी छोड़ दी, सुवासंद्र बोस ने, बहुत सरो लोगों ने, गवांत्मा गांदी जी के बात मनगे, क्यों ग और वहां पर वन अदवासियु द्वारा उस एरिया में के वन सत्यागरा भी चलो किया गया, ठीक है, आगया जी, सिर्ख गुरु द्वारों के धारमी के करता-धरता होते हैं की ने, करते हैं महंत को, कोछर पूछेगा महंत मतलब क्या होता है, तो महंत उनको करते हैं, जो स Manta, महातवा बना दीया किनको Ganti Ji को और ये गांदी Ji uørs सब जो दिये थे वो दिये थे, Raminna Tagore Ji थी ठीक है जो आला नेरु देख रहा है, गांदी Ji देख रहा हैं यह सूबासे अंद्र titre गोशड घीर डिख रहा है ठीक है यह लोग लेके जा रहे हैं लो ठीक है उपर बहुत सरे नहीं था कि नाम फोटो दिख रहा है जिसने बाल गंगा धरती लग यह यहां दिख रहे हैं इक रही है आगे जी 1922 और 1929 की घटनाओं को देखेंगे तो 5 फरवरी 1922 इसी में चोरी-चोरा कांड हो जा रहा उसी बीच में गंधी जी शुरू किया ते यह असवाज गंधोलन उसी बीच में लास्ट एस समय में चोरी-चोरा कांड हो जाता है मगुरकपुर में होता है और इस कांड में 22 पलिस कर्मियों को जला दिया जाता है जिससे कारन गंधी जी भीषिश्य है कि अपने अंतोलों को बंद कर दिया तो याद राय द्वारा राश्टिय स्वेम स्वेंस यानि K rss की स्थापना की जा रिया एक सफ्थापना हेड गवार ने किया था 27 सिथांबर 1925 को यह कोशिन पूश सकता है क्या काफी जदा ये संग परिवार यानि RSS चर्चम रता है, इसके स्थाबना 27 से सितंबर 1925 सिसी में हिट गुवार द्वारा किया गया था, वही भरती कॉम्मिनिस्ट पार्टी के स्थाबना 26 दिसंबर 1925 सिसी को कानपूर में किया गया था, ठीक है, आगया जी, पूर्वी बंगाल के वकील भी थे, तो पूछेगा, पूर्वी बंगाल के वकील थे, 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 ठीक है, सामेन कमिशन जो है, वो 1927 इंगलेंड में एक कमिशन बनता है, जिसका नाम र स्वेशवाराज की जो कंग्रेस की मिटिंग हो रही था उस मिटिंग नेरें फॉर्णोस्वराज की मांग प्रस्ताव हो रहा गया कि पूर्णोस्वराज हमें चाहिए कौन कर रहे था ढills का जो में को इस लिए से ज़नवरी को पारित के जाएगा ताकि क्या होगा कि उस दिन को जंडा दिवस के और गरतना दिवस के रूपे मनाया जाएगा ठीक है क्योंकि उन्हों ने उस दिन 113 दिवस मना दिया गया था अब यह भागा सिंग चंसिकार रजाद और सुखदे द्वारा इनकलाब का जिंदाबाद का नारा देते हुए सेविली में घुस गया और बम वहाँ पर फोड़ दिये 1928 में दिल्ली में इस्थिते फिरोस आ कोटला में हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपापलिक एस भृभस सिट राजगरू हैं का जो कर के मारा था संडर्स यानि की लाला लाजपत राई जी को लाठी से मार दिया था कौन संडर्स ने इनको क्या किये ये सब कोई मिल के मार दिया भगा सिंग चंसकार रजाद और राजगुरु ने इनने मिल के क्या करती है संडर्स की हत्या कर दी ठीक है तो कोश्चन केंदरी बिधान सवा में बॉम फेका था कोशन पूछेगा कि भागत सिंग जो थे वो किसके अपने साथी के साथ गया हुए थे तो बीके दत के साथ केंदरी बिधान सवा में बॉम फोड़ा था भागत सिंग सुखदेव राजगुरु को 23 मार्च 1931 को फांसी पचड़ा दिया गया थीक है तो 23 मार्च 1931 को कि लिको फांसी पचड़ा दिया गया तो भागत सिंग को सुखदेव को राजगुरु को ठीक है उस समय भागत सिंग के मात्र आयूती 23 साल वात ही आब तैयारी कर गया थे हैं ठीक है देश की साहद के लिए 23 मार्च 23 साल और 1931 तीनों याद रखेगा ठीक है अब डांडी मार्च नहीं यतरा देखेंगे लो गांधी जी दुवारा शुरू किया गया था डांडी मार्च को नमक कानम को तोड़ने के लिए साबर मती आसरम से 24 किलमेटर को दूरी तर डांडी पैदल चल दिया और वहां पहुंचते हैं 6 अपरेल को 12 मार्च को निकले थे पहुंचते कब 6 अपरेल को टोटल जो है उनको 24 दिन लगा हुआ था जाने में ठीक है कि तदी लगा था 24 दिन लगा था 78 अनुआयों के साथ यहां नहीं करनाटक के अमबा भाई का बीवा बारह साले के उम्मर में कर दिया गया था तो करनाटके जो अमबा भाई थी उनके विवा बारह भास के में सुह नहीं वक्टमय में वह विद्वा होंगacerों ठीक है उसको यांधह आजग्डी जी के साथ यह हमेher pinch यहां मतलब अंदे यह हैं स्वरुजदी नेड़ो जी और यह है गांदी जी 1935 में जो गर्रमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया उसमें प्रांतिय स्वयता की प्रधानता प्रावधान किया गया तो पुछेगा कि जो अंग्रेजों का जो एक्ट जो अधिनियम आया 1935 का उसमें क्या भी सेचता थी तो उसमें क्या था प्रांतिय स्वयता की प्राधानता थी ठीक हरतवान समय में जो हम लोगा सविधान बना ए उसमें 1935 का जो बहुत जादा उसमें से एड़ किया गया है 1937 में प्रांतिय भिधाय के लिए चुनाव कराये जाएंगे इसके परणा में 11 से 7 शीटो पर जाए जो सीपाई है सानिक है तो बारत के कंग्रेस ने उसको मानने से इंकार कर दिया। रहा लुख़ा कि भारती रश्टी कंग्रेस के अध्यक्सपद पर होचने वाली पहली महिला कौन थी? तो याद रखेगा पहली महिला वही सरजने नड़े थी भारती महिला लेकिन ऐसे पुछेगा तो एनी बेसिंट थी जो उनीशो सत्रा में ही अधिक सकर्च गथी लेकिन भारती महिला अगर देखा जाएगा तो नीशो पचीस इसी में कानपुर के जो अधिवेसिन हुआ था वो सरजने नड़े द्वारा किया गया था पहली भारती महिला थी यहां लिका कि तीस दसक में नबरंगपूर कंग्रेस उरीशा के अधियाक चे बाजी मुहम्मद लिखते हैं कि 25 अगर 42 को 16 लोग बजरंगपूर इस्तिते परम परंदी में हुई पुलिस फायरिंग के मौ नब्य हजार से जादे लोगों गिरफतार कर लिया गया था और जादे लोग गरफतार कर एक हजार से जादे लोग गोली मार दिया गया उनिस यतलेष उन तक और पुर्वी छेत्रों में मुस्लमानों के लिए सवतंदर राज्यों के मांग करते हुए प्रस्ताव पारित कर दिया प्रविस्ट किया अ मुलाना आजाद का जनम जो हुआ ता उनका जनम मक्का में हुआ था इनके जो पिता सिरी थे वो बंगाली थे और माता सिरी जो थी वो अरब के मुल्ची थी यहां लिखा है कि बहाद़ते दीन यानि सभी धर्मों की बुनियादी एक्ता कि हिमायति हिमाय तो कोशनर पूछेगा निमनमें से कौन सा कांगरीशी निता ने जिन्ना के दू राष्टवाले ना दूरस्टवाले से धांद का बिरूत किया था तो यह कि थे अब्दुलकलामाजाद ठीक है मुलाना आजाद जो थे अबूल कलमाजद नहीं मुलाना आजाद शिर्फ अबूल कलमाजद तो इपीज अब लिकलमा जाएंगे अगया जी यहां पटेल देखेंगे पटेल जी को किसानों की समस्या समझते हैं और बारदोली में समस्या समझते हैं जहाँ इनको सब बारदोली की महिलाओं ने इनको पटेल को सरदार पटेल की उपाजी दिया है सरदार की उपाजी दिया उन्हें शेक्ति सिस्यू में कंग् के साथ मिलकर सरकार बनाना चाती थी देगे 1937 में मुस्लिम लिग जो था ना वह कंग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाना चाती थी लेगिन कंग्रेस निस बात दिया जिससे और ज्यादर नुक्षान यह हुआ कि देश में आप पूरी तरह से आग भढ़कने लगी और दूर गांदी भी कहा जाता है ठीक है और यह बिहार में सांती सकती के हिस्सा ले रहे थे कुफार खान को बहादूर खान के नाम से भी जाना जाता है जो गफार खान को बदसा खान के नाम से जाना जाता है खुदाई खित्मितगार इनकी संगटन थी लाल कुर्थी से नस यही सम वुपे अफ्रीका का पहला देश बना जिसने पहले गुब्ड कोस्ट के नाम से जाना जाता था तो अफ्रीका का सहारा जो छेद्よね ऍरण से जाना जाता था '' सोतंतरा अंदलोन के न्देतीते में, वो आमे नकुरूमा की कंवेंशन पीपुल्स पार्टी की कर रही थी, अरताल भाईस्कार अंदलोन के रास्टा, ठीक है, चप्टरों के कम्प्लेट आब आते हैं, अब आते हैं, तक्रिबन 500 रियासत राजाओ को नुवावों के सासन चल रहा था मतलब भारत तो पूरी तर से जजाद हो गया लेकिन भारत के अंदर 500 से ज्यादा जो है रियासत थे रियासत मतलब अभी छुटी छुटी राजा सासन कर रहा थे इन सबको एक करना था तीस जनवरी 1438 को कट्टर विचार को वाले नातु राम गोट से ने महत्मागंदी की हत्री करती तो महत्मागंदी घंदे कव की जरी 30 जनवरी 144 को कि पारत के ऑबादी तो ओधिति इसाथ को भादि में है है कि मैं भाद का इस बीटान रिकार हो गया था चब्हीस नुम्बर को कि अ जहां सबसे पहले संपाने पुरूश को भोड़ दने का अधिकार मिला वहां बाद में महिला को सबसे अंत तक मत अधिकार का दिया गया आगे दिखते लो देखे यहां लिखाया कि यह पुलिटिकल सैंस का सेशन दोड़ा जादा हो जाएता है इसमें तीन सेच्व में बाटा गया था किसी भी कारे को संग सुची राजी सुची और समुर्थी सुची या तक जो केंदर सुची बोलते है और जो राजी उस पे आठी भासा दलित परिवार के थे अंबेटकर बक्ट एक जाने माने वखिर और और सास्री थे इनों ने इनको स्विधान का जनक भी कहा रहता है ठीक है आगे आजी है उनीस सो नब्य के दसक में सुतंतरा संगर्ष की पूर्वे पार्टी भारती राष्ट्री कांग्रेस न लेकिन नहीं हो रहा था उसके बाद क्या हुआ कि बहुत ज़्यदा भीसन दंगे हुए दंगे में दस लक्त लुग ज़्यदा मारे गये हैं सबसे गहरा और संतोस मद्राज के प्रेसिटनसी में तेलगु भासी जिले में दिखाई दिया तब 1922 में आम चुना में नहरू वहां चुनाव परचार के लिए अपने आंद्रे में नारा लगाए हैं ठीक है पुट्टी स्री रामु तेलगु जो है वो तेलगु भासा के स समर्थक ते और वो तेलगु भासा के साब देश का बट़रा चाते थे। जिस का बटवरा नहीं मतलब कि अगर देखा जाए है तेलगु भासा के साब स्रारा राजी की बटवरा एक्सुली में चात्टे थे किㅋ अठा जान डिन तक ये क्या गटे अंसनों बैट गे और 1960 हिस्वी में महराथी और गुजराती के हिसाब से गुजरात को अलग माराष्ट को अलग कर दिया गया कि यहां तेजें लो है महनादी के पानी को रुखने के लिए बनाये गया यह पूल है क्यों बहुत बढ़ा है क्रिश्ण मेमान ने 1962-1962 के बीच में समीत राश्रंग में भरते परते निद्धी मंडल करने तुत किया और कुट्नेर पेक्ष की नीती के लिए नीती के पक्ष में आवाज उठाई ठीक है एक श्टा जी मुंबई इस्तिते धारावी दुनिया के सबसे बड़ी जुगी बस्ति में से करें मुंबई स्रिलंका जो है उस समय नाम था सीलोन कानून परित करके सीला भाषा को दिस वाजबर दस्तित उपने कोशिस किया जो उत्तर सड़ में राने वाले तमिल भासी लोग थे वह अज़सेग थे उन्हें कापना गुरु बने ली एल्टिटी आ गया जी एल्टिटी के नाम आप लोगो सुने होंगे कुल